संस्कार श्रेष्ठ बन गए तेरा रूहा ने प्यार पाकर राहों में तेरी चल रहे हैं हाथों में हाथ देकर प्यार तुम्हारा इतना गहरा सागर से गहरा लगता है जब से बने है प्रभू तुम्हारे ये जीवन अच्छा लगता है मुआ अच्छा प्रभू तुम्हार् अच्छा लगता है वर्दानों को हाथ पकड़के साथ तेरे चलते हैं तेरे से शाती के रख से जीवन को रखते हैं तुम हो मेरे प्राणों से प्यारे ये दिल अपना कहता है जब से बनी है प्रभू तुम्हारे ये जीवन अच्छा लगता है यारों में तेरी मस्ती चड़ी है सब कुछ अच्छा लगता है जब से बनी है प्रभू तुम्हारे ये जीवन अच्छा लगता है अच्छा लगता है पालों प्रभू का प्यारे ये जीवन अच्छा लगता है कही लटना जाए सांसों का खजाना कही लटना जाए सांसों का खजाना पालों प्रभू का प्यार कल किसने देखा है आज तुम ये कर लो प्रभू प्रेम करस अपने जीवन में भर लो कही पड़ न जाए बात में पच्छताना कही लटना जाए सांसों का खजाना पालों प्रभू का प्यार प्रभू को बना लो अपने दिल का सहारा प्रभू को बना लो अपने दिल का सहारा देखो मौका फिर न आएका दोबारा माया में मन को व्यारत न उलजाना कही लटना जाए सांसों का हजाना पालों प्रभू का प्यार उड़ने तो मन को अपने नील का गन में प्रभू प्रेम भर लो फिर से अंतकरन में कही समय का पंची चुग न जाए दाना कही लटना जाए सांसों का खजाना पालों प्रभू का प्यार अगर है पाना कही लटना जाए सांसों का खजाना कही लटना जाए सांसों का खजाना कही लटना जाए सांसों का खजाना कही ल宝े ट हो कही लटना कही लटना जाए से टाएं घ्या है कही लटना जाए खजाना जाए जाए Safari. आज भी सुन्धर कलवी सुन्धर आने वाला सुन्दरं प्यारे मीथे बाबा का आओ कर ले स्वागतं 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 शिर्वाबा का स्वागतं स्वागतं, स्वागतं, शिवाबाका स्वागतं, तूही सत्यं तूषिवं, तूही बाबा सुंदरं तोही सत्यं तो शिवं तोही बाबा सुन्दरं लाए देखो सौगाते खुशियों की ये बाराते शिव की धुन ही सब गाते मुरली धर में खो जाते ओ शिव के रंग में रम जाते बन के हंसा उड़ जाते शिव रुहाने बाबा पर वारी वारी हम जाते हर सासों में गोज रही है शिव बाबा की सरगम स्वागतम स्वागतम शिव बाबा का स्वागतम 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 दिल से करते स्वागतम तु ही सत्यम तु शिवम तु ही बाबा सुंदरम झाल झाल बाबा ने अब हाथ थामा इस बदलते दोर में मैं सदा महफूज अब हूँ सारे जग के शोर में भूलेंगे ना हम कभी भी अब तुमारे प्यार को छोडेंगे ना हम कभी भी अब तुमारे हाथ को बन कर सारी ज्यान की दंगा माताएं बहेंगी हम सारे है सिताएं राम की बन के रहेंगी स्वागतम स्वागतम शिल्भा बाका स्वागतम स्वागतं स्वागतं शिल्भाबाका स्वागतं तुही सत्यं तुशिवं तुही बाबा सुन्दरं तुही सत्यं तुशिवं तुही बाबा सुन्दरं तुही बाबा सुन्दरं तुही बाबा सुन्दरं दिल से कहो मेरा बाबा प्यार से कहो मेरा बाबा मेरा बाबा दिल से कहो मेरा बाबा साथ निभाएगा हाथ बटाएगा निभाएगा हाथ बटाएगा निभाए वो पूरा वादा दिल से दिल से कहो मेरा बाबा प्यार से कहो मेरा बाबा प्यार से कहो मेरा बाबा प्यार से कहो मेरा बाबा सारे जमेले मिट जाएंगे पल में बखेरे टल जाएंगे सारे जमेले मिट जाएंगे पल में बखेरे टल जाएंगे हो जा समरपन कर दे अरपन राह में सितारे भर जाएंगे उस से रहो सी धा सादा उस से रहो सी धा सादा दिल से कहो मेरा बाबा साथ निभाएगा हाथ बटाएगा साथ निभाएगा हाथ बटाएगा निभाए वो पूरा वादा दिल से दिल से कहो मेरा बाबा प्यासित हो मेरा बाबा प्यासित हो मेरा बाबा निभाएगा तो आजने आज निभाएगा जीवेट हो मेरा निभाएगा हाथ रूप कर दो तो निभाएगा कर्म में अपने हात दिये जा मन में प्रभू को याद किये जा कर्म में अपने हाथ दिये जा मन में प्रभु को याद किये जा चुपके चुपके धीरे धीरे दिल में उससे बात किये जा मुख से कहो ना कुछ जादा मुख से कहो ना कुछ जादा कि से कहो मेरा बाबा साथ निभाएगा हाथ बटाएगा साथ निभाएगा हाथ बटाएगा निभाए वो पूरा वादा दिल से कि से कहो मेरा बाबा या शिक्त हो मेरा बाबा शिक्त हो निभाएगा हाथ बटाएगा कर दो कर दो मेरे सत्गुरु प्यारेदा दरवार बड़ा सोडा है इन्हे दर्शन होने है दीदार बड़ा सोडा है दीदार बड़ा सोडा है परिवार बड़ा सोडा है मेरे सत्गुरु प्यारेदा दर्वार बड़ा सोड़ा है मैंनू सारे पुछदे है मेरे संगीते साथी जिन एक बार देख लई मेरे सत गुरु दी जाकी किते ढूंड के ल्याना है ये लाल बड़ा सोड़ा है मेरे सत गुरु प्यारे गा दर्वार बड़ा सोड़ा है मैंनू आपे नहीं मिल्या सत गुरु ने मिलाया है इत्हे मिलने दा मैंनू रास्ता सत गुरु ने दिखाया है मेरे सत गुरु प्यारे गा उपकार बड़ा सोड़ा है मेरे सत गुरु प्यारे गा दर्वार बड़ा सोड़ा है ये मान सरोवर है इत्हे मोती मिल दे है कई जन्मा के मिछडे प्रेमी इस दरते मिलने है ये घाटे का सोड़ा नहीं व्यापार बड़ा सोड़ा है मेरे सत गुरु प्यारे गा दर्वार बड़ा सोड़ा है मेरे सत गुरु प्यारे दी बड़ी शान निराली है कित रोज दशहरा है कित रोज दिवाली है एते तन्य मन रंग देते रंगदार बड़ा सोणा है मेरे सत गुरु प्यारे दा दर बार बड़ा सोणा है जिदे एखे आजाना वोदी बिगड़ी सवर जानी तेरा दर्शन पाले दा वोदी किस्मत खुल जानी मेरे सत गुरु प्यारे दा सत कार बड़ा सोणा है मेरे सत गुरु प्यारे दा दर बार बड़ा सोणा है मेरे सत गुरु प्यारे दी पहचान निराली है सिर्मु कुट सोहे सोणा हत बंसरी प्यारी है जदो बंसरी पज़ती है सुरतार बड़ा सोणा है मेरे सत गुरु प्यारे दा दर बार बड़ा सोणा है एथे दर बंसरी है दी दार बड़ा सोणा है मेरे सत गुरु प्यारे दा दर बार बड़ा सोणा है आनंद के प्रजाता एस नेग शक्ति दाता अव्यक्त बाप दादा साधर पधारिये मन्जुल मजुर निमंत्रन अंतर करण सकनकन प्रभु आपको बुलाता साधर पधारिये साधर पधारिये बिच्डे हैं कल्प भरके प्यासे मिलंके कब से बच्चे बुला रहे हैं मिल जाओ आज हमसे दृष्टी से सृष्टी रच दो मुर्ली से रंग भर दो बरदानों के हे दाता साधर पधारिये साधर पधारिये कोमल सिभावनाएं निर्मल रहत कहना संगम युग में बाबा संग आपके ही रहना धरते भी नगमे गाती खंबर भी गुंगुनाता संसार सारगाता साधर पधारिये साधर पधारिये तेरे प्यार को संजोए नैनों को हैं भी गोए यादों के मोतियों को सांसों में हैं पिरोए वो सद गुनों के सागर भरने हरे पिदागर परहिय तुहे बुलाता साधर पधारिये साधर पधारिये आनंद के प्रदाता के स्नेख शक्रिगाता हव्यक्त बाप गादा साधर पधारिये साधर पधारिये साधर पधारिये साधर पधारिये बच्चों के बुलावे पर भगवान आते हैं बच्चों के बुलावे पर भगवान आते हैं हर कार्य में उनका वो साथ निभाते हैं साथ निभाते हैं बच्चों के बुलावे पर भगवान आते हैं बच्चों के बुलावे पर अधवान आते हैं रभू मिलन के खेल निराले देखते हैं नसीबों वाले रभू मिलन के खेल निराले देखते हैं नसीबों वाले एक बुन्द के प्यासों पर वो सागर लुटाते हैं सागर लुटाते हैं बच्चों के बुलावे पर अधवान आते हैं बच्चों के बुलावे पर अधवान आते हैं बच्चों में संकल्ब जो आये वर्दाता ही भागे आये बच्चों में संकल्ब जो आये वर्दाता ही भागे आये हर आसाएं पूरी करके वादा निभाते हैं बच्चों के बुलावे पर अधवान आते हैं बच्चों के बुलावे पर अधवान आते हैं प्यार की डोर का खेल निराला बंद कर आता है दिलवाला बिन मांगे वो सोरनिम्यूग का भाग दिलाते हैं बच्चों के बुलावे पर अधवान आते हैं बच्चों के बुलावे पर अधवान आते हैं हर कार्यों में उनका वो साथ निभाते हैं साथ निभाते हैं बच्चों के बुलावे पर अधवान आते हैं बच्चों के मुलावे पर अगवान आते हैं आज भी देते हो बाद आते हैं बाद पालना साकार की आज भी देते हो बाद आते हैं बाद पालना साकार की आज भी देते हो बाद आते हैं बच्चों के उपर हर पर तेरी ही छत्र छाया है साकार कहां अजयत कहां कोई ना अंतर खाया है तुम से पाई ग्रिष्टी हमने ग्रिष्टी हमने ग्रिष्टी हमने शिव निराकार की आज भी देते हो बाद पालना साकार की आज भी देते हो बाद पालना साकार की साधना और शिक्षा वही है मधुबन की हर रीत वही सबके दिलों में पर रही है बाबा तुम्हारे प्रित वही तुमसे ही है जीवन में जीवन में जीवन में खुशिया सारे संसार की आज भी देते हो बाद पालना साकार की आज में बेते हो बाद पालना साकार की सीवा में सैदा साथ का अनुभर सबको कराते रहते हो अफ्यक्त रूप से भी बाबा परतान देते रहते हो बस उंधरा पे गूंज रही गूंज रही गूंज रही गूंज रही आज में बेते हो बाबा पालना साकार की घर के जाते सब यहां से जोनी तेरे प्यार की आज में देते हो बाबा पालना साकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की पालना साकार की पालना साकार की तो बाबा पालना साकार की आज रही गूंज रही गूंज इसे नहीं अर्चत की ऑबा पालना पालना साकार की अर्चत की आप द्रिष्टियों ही दे पे रहो वाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं आप द्रिष्टियों ही दे ते रहो वाबा हो गए अपनी हाल ये नैना बवापती रुहानी नजरों से पालिया है मुझे था जो पाना ये आबाज निकले अंतर से आप शक्तियों ही भरते रहो वाबा इस देह की दुनिया से उड़ जाओं आप द्रिष्टियों ही दे दे रहो वाबा शुक्रिया आपका लाख बाबा आपने हमको दिल से अपना लिया प्यास जन्मों की अब बुझ गई है अपनी नजरों में हमको बसा जो लिया आप आके यूही मिलते रहो वाबा आप आके यूही मिलते रहो वाबा बनके जन्नत की खुश्बू बिखर जाओं आप दिश्टियों ही दे दे रहो वाबा हर कल्प यूही मिलते रहेंगे रीत की डोरे ऐसी है बांधी आप से दूर ना रह सकेंगे आए माया की कितनी भी आंधी प्यार की वर्शा करते रहो बाबा मैं स्मीह के मूती से भर जाओं आप दिश्टियों ही दे ते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं सुख सागर में गहरे उतर जाओं हूँ पल की ना पल भर बंद मेरी इन लहरों को दामन में भर जाओं इन लहरों को दामन में भर जाओं सुख सागर में गहरे उतर जाओं इन लहरों को दामन में भर जाओं इन लहरों को दामन में भर जाओं ज्यानी बनो योगी जिवन है प्यारा योगी बनो ज्यानी बनो योगी जिवन है प्यारा काम क्रोध मद लोभ मोह वश आज है सब मोह ताज योग लगाकर पाप मिटा ले स्वर्ग सजा ले तु आज काम क्रोध मद लोभ मोह वश आज है सब मोह ताज योग लगाकर पाप मिटा ले स्वर्ग सजा ले तु आज जर्म जर्म के प्यात गुदाले पावन बन कर आज जो भी बनो जाने बनो जो भी जिवन है त्यारा संगम युग में परन पिताशिं कहते हैं हिराज तु है एक अविनाशिया तुमा सुन लो मेरी आवाज संगम युग में परन पिताशिं कहते हैं हिराज तु है एक अविनाशिया तुमा सुन लो मेरी आवाज तुख शानती और पावन दाते जोले भर लो आज योगी बनो जानी बनो योगी जिवन है त्यारा पर्मधाम से आए है शिव ब्रह्मातन वाखार मुक्ति और दीवन मुक्ति का जनम सिथ अधिकार पर्मधाम से आए है शिव ब्रह्मातन वाखार मुक्ति और दीवन मुक्ति का जनम सिथ अधिकार चलना है जलना है घर वापस अब तो यही ग्यान का साथ योगी बनो जानी बनो योगी जिवन है तारा तुमको निहारने को दिल ये चाहता है प्रभो तुमको निहारने को दिल ये चाहता है तुम सामने हमारे तुम साथ में हमारे तुमको निहारने को दिल ये चाहता है मन में उतारने को दिल ये चाहता है ये जोती बिंदू प्यारा या रूप है तुम्हारा किरनों ने रूपा रूप है सवारा रूप है सवारा पिसमत सवारने को दिल ये चाहता है मन में उतारने को दिल ये चाहता है तुम सामने हमारे तुम साथ में हमारे तो भी पुकारने को दिल ये चाहता है तुमको निहारने को दिल ये चाहता है पल को ना बन्दो ना ये पल न जाने देंगे पल को ना बन्दो ना ये पल न जाने देंगे मिले कल्प बाद हरा अब हम जो दान होंगे संग युग गुजारने को दिल ये चाहता है तुमको निहारने को दिल ये चाहता है अर्मानों की ये बस्ती ये बूंद को तरस्ती वरदानों की ये बार्श हर घड़ी बरस्ती सर्वस्व पारने को दिल ये चाहता है तुमको निहारने को दिल ये चाहता है तुम सामने हमारी तुम साथ में हमारी तुमको निहारने को दिल ये चाहता है कि अड़ीप में हमारी लार्ट इसाथ मेंत्दए ने और केहता है ऑचर में घाने को दिल ये चाहता है दिल निहारने को दिल ये वा सामने है के हमारे दीवस्चिव ए और रचाने में हमेए कर दो बाबा आपने कमाल कर दिया हमारा सारा जीवन आपने खुश हाल कर दिया हाँ खुश हाल कर दिया बाबा आपने कमाल कर दिया हमारे बाबा आपने कमाल कर दिया हम तो थे हम तो थे उल्जन में मार्ग बताया आपने हम तो थे गफलत में आके जगाया आपने हम तो थे गफलत में आके जगाया आपने आपके नीठी दृष्चि ने हमको निहाल कर दिया हाँ निहाल कर दिया हो ओ ओ बाबा आपने कमाल कर दिया हमारे बाबा ओ प्यारे बाबा आपने कमाल कर दिया हम तो थे अंधेरे में दिया प्रकाश आपने पिंजरे के पंच्छी को दिया आकाश आपने आपकी शुब्याश ने हमको माला माल कर दिया हमाला माल कर दिया हो ओ ओ बाबा आपने कमाल कर दिया हमारे बाबा ओ मीठे बाबा आपने कमाल कर दिया हमारा काया कल्प किया अनो खेरा आपने कमाल कर दिया हमें बिलकुल ही बदल दिया योग के नित्य प्रयोग ने आपकी शुब्शिक्षा ने हमको बेमिसाल कर दिया हो ओ बाबा आपने कमाल कर दिया हमारे बाबा ओ प्यारे बाबा आपने कमाल कर दिया हमारा सारा जीवन आपने खुशहाल कर दिया हाँ खुशहाल कर दिया बाबा आपने कमाल कर दिया ओ प्यारे बाबा आपने कमाल कर दिया हमारे बाबा अपने कमाल कर दिया बाह पजारे बाबा अपने कमाल कर दिया खड़े बतन से वो पुखारे होकर के संबन्द आजाओ मेरे राज दुलारे बाबा से मिलन नाने आजाओ मेरे राज संगम युग के सुख पाने आजाओ मेरे राज बाबा से मिलन नाने आजाओ मेरे राज संगम युग के सुख पाने आजाओ मेरे राज आजाओ मेरे राज अब वतन में मीलन होता आकारी फरिष्टों का सुख देते बाप दादा कई दिव्य से रिष्टों का अब वतन में नीलन होता आकारी फरिष्टों का सुख देते बाप दादा कई दिव्य से रिष्टों का हरनाते निभाने को आजाओ मेरे नार बाबा से मिलन मनाने आजाओ मेरे नार संगम युग के सुख पाने आजाओ मेरे नार पिता जमी पे आए कभी कभी बच्चों को बुलाए किता जमी पे आए कभी कभी बच्चों को बुलाए इस रूहानी मिलन से रूहे त्रिप्पी आए सुख से भरने जोली आजाओ मेरे नार मापासे मिलन मनाने आजाओ मेरे नार संगम युग के सुख पाने आजाओ मेरे नार आजाओ मेरे नार बच्चों वतन में आणा घर बाबा का सजाना ऐ दिव्यसी मनियों तुम आकर जग मगाना बच्चों वतन में आना घर बाबा का सजाना ऐ दिव्यसी मनियों तुम आकर जग मगाना रूहानी मैं फिल को सजाने आजाओ मेरे लाल बाबा से मिलन मनाने आजाओ मेरे लाल संगम युग के सुख पाने आजाओ मेरे लाल बाबा से मिलन मनाने आजाओ मेरे लाल संगम युग के सुख पाने आजाओ मेरे लाल बाबा कितने निरहंकारी बच्चों को नमास्ते करते लाल बाबा कितने निरहंकारी बच्चों को नमस्ते करते हैं सारा जग जिन को याद करें वे याद प्यार हमें देते हैं बच्चों को नमस्ते करते हैं बाबा कितने निरहंकारी बाबा मेरे सबसे महान संसार आप के हाथों में पर आप ने खुद को सौप दिया हैं हम बच्चों के हाथों में मुझसे आगे हों तुम बच्चों मुझसे आगे हैं तुम बच्चों के करके उमंगे भरते हैं बच्चों को नमस्ते करते हैं बाबा कितने निरहंकारी बेहद सेवा अब भी करते बाबा है आपकी बलिहारी कहते हैं आप मैं बच्चों का आग्याकारी सिवा धारी सब काम आप खुद करते हैं और मान हमारा रखते हैं बच्चों को नमस्ते करते हैं बाबा कितने निरहंकारी है आप दया संदू बाबा दिल में जो हमें समा लेते शिक्षा देते शक्ती देते गुणक्यान खजाने बर देते बच्चों को नमस्ते करते हैं बाबा कितने निरहंकारी बच्चों को नमस्ते करते हैं बाबा कितने निरहंकारी एव तनवासी तुम्हें बच्चे बुलाते हैं कहते सारे बाबा प्यारे याद आते हैं बहुत ही याद आते हैं बाबा याद आते हैं मिल रही है पालना अव्यक्त भी दे रहे हो प्यार तुम तो आज भी फिर भी वे सारे दिन क्यों याद आते हैं बहुत ही याद आते हैं बाबा याद आते हैं वो फरिश्टो जैसा चलना मुस्कुराना बैठना वो खेलना मुरली सुनाना वो फरिश्टो जैसा चलना मुस्कुराना बैठना वो खेलना मुरली सुनाना जो भी हो पाते नहीं हम भूल पाते हैं बहुत ही याद आते हैं बाबा याद आते हैं वेचर इत्ना वाल दिन है जो सभी नाट कर आएंगे क्या नावो कभी साथ तेरे पीते दिन मन कूल भाते हैं बहुत ही याद आते हैं बाबा याद आते हैं बाबा याद आते हैं बाबा याद आते हैं वो मेरा बाबा है ज्यान की राहे दिखलाता आत्म दीबों को है चलाता पावन वो बनाता है वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है दूर वतन का रहने वाला मीठे बच्चे कहने वाला करुणा प्रेम दया का सागर दिल में अपने बसाता है वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है पलको पर हम सब को पाले जीवन नहीं आगो है सभाले पलको पर हम सब को पाले जीवन नहीं आगो है सभाले लेपतवार हाथों में बाबा मंज तक ले जाता है वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है लेपतवा बाबा है खुशियों के हमें रंग है देता जीन का हमें रंग वो देता मानव से वो देव बना कर मानव से वो देव बना धरती पर स्वर्ग सजाता है वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है मन मे इसी धुन का है बसेरा मैं बाबा का बाबा मेरा मन में किसी धुन का है बशेरा मैं बाबा का बाबा मेरा सुख शांती का मरम सुनहरा मैं बाबा का बाबा मेरा मन में किसी धुन का है बशेरा मैं बाबा का बाबा मेरा मन में पिछी धुन का है पसे रा मैं बाबा का बाबा मेरा जिसने जीवन दान दिया लाखों है एहसान किया रचता रचना के परिचय का हमको अनुपम ग्यान दिया जिसने जीवन दान दिया लाखों है एहसान किया रचता रचना के परिचय का हमको अनुपम ग्यान दिया जोती बिंदुने किया सवेरा मैं बाबा का बाबा मेरा जोती बिंदुने किया सवेरा मैं बाबा का बाबा मेरा स्वार्णिम्टिर लगी हैं गं का तम हरने। प्रेम का पर्मा नंद लिए है लगी भुवन पावन करने। उतर उतर कर स्वर्णि मुझिरने लगी है गंका तंहरने प्रेम का पर्मानंद लिये है लगी बुवन पावन करने गगन्य पत में फूल बिखेरा मैं बाबा का बाबा मेरा गगन्य पत में फूल बिखेरा मैं बाबा का बाबा मेरा याद का दिल में दिया जला हो गया जग उजला उजला नहीं अकेले संग में मेरे गाता है कारवाचला बंधा विजय का है सहरा मैं बाबा का बाबा मेरा बंधा विजय का है सहरा मैं बाबा का बाबा मेरा सुक शांती का मर्म सुनहरा मैं बाबा का बाबा मेरा मन में इसी धुन का है बसेरा मैं बाबा का बाबा मेरा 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 दिल से निकलते सब के लबों पे दिल से निकलते सब के लबों पे एक यही स्वरचा गया मेरा बाबा आ गया धरती बोली अंबर बोला सागर से रहना गया मेरा बाबा आ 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 गया सब ने पुकारा यही यही नभु में निहारा यही यही दिल का सहारा यही यही अखियों का तारा यही यही सब से न्यारा सब से प्यारा सब से न्यारा सब से प्यारा मीत यह मन को भागया मेरा बाबा आ गया मेरा बाबा आ गया मेरा बाबा आ गया मेरा बाबा आ गया शीव अजन्मा आते हैं अपना जनम दिन मनाते हैं शीव अजन्मा आते हैं अपना जनम दिन मनाते हैं जंडा अपना फेराते हैं जग की जोद जगाते हैं देख समा ये देख चांदनी देख समा ये देख चांद नी चांद भी है शर्मा गया मेरा बाबा आ गया मेरा बाबा आ गया करता है आ जाओ लाड लोब आव्यक्त है इशारे इंतजार कर रहे है बाबा बाहें बसारे आ जाओ लाड लोब आव्यक्त है इशारे इंतजार कर रहे है बाबा बाहें बसारे आ जाओ लाड लोब ये हंस मंदली पर इक ताज है निराना सबको बनाना संपन अम्रित का दे के प्याला आधार तुम धराके सबके तुमी सहारे इंतजार कर रहे है बाबा बाहें बसारे आ जाओ लाड लोब पावित्र ता तुमारे संसार जग मगाएं परिश्टों की जलत से सब दिल में ग्यान पाएं सुक्ष्म बतन सजाओ धरती के तुम सितारे इंतजार कर रहे हैं बाबा बाहें बसारे आ जाओ लाड लोब अन्तिम सबैज घड़ियां तो हो फेह लेके आई बाबा खड़े वतन में तुम्हे देने को बताई करते आभान तुम्हारा देवी कुल के देव सारे इंतजार कर रहे हैं बाबा बाहें बसारे आ जाओ लाड लोब आप्यक्त है इशारे इंतजार कर रहे हैं बाबा बाहें बसारे आजाओ लाड नोग बाबा बुला रहे हैं बच्चो बतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ बाबा बुला रहे हैं बच्चो बतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ कर दो दुखियों की चीत कारे क्या तुम तलक न आई क्या भगतों की पुकारे पड़ती नहीं सुनाई दुखियों की चीत कारे क्या तुम तलक न आई क्या भखों की पुकारे पड़ती नहीं सुनाई उनको दरश दिखाओ अब कुछ तरस तो खाओ बाबा बुला रहे है बच्चों वतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ जब जब मुझे बुलाया तब तब में पास आया सर बस्वफ न दे कर बादा हर इतनी बाया जब जब मुझे बुलाया तब तब में पास आया सर बस्वफ न दे कर बादा हर इतनी बाया मेरे समान बन कर तुम भी वादा निभाओ तुम भी वादा निभाओ बाबा बुला रहे है बच्चों वतन में आओ अब मुझे को न बुलाओ तुम मेरे पास आओ बादा बुलाओ तुम भी वादा निभाओ तुम भी वादा निभाओ मैं पास में तुम्हारे आता रहूंगा कब तक इंतजार में वतन में करता रहूंगा कब तक मैं पास में तुम्हारे आता रहूंगा कब तक इंतजार में वतन में करता रहूंगा कब तक अब देर ना लगाओ आओ वतन सजाओ आओ वतन सजाओ बाबा बुला रहे हैं बच्छो बतन में आओ अब मुझको ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ बाबा बुला रहे हैं बच्छो बतन में आओ अब मुझको ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ बाबा बुला रहे हैं तेरी शिक्षाएं और प्याँ साथी बन साथ निभाते हैं मधु बनके वो दिन राद मधु बनके वो दिन राद बाबा तेरी याद दिलाते हैं तेरी शिक्षाएं और प्याँ साथी बन साथ निभाते हैं बैठो कमरे में जाके मिलता तो वतन से आके होते हैं निहाल ये नेना बाबा तुझे सामने पाके तेरे मीखे मीखे में कौनों में आज भी आते हैं तेरी शिक्षाएं और प्याँ साथी बन साथ निभाते हैं चल से फिरते यों हो लागे तू संग हो जैसे हमारे बगिया में कभी कुटिया में करे तेरे अनुभव न्यारे मधोगन के खण खण में तेरा ही नजारा पाते हैं तेरी शिक्षाएं और प्याँ साथी बन साथ निभाते हैं तेरे कदमों के निशा हमें तेरी राह दिखाएं संसार में सब की सेवा करने का पात पड़ाएं तोने जो दिखाई राह तोने जो दिखाई राह हम उस पे चलते जाते हैं तेरी शिक्षाएं और प्याँ साथी बन साथ निभाते हैं मधबन के वो दिन राह मधबन के वो दिन राह बाबा तेरी याद दिलाते हैं मेरे शिक्षाएं आगर शाथी बन साथी बन साथ बाबा ओ बाबा मेरे प्यारे बाबा बाबा ओ बाबा मेरे प्यारे बाबा ओ बाबा ओ बाबा मेरे मन तेरे ही गुन गाता है प्यार के साजर की लहरों में दिल मेरा लहराटा है प्यार के सागर की लहनों में दिल मेरा लहरा का है ओ बाबा ओ बाबा मेरे तुम ही मेरे सचे साती तुम ही हो मनमीत मेरे जीवन के हो गीत मेरे गीतों के हो संगीत मेरे तुम ही मेरे सचे साती तुम ही हो मनमीत मेरे जीवन के हो गीत मेरे गीतों के हो संगीत मेरे तेरे प्रित के गीत सुहाने गाकर मन हरशाता है ओ बाबा ओ बाबा मेरे मन तेरे ही गुन गाता है प्यार के सागर की लहरों में दिल मेरा लहरा का है ओ बाबा ओ बाबा मेरे मुरली तेरी सुनकर बाबा मेरे चित को चैन मिला मुरली तेरी सुनकर ओ बाबा मेरे चित को चैन मिला रूपों पे हत राहत आई कुशियों बरा दिन रैन मिला दिला राम तिरी आदों में आनन्द अलो पिक आता है ओ बाबा ओ बाबा मेरे मन तेरे ही गुन गाता है प्यार के साजर की लहनों में दिल मेरा लहरा तारे ओ बाबा ओ बाबा मेरे जीवन का सच्चा सुक मिलता ओ बाबा तेरी बातों में मुझको मेरा संसार मिला रूहानी रिष्टे नातों में जीवन का सच्चा सुक मिलता बाबा तेरी बातों में मुझको मेरा संसार मिला रूहानी रिष्टे नातों में दुनिया से अलग मेरे दुनिया में, एक तू ही नगर मुझे आता है, एक तू ही नगर मुझे आता है, ओ बाबा, ओ बाबा मेरे, मन तेरे ही गुनियाता है, प्यार के सागर की लहरों में, दिल मेरा लहरा था है, ओ बाबा, ओ बाबा मेरे, ओ बाबा, ओ बाबा मेरे, मिला वतन का धुलानि मंतन, चलो मनाने रभू मिलन, मिला वतन का धुलानि मंतन, चलो मनाने रभू मिलन, बन के फरिष्टे गाते हसते, हम तो चले हैं, ओ के मगन, मिला वतन का धुलानि मंतन, चलो मनाने रभू मिलन, वहां न कोई समर किसी मां न दे है दुनिया, का कोई बंधन बड़ी सलोनी मधुर शांती है, ये संझे जाने हमारा ही मन, हजारों आए, सभी समाए, रभू का दिल है बड़ा गगन, मिला वतन का धुलानि मंतन, चलो मनाने रभू मिलन, मतन से करते प्रभू इशारे, आओ मेरे लाड़ लो पुखारे, बाहों में मेरी आक समाओ, मेरे जीच ऐसा स्वरूप थारों, उनके ही संग में, रूहानी रंग में, रंग के चलेगे लगी लगन, मिला वतन का धुलानि मंत्रन, चलो मनाने रभू मिलन, मिलन की अनुभूती एक पल की, देती है त्रेती युगों युगोंगी ये सुख का संसार ही अलग है, परम पिता से परम सुखों की सभी शक्रियां, अतिंद्रिय सुख मिले खजाने हमें सगन, मिला वतन का धुलानि मंत्रन, चलो मनाने रभू मिलन, बन के फरिष्टे काते हसते हम तो चले हैं ओ के मगन, मिला वतन का खुलानि मंत्रन, चलो मनाने रभू मिलन, चलो मनाने रभू मिलन प्रभु मिलन की मस्तियों में जुमता मन्गा रहा प्रभु मिलन की मस्तियों में जुमता मन्गा रहा पाना था जो पालियाग और क्या बाती रहा पाना था जो पालियाग और क्या बाती रहा प्रभु मिलन की मस्तियों में हो गया जब प्रभु ही अपना कोन कोई गैर है सारी दुनिया अपनी है अपनान किस से वेर है अपनान किस से वेर है ज्यान सागर बन की का घर में समाता जा रहा पाना था जो पालियाग और क्या बाकी रहा प्रभु मिलन की मस्तियों में मस्ति मौलाई में है दौलत मिली प्रभु प्यार की अब रही किस से वेर है काम की ये सल्तनत संसार की ये सल्तनत संसार की जिन्दगी जी इने काम को है मजब आ रहा पान था जो पालियाब और क्या बाकी रहा त्रभु मिलन की मस्तियों में ऐसा साथी किसका होगा रह सदा जो साथ में भव से पार लगवा दे नईया स्वर्ग दे सौगात में जो स्वर्ग दे सौगात में इक समंदर प्यार का है आँखों में लहरा रहा पानता जो पालियाब और क्या बाकी रहा प्रभु मिलन की मस्तियों में जोमता मंता रहा पानता जो पालियाब और क्या बाकी रहा पानता जो पालियाब और क्या बाकी रहा पाना था जो पानी आप और क्या बागी जी करता है बाबा हम पास तेरे उड़ आए जो पिंजरे से उड़ कर पंछे नील कगन में जाए पास तेरे उड़ आए जी करता है बाबा हम पास तेरे उड़ आए पास तेरे उड़ आए कोई शैना भाती है अब याद घर की आती है करे इशारा के रने तुम्हारी जैसे हमें बुलाती है तेरी आग में समा के हम तो तुमसा ही बन जाए पास तेरे उड़ आए पास तेरे उड़ आए मसल कुछ पल की बात है फिर घर चलना साथ है हाथ में हाथ तुम्हारे बाबा प्यार की बरसात है संगम युग में संग में तेरे हर पल मिलन मनाए पास तेरे उड़ आए पास तेरे उड़ आए अंबर से भी पार है मणियों का आगार है परम शांति विश्राम यहां पर जोती का भंडार है परमानंग सुधा नेनों से वसधा पर छलकाए पास तेरे उड़ आए जी करता है बाबा हम पास तेरे उड़ आए पास तेरे उड़ आए जो पिंजरे से उड़ कर पंची नील गगन में जाए पास तेरे उड़ आए जी करता है बाबा हम पास तेरे उड़ आए पास तेरे उड़ आए तेरे बतन की याद ने दुनिया को बुला दिया हमें प्यार में समा लिया है पास में बुला लिया है पास में बुला लिया तेरे वतन की याद ने दुनिया को बुला दिया चलते हैं जब जमीने पर लगता गगन में चल रहे उमंग में है उड़ रहे तेरे रंग में है ढल रहे तेरे रंग में है ढल रहे दिल की बाते सुनते बाबा माहों में उठा लिया तेरे वतन की याद ने दुनिया को बुला दिया कहां ये आ गए है हम फरिश्टों के जहान में उजली उजली रोशनी निराले आसमान में संसार से अलग ही ये संसार है बना दिया तेरे वतन की याद ने दुनिया को बुला दिया हमें तो ले लिया है अपने दिल में दिलाराम ने हमने भी रख लिया तुम्हें आखों के ही सामने आखों के ही सामने जो दिखता वो छिपा लिया छिपा है जो दिखा दिया तेरे वतन की याद ने दुनिया को बुला दिया हमें प्यार में समा लिया है पास में बुला लिया है पास में बुला लिया तेरे वतन की याद ने दुनिया को बुला दिया हमें बुला लिया हमें बुला लिया तार मंकी तुह से जुड़ी ही रहे आत्म चोती सभी की जगी ही रहे आरजू है यही की तेरी गोद में बाबा हसकी हरित जिन्दगी ही रहे तार मंकी तुही से जुड़ी ही रहे आत्म चोती सभी की जगी ही रहे आरजू है यही की तेरी गोद में बाबा हसकी हरित जिन्दगी ही रहे तार मंकी तुही से जुड़ी ही रहे जो अशयो ही रहे क्या है यही रहे आर व। आर लूदी की तुही से एक यही रहे पूरी दैमें नहीं बदल के भागना सब की हाथे सदा हो ये शुब कामना पूरी दैमें नहीं बदल के भागना सब की हाथे सदा हो ये शुब कामना पुर में प्रभु प्रीत सब के बसे ही रहे पुर में प्रभु प्रीत सब के बसे ही रहे बाबा हस्ती हर इक जिन्दगे ही रहे तार मन की तुही से जुड़ी रहे तुह है इस विश्व सारा हमारा ये अपना है घर, सब के हम, सब हमारे ही आए नजर विश्व सारा हमारा ये अपना है घर, सब के हम, सब हमारे ही आए नजर हर नगर पूलों से यू सजी ही रहे, हर नगर पूलों से यू सजी ही रहे बाबा हसती हर एक जिन्दगी रहे, तार मन की तुभी से जुडी रहे झालों से यू अर्णा है गूले भटते उन्हें पास लाना हमें जो मिना है उन्हें भी दिलाना हमें गूले भटते उन्हें पास लाना हमें जो मिना है उन्हें भी दिलाना हमें ये लगन दिल में हर दम लगे रहे ये लगन दिल में हर दम लगे रहे बाबा हसती हर एकी जिंदगे रहे तारमन की तुही से जुड़े ही रहे आत्म दोती सभी की जगे ही रहे आरजू है यही की तेरी गोद में बाबा हसती हर एक जिंदगे रहे तारमन की तुही से जुड़े ही रहे बाबा हसती है यही में कर दो दुड़े ही रहे पीरो जब नहीं हुआ। तेरी पालना का बाबा तेरी पालना का बाबा रहसान चुकाई किस तरह तुने प्यार से जो पाला शब्दों में गाई किस तरह तेरी पालना का बाबा तेरी पालना का बाबा तेरी पालना का बाबा तेरी पालना का बाबा तेरा सदा सर पे अपने पाया ममता भरी नजर से निर्मर हमें बनाया गुनों से तुने सजाया उसको बताय किस तरह तेरी पालना का बाबा तेरी पालना का बाबा संकल्प सास तुमने बच्चों पे हैं लुटाए उप मा तुम्हारी बाबा हम तो कहीं न पाए हमें खुद साहे बनाया हमें खुद साहे बनाया उसको भुलाई किस तरह तेरी पालना का बाबा तेरी पालना का बाबा निश्र काम तेरी से तुम्हारी पालना का बाबा सबकी जुबां पे आए आभार तेरा बाबा दिल बार बार गाए तुझसे जो हमने पाया तुझसे जो हमने पाया उसको सुनाए किस तरह तेरी पालना का बाबा एहसान चुकाए किस तरह तुने प्यार से जो पाला तुने प्यार से जो पाला शंतों में गाए किस तरह तेरी पालना का बाबा तेरी पालना का बाबा तेरी पालना का बाबा वतन में बेट कर बाबा इशारों से बुलाते हो वतन में बेट कर बाबा इशारों से बुलाते हो हमेया व्यक्त बनना व्यक्त में आकर सिखाते हो वतन में बेट कर बाबा अभी पर धर में आकारी अभी पर में निराकारी अलोकिक खेल संगम का यही हम से कराते हो वतन में बेट कर बाबा जगत कल्यान भी करना जग से उपराम भी रहना सदा ही संत दन रखना हमें बाबा बताते हो वतन में बेट कर बाबा भने गुणगान करें कितना हमें गुणवान भी बनना परिश्टा बल के तुम बाबा हमें खुद सा बनाते हो वतन में बेट कर बाबा इशारों से बुलाते हो हमें ब्यक्त बनना व्यक्त में आकर सिखाते हो वतन में बेट कर बाबा रहा हमें युलाते हो वो दिन आये प्यारे प्यारे रभु से मिलन मनाने के वो दिन आये प्यारे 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 रभु से मिलन मनाने के प्रभु से प्यार पाने के उन पे बलिहार जाने के वो दिन आये प्यारे प्यारे रभु से मिलन मनाने के वो दिन आए प्यारे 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 प्रभु से मिलन मनाने के प्रभु से प्यार पाने के प्रभु से प्यार पाने के उन पे बली खार जाने के वो दिन आये प्यारे प्यारे तब उसे मिलन मनाने के बहारों ने बनाई है मुहबत से मेरी सूरत सितारों ने सजाई है मेरी तकदीर की सूरत समा कर प्रभू की यादों में समा कर प्रभू की यादों में जहां को भूले जाने के वो दिन आये प्यारे प्यारे प्रभू से मिलन मनाने के वो दिन आये प्यारे प्यारे प्रभू से मिलन मनाने के युगों की आश एमन में रही ना वो अधोरी है रभू को पान की प्यास रभूने की वो पूरी है वो पसमे और वादे सब अभी ही है निमाने के वो दिन आए प्यारे प्यारे प्रभू से मिलन मनाने के वो वो दिन आए प्यारे प्यारे प्रभू से मिलन मनाने के मिले जैसे खबर या बू में अब आजान आए है बुरुहों के खुदारवर खुशी बेहद लुटाए है हमें क्या रोक पाए फिर हमें क्या रोक पाए फिर वो दिन आए प्यारे प्यारे प्रभु से मिलन बनाने के वो दिन आए प्यारे प्यारे प्रभु से मिलन बनाने के प्रभु से प्यार पाने के उन पे बली हार जाने के वो दिन आए प्यारे प्यारे प्रभु से मिलन मनाने के मारे बली हार जाने प्यारे हूँ रहा सागा प्रभु तुम्हारा प्यान हूँ रहा सागा गा रहा है दिल गा रहा संसार हूँ रहा सागा प्रभु तुम्हारा प्यान जन जन की प्यास पुझे जन जन की प्यास पुझे यान अमर्त पीकर दन मन पावन हो गए याद में तेरी जीकर का रहा है दिल का रहा संसार पूरा साकार रभु तुम्हारा प्यार सारी स्विष्टी के हो बाबा तुम ही सिरजनहार ठाक विठाता तुम हो बाबा तुम ही तारनहार तुम ही तारनहार का रहा है दिल का रहा संसार खूरा साकार प्रभु तुम्हारा प्यार मद्वर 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 मुसकानों का वर्दान दिया है तुमने शुब संकल्पों के पालन का ज्यान दिया है तुमने ज्यान दिया है तुमने का रहा है दिल का रहा संसा वो रहा साका प्रभु तुम्हारा प्यार पूरह साका, प्रभु तुम्हारा प्यार गा रहा है दिल, गा रहा संसा पूरह साका, प्रभु तुम्हारा प्यार पूरह साका, प्रभु तुम्हारा प्यार प्रभु तुम्हारा प्यार इश्वर से हमने मुलाकात की है मन भावनी से मधुरबात की है इश्वर से हमने मुलाकात की है मन भावनी से मधुरबात की है मिली है खुशी हमको प्रभु से मिलन की बरदानों की हम पे बरसात की है बरदानों की हम पे बरसात की है इश्वर से हमने मुलाकात की है मन भावनी से मधुरबात की है बरसात की है इश्वर से मुलाकात की है धरती सी है धीरता हमने पाई मन को गगन सी मिली है उचाई धरती सी है धीरता हमने पाई मन को गगन सी मिली कर सी गहराई आई हिदय में सागर सी गहराई आई हिदय में संतुष्टता जिन्दगी में समाई सुन्दर ख्यालों की सोगात दी है मन भावनी सी मधुर बात की है बरदानों की हम पे बरसात की है बरदानों की हम पे बरसात की है बरदानों की हम पे बरसात की हम पे बरसात की हम पे बरसात की है आए ना आए नजरों से मेरी नहीं दूर जाए किसी को नजर वो आए ना आए कैसे कहे हम ये अनुभाओं की बाते कैसे कहे हम ये अनुभाओं की बाते शक्तों में वर्णन किया कैसे जाए खुशियों की वर्षा दिन रात की है मन भावनी सी मधर बात की है बरदानों की हम पे बरसात की है बरदानों की हम पे बरसात की है पीश्वर से हमने मुलाकात की है मन भावनी सी मधर बात की है पीश्वर से हमने मुलाकात की है मन भावनी सी मधुरबात की है मिली है खुशी हम को प्रभु से मिलन की बरदानों की हम पे बरसात की है बरदानों की हम पे बरसात की है बरदानों की हम पे बरसात की है अरे शिव की याद रहेगी तब आँखों में समाया वो होगा हम धन्य तभी बन पाएंगे जब ऐसा प्रिय जिवन होगा यहां हमारा तन होगा वहां हमारा मन होगा जहां होता है मानम का धन वही होता है उसका मन इसलिए परमात्मा ने बताया मुझसे लगा लो अपना मन हमसा नहीं कोई जमाने में रचना रचता का ग्यान जिसे पर ऐसा भी बनना होगा नहीं कभी अफिमान जिसे यहां हमारा तन होगा वहां हमारा मन होगा यह दुनिया तो माया भी है माया से भला कैसी आरी अपने तो दो ही ठिकाने है वैकुंठ दुनिया निराकारी दुन्दला सांधिया रा है दिपक से उजिया रा होगा यह आँख भी तन का दिपक है यह ज्यान जिवन दिपक होगा यहां हमारा तन होगा वहां हमारा मन होगा अरशिव की याग रहेगी तब आँखों में समाया वोगा हम धन्य तभी बन पाएंगे जब ऐसा प्री जिवन होगा यहां हमारा तन होगा वहां हमारा मन होगा उनों की मारा बनाई ओ मीठे बाबा ओ प्यारे बाबा पूलों की माला बनाई चुन चुन के जग के काटे पूलों की माला बनाई बीच भवर में डूबती नईया तू ने पार लगाई चुन चुन के जग के काटे पूलों की माला बनाई ज्यान चंद्रमा तू ने कर दी धरती पेरिंजिंसितारों की बीरानों में नाई तू ने खुशबू स्वर्ग बहारों की प्थर से बने तीरे मोती तेरी श्रीमत पाई चुन चुन के जग के काटे पूलों की माला बनाई सूखे थे पोधे मुर्जाई कलियां रस तू ने भर डाला ज्यान की गंगा बहा कर तू ने अमरित दिया निराला इन पाधू के हर एक पल ने तेरी आद दिलाई चुन चुन के जग के काटे पूलों की माला बनाई गिरे हों को पुठा कर तू ने चलना हम को सिखाया पंक लगा कर ग्यान के तू ने उड़ना हम को सिखाया अंधियारों में थे जो मानव शिव से लगन लगाई चुन चुन के जग के काटे पूलों की माला बनाई बीच भवर में दूबती नईया तू ने पार लगाई चुन चुन के जग के काटे पूलों की माला बनाई उनों की माला बनाई उनों की माला बनाई उनों की माला बनाई इनों की माला बनाई बन के बाबा आपके हर कितने धनवान हुए बन के बाबा आपके हर कितने धनवान हुए दिल का नाता जुडा जब से हर गम से अंजान हुए बन के बाबा आपके हम कितने धनवान हुए बन के बाबा आपके हम कितने धनवान हुए बन के बाबा आपके हम कितने धनवान हुए सुख मिला शक्ती मिली मिली है लाखों खुशियां जैसे होता गुलो से गुर्शन योही सजी हमारी दुनिया नजरों से तेरी नजर मिली तो हम कितने निहान हुए बन के बाबा आपके हम कितने धनवान हुए बनी हसी तपदीर हमारी आपके जो खरीब आए हाथों की बदली लकीरे आपसे हम मिलन बनाए तेरे रंग में रंग कर बाबा हम कितने महान को बन के बाबा आपके हम कितने धनवान हुए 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 आखों में बाबा तेरी जाने हैं कितने जलवे देखा है हमने इनसे जग को निहाल करते आखों में बाबा तेरी जाने हैं कितने जलवे देखा है हमने इनसे जग को निहाल करते आखों में बाबा तेरी आखों में बाबा तेरी भगवान को भी बाबा आखे तेरी लुभाई परता रही है इनसे अब रहे मते खुदाई किसमत की जोलियों में देखा सितार भरते देखा है हमने इनसे जग को निहाल करते आखों में बाबा तेरी आखों में बाबा तेरी आखों ही आखों में तुम चादू चला रहे हो प्रभु से मिला रहे हो दुनिया बना रहे हो हम कुछ नहीं है करते करके भी यही है कहते देखा है हमने इनसे जग को निहाल करते आखों में बाबा तेरी आखों में बाबा तेरी आखों से तेरी छलका है प्यार का समंदर जाका तनिक भी जिसने मुकदर का वो सिकंदर दर तो अलम जहांके सारे इनहीं से हरते देखा है हमने इनसे जग को निहाल करते आखों में बाबा तेरी जाने हैं कितने जलवे आखों में बाबा तेरी जाने हैं कितने जलवे आखों में बाबा तेरी आखों में बाबा तेरी एक तुम ही हो जो मुझसे नहोते खसार एक तुम ही हो जो मुझसे नहोते खसार प्रभु क्यों ना करों साथ तेरे वफा एक तुम ही हो जो मुझसे नहोते खसार प्रभु क्यों ना करों साथ तेरे वफा साथ तेरे वफा साथ तेरे वफा एक तुमने मुझे को लगाया अगले एक तुमने मुझे को लगाया अगले जिन्दगी में तुम ही मेरे संग संग चरे एक तुमने मुझे को लगाया अगले जिन्दगी में तुम ही मेरे संग संग करे तुमने मुझे को निकाला है उस दौर से जब लगी चोट दिल को बड़े जोर से हात थामाए तुमने हात थामाए तुमने मेरा हर दफा प्रभु क्यों ना करूं साथ तेरे वफा साथ तेरे वफा साथ तेरे वफा हात तुमने में ना करें किुज सब्सक्राइब के डिरुट्यग जाए तुमने क्यों फिलाए अप्रफात शाएफेन अबेकी प्रत तुमने का वात तुमने तुमने में में जोटने तुमने वक्त जैसे ही इनसान को आजमाता है आकि तूही जमी पे उसको सलझाता है सबसे उचा तिरा ही किरदार है जिसने संझा तुझे वो समझदार है खुद को जोडा जो तुमसे मिली है शफा खुद को जोडा जो तुमसे मिली है शफा प्रभु क्यों ना करूं साथ तेरे वफा साथ तेरे वफा साथ तेरे वफा मुझे को मालूम है तुझ में ताहत बड़ी मुझे को मालूम है तुझ में ताहत बड़ी आज दुनिया ये तेरे ही दम पर खड़ी मुझे को मालूम है तुझ में ताहत बड़ी आज दुनिया ये तेरे ही दम पर खड़ी हासला तुमने मुझे में रजब भर दिया मेरे पेरों के मुझे को खड़ा कर दिया तेरा बन के मुझे तो तेरा बन के मुझे तो हुआ है नफा प्रभु क्यों ना करूं साथ तेरे वफा साथ तेरे वफा साथ तेरे वफा एक तुम्ही हो जो मुझे से न होते खफा एक तुम्ही हो जो मुझे से न होते खफा हुआ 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 है मेरे संग संग चलते हैं बाबा मेरे संग संग चलते हैं बाबा जैसे गगन में चांग चलता है उनकी किरिणों की छाया दिल हर पल रहता है मेरे संग संग चलते हैं बाबा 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 देखू में चकर की तरा नाचु में जिव मोर की तरा भोलू में कोयं की तरा गाउं में बुलबुल की तरा मेरा मन बहला ते हैं बाबा मेरा मन बहला ते हैं बाबा जैसे सुरों में सरगम बजता है, बजता है मेरे संग संग चलते हैं बाबा सोचों में भवरों की तरह, जोमों में लहरों की तरह, चम्पु में जुगनूं की तरह, मुस्काओं में फूलों की तरह मेरी आदों में रहते हैं बाबा जैसे सावन में नीर बरसता है, बरसता है मेरे संग संग चलते हैं बाबा मेरे संग संग चलते हैं बाबा मन की में हर एक बात कहूं एक पल भी ना में दूर रहूं दिन रात मैं तो यों ख्यान धरों बाबा से ही में प्यार करों मेरे अधरों पे मीठे बाबा मेरे अधरों पे मीठे बाबा जैसे अनहतना गुझता है, गुझता है मेरे संग संग चलते हैं बाबा मेरे संग संग चलते हैं बाबा मेरे संग संग चलते हैं बाबा जैसे गगन में चांद चलता है, चलता है उनकी किर्णों की छाया में दिल हर पल रहता है जैसे गगन में चांद चलता है, चलता है उनकी किर्णों की छाया में दिल हर पल रहता है मेरे संग संग चलते हैं बाबा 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 राम नवमी श्री राम के आध्यात्मिक रहस्यों में गोता लगाने का एक और आफसर है राम के दो अलग अलग पहलू है एक राम है आधर्ष कुत्र आधर्ष भाई आधर्ष राजा और एक आधर्ष इंसान राम का एक और बड़ा फहलू है वह है सरवोच भगवान परमात्मा अयूध्या के राजा राम करुना सहानुभूती मानविय भूल्यों और इमांदारी के प्रतिक थे उन्हें मर्यादा पुरिशोत्तम भी कहा जाता था जो उनके व्यक्तित्र को स्पष्ट रूप से परिभाशत करता है उन्होंने एक आधर्ष इंसान की मिसाल काइम की उन्होंने दुनिया को अपने माता पिता के आधर्षों के लिए खड़े होने का सबक दिया वे अपने पिता की बात मानने और उनकी गरिमा का सम्मान करने के लिए 14 साल तक जंगल में रहे उन्होंने हमें अपनी माताओं से बिना शर्थ प्यार करना और उनका सम्मान करना सिखाया वे एक आदर्श भाई के भी पतीक थे जो हर परिस्तिती में अपने भाई और बैनों के साथ खड़े होते हैं उन्होंने महान बलिदान का एक उदाहरन स्थापित किया जब उन्होंने अपने लोगों के बड़े हितों के लिए अपनी पत्नी को त्याग दिया आईए अब हम असली राम के रहस्यों को देखें राम का शाब्दिक अर्थ है वर जो आपको खुश कर सकता है एक ही राम है जो सब को सुखी कर सकते हैं वह है स्वेम निराकार परमात्मा जिन्हें आयोनिज भी कहते हैं जो किसी मानव मा से पैदा नहीं हुए है ये राम है जो हमें वास्तविक रावन यानि तत्यक मानव आत्मा के अंदर के पांच विकारों को मारने में मदद करते हैं रूप में वे एक प्रकाश के बिल्दू है वे कभी भी मानव जन नहीं लेते हैं लेकिन कलियुक के अंत में शरीर में अफ्तार लेते हैं केवन प्रिफ्वी पर सपीव बनाने के उदेश से अगर हम मानाव आत्मा आत्मभिमानी बनकर उन्हें लगातार याद करेंगे तो हम हमेशा के लिए आनन से भर जाएंगे आईए हम आत्मा और परमात्मा के रहस्यों को जाने और एक आंत्रिक राम नवनी मनाएं जहां हम अपने अंदर के राक्षसों पर विजय प्राप करते हैं किन शब्दों में आपका धन्वाद करें चिन शब्दों में आपका धन्वाद करें दिन रात की ये सेवा हम याद करें जिन रात की ये सेवा हम याद करें चिन शब्दों में आपका धन्वाद करें जिन रात की ये सेवा हम याद करें चिन शब्दों में आपका धन्वाद करें बेहद का प्यार आपने हमको है दिया हे राह में बना कर श्रीगार है किया श्रीमत से मन्चमन कर आवाद हम करें किन शब्दों में आपका धन्वाद करें दिन रात की ये सेवा हम याद करें किन शब्दों में आपका धन्वाद करें किछते हमारे प्यार में अब तक भी आ रहे हूं किछते हमारे प्यार में अब तक भी आ रहे हूं रस को संभालते वे वादा निवा रहे हो ऐसे ही प्यार पर जा निसार हम करें किन शब्दों में आपका धन्यवाद करें दिन रात की ये सेवा हम याद करें किन शब्दों में आपका धन्यवाद करें संगन युग में बाबा आप गर के मिलते रहे न हमने है सोचा आपसा बन करके ही है रहना दिल की यही है आरज प्रभु साथ हम रहें किन शब्दों में आपका धन्यवाद करें दिन रात की ये सेवा हम याद करें किन शब्दों में आपका धन्यवाद करें दोस्तों सुप्रभात गुड मॉनिंग एक सुंदर सी बात के साथ आज के सुंदर दिवस की शिरुवात कहते हैं हमें जो मिलता है उससे हमारा जीवन चलता है लेकिन हम जो देते हैं उससे हमारा जीवन बनता है दोस्तों सच्चा सुक लेने में नहीं देने में है लेने से हम कर्जदार बन जाते हैं और देने से हम धनी बनते हैं सच्मुच हमें देने की इच्छा रखनी है देने का मतलब कोई भौतिक चीजों से नहीं बलकि प्यार देना सुक देना सहयोग देना शक्ती देना इस देने में ही सुक समाया है और ये चीज़े बाहरी बजार में नहीं हम ही दे सकते हैं तो क्यों ना आठ से हम इसी की ही दुकान खोल ले विचार कीजिएगा इस पर इसी के साथ चलते हैं आज के सुवाक्य की ओर अम शांती एक बढ़ एक साधू से किसी महिला ने पूछा कि सदा सुन्दर दिखने का कोई सहज उपाय बताएं तो साधू ने उत्तर दिया कि आज से बस एक कारे करना सदा हर हाल में खुश रहना और मुस्कुराते रहना क्योंकि संपूर्ण दुनिया में एक भी ऐसा चहरा नहीं जो मुस्कुराने के बाद सुन्दर ना दिखता हो और अद्भुत बात ये है कि इस खुशी को प्राप्त करने के लिए आपको कुछ खास करने की जरूरत भी नहीं है क्योंकि खुशी के लिए काम करने से कभी खुशी नहीं मिलती अभी तो खुश होकर हर कारे करने से खुशी आपको खुद बखुद मिल जाती है और एक खुश नुमाव व्यक्ती न केवल सुन्दर दिखता है अपितु वो कामयाब भी होता है वो तन और मन से सदा स्वस्थ रहता है इसलिए सदा याद रहे कि हर समस्या की एक है दवाई सदा मुस्कुराते रहना मेरे भाई ओम शांती दोस्तों हमारा स्वस्थ हमारी सबसे बड़ी संपत्ती है स्वस्थ के उपर नीचे होते ही हमें डॉक्टर दवाईया आधी याद आने लग जाते है यदि हम इस स्वस्थ के गेहन अध्यन की और या चिंतन की और जाएं तो हमें पता चलेगा कि हमारी बिमारियां अधिकतर मांसिक्सतर की है यानि चिंता वफिकर के कारण उत्पन होने वाली यदि सच्मुच हम स्वस्थ जीवन का आनंद लेना चाहते हैं तो अपने आपको जबरदस्ती की चिंता, फिकर, टेंशन से मुक्त रखें जैसे ही हम अपने आपको इससे मुक्त करेंगे, स्वस्थ जीवन का आनंद ले पाएंगे दोस्तों चिंता नहीं, चिंतन कीजिये, समस्याओं में उल्जे नहीं, बलकि समाधान निकाले तो तन और मन दोनों स्वस्थ बन जाएंगे तो आईए इसी के साथ चलते हैं आज की अगले सेग्मेंट की और ओम शान्ती, तो चालिस के पार हैं और हड़ियों में, जोडों में, कमर में दर्द हो रहा है तो ज़रा चेक कीजिए कि आपका मन कैसा है क्योंकि यदि हम डिप्रेस्ट हैं या मन में कोई तनाव है तो आपको पता है, आपकी ये दर्द और ज़्यादा बढ़ के आपको अनुभव होगा वेट, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम अपने तन को इग्नोर कर दे क्योंकि इस समय ये भी देखा गया है कि यदि वाइटेमिन डी की कमी है क्या क्यालशियम आप कम लेती है तो भी आपके जोडों में, घुटनों में, कमर में दर्द हो सकता है तो फिर क्या किया जाए तो एक तो ये है कि आप अपने निकट डॉक्टर से भी मिलिए कि कहीं और कोई वजह तो नहीं है इसको जानने के लिए वाइटेमिन डी की जाच यदी कराई गई है और वो इंसफीशियंट आता है या डेफीशियंट आता है ऐसा नहीं सोचे दस मिनट दस मिनट तो हम समय निकाल सकते हैं मिनिमम लेकिन एक बात बहुत इंपोर्टेंट है बहुत हार्ष बहुत कड़ी धूप में ना बहुत देर तक आप मत रहे उससे तो आपको सन बन हो सकता है और कब लें सन बात तो दोपहर से पहले वाली जो धूप होती है खास वो आप लें कई बारी जब हम सन बात लेते हैं तो हमें संस्क्रीन लगाते हैं लगा सकते हैं क्योंकि संस्क्रीन के कुछ अपने फायदे होते हैं और क्यों ना हम इस समय अपने तन को सन बात तो दिलाए हैं लेकिन अपने आत्मा को अपने मन को भी हम सशक्त कर सकते हैं उसे भी कोई खुराक दे सकते हैं क्योंकि देखिए हमने कहाना कि दो नो जरूरी है मन डिप्रेस होगा तो ये जोड़ों का दर्द और ये ज़्यादा अनुभव होगा और अगर वाइटेमिन डी की कमी होगी तो उसका भी असर आपके मन पर पड़ेगा और तन पर तो पड़ेगा ही तो दोनों करते हैं तो जब हम सन बात ले रहे होते हैं तो उस समय क्या करें उस समय हम मेडिटेट करते हैं राज योग मेडिटेशन जो हम्यारी आत्मा को सशक्त बनाता है हम सूर्य के सामने हैं हम क्यों न ग्यान सूर्य को याद करें पर मात्मा जो ग्यान के सागर हैं उनकी याद में आत्मा को सशक्त बनाते हैं दोस्तों इस गीत की ये पंक्तियां मुझे बहुत प्रेरीत करती है इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना हम चले नेक रस्ते पर हमसे भूल कर भी कोई भूल होना सच मुझ अपने मन के विश्वास को बनाई रखने की शक्ति नेक रस्ते पर चलने की शक्ति, भूल से भी कोई भूल ना हो जाए उसकी शक्ति देखा जाए तो ये शक्तियां हमें सर्व शक्तिवान परमात्मा से ही प्राप्त हो सकती है और वैसे भी आज नवरात्री का नौवा दिन, शक्ती स्वरूपा, जिने हम शीव शक्ती भी कहते हैं, अर्थात परमात्मा से प्राप्त करने वाली शक्ती, तो क्यों न हम भी अपने आपको परमात्मा के साथ जोड़ कर वो शक्तियां अपने अंदर धारन करें, यही नवरात्री के आखेरी नवे दिन, सिध्धी दात्री की उपासना की जाते हैं, मानव जीवन पुर्शार्थी जीवन हैं, परन्तु आखेर हमें सिध्धी प्राप्त करनी हैं, हमारा जीवन इस कलियूगी दुनिया में रहते हुवे भी, विकारों से अलीप्त रहे, दिव्य गुणों से संपन्न रहे, और सर्व अध्यात्मिक शक्तियों से संपन्न रहे, तो हर कर्म में, हर संकल्प में, हर शब्द में हम सफलता प्राप्त कर सकते हैं, ऐसी सिद्धी दात्री, शक्ती स्वरूपा देवियों का, हर कोई ने उपासना की ऐसा बताया जाता है, हमें भी इन अध्यात्मिक शक्तियों को जीवन में धारण करना है, जिन शक्तियों से हम जीवन की नया को पार कर सकते हैं, वो अनीमा, लगीमा, गरीमा, महीमा, प्राप्ति, प्राकाम्य, इशित्व, वशित्व, इस प्रकार की सिद्धी तो हठ दमन की तपस्या से प्राप्त करते हैं, परन्तु हमें अध्यात्मिक शक्तियों से इस संसार सागर से जीवन को पार करने की सिद्धी प्राप्त करने हैं, कहते हैं स्वर्ग के सपने छोड़ दो, नर्क का डर छोड़ दो, बस आपकी वजह से किसी का दिल ना दुखे, बाकी सब इश्वर पर छोड़ दो, सच मुझ, यदि हम किसी को सुख नहीं दे पा रहे हैं, तो कम से कम दुख तो ना दे, दोस्तों, दुख केवल शब्दों से या कर्मों से ही देना नहीं होता, आध्यात्म हमें और इसकी गहरी परिभाशा समझाता है, कि किसी के बारे में बुरा सोचना भी दुख देने के बराबर है, और सच कहूं तो आध्यात्मिक ज्ञान की इसी गहराई की और लेकर जाती है ये ब्रहमा कुमारिया, तो आईए आज की पीस निउस हाइलाइट्स हमें किस गहराई की और ले जा रहा है, देखते हैं। आधिकारियों ने अगनिसुरक्षा संबंधित जानकारियों से सभी को अवगत कराया। इस अफसर पर सेवा केंद्र प्रभारी बी के शान्ता बेहन ने सभी अधिकारियों से कहा कि आग बुझाने की सेवा आपकी है। लेकिन परम्पिता परमात्मा शिव ने हमें मानव मन में लग रही विकारों रूपी आग को बुझाने की सेवा दी है। जाते जाते एक सुन्दर सी टिप्स तन और मन को स्वस्थ रखने की आपके सामने कहना चाहूंगी। कहते हैं आत्मा को निरंतर साफ करते चले। दुन्या को निरंतर माफ करते चले। और परमात्मा को निरंतर याद करते चले। तो जीवन सुखी और स्वस्थ बन जाएगा। इसकी ज्यादा डिटेल्स में नहीं जाओंगे दोस्तों, आप खुद इस पर विचार कीजिएगा, कल पुनहां आपसे मुलाकात होगी, नमस्कार, आम शैन्ति शिव शिव बोले मन मोर को यलिया, पिया दिला राम जी सुना दो मुर लिया, पिया भुले नाथ जी सुना दो मुर लिया, शीर शीर बोने मने मौने को ये लिया शीव शीव बोने री बोने राज दिलों के खोले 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 प्राण पिया जी मोरी प्राण पिया जी मोरे ले गए जियरिया शीर शीर बोने मन मोरे को ये लिया रभू मिलन की अगन लिये मन में पिजिडा छोड तो उड़ जाक अगन में देस पराया माया जाल बिछाया है खेल जगत का अंतर पाया है आ जग गूल बुलईया न पाई रिक खरिया शीर शीर बोने मन मोरे को ये लिया शीर शीर बोने मन मोरे को ये लिया शीर शीर जाओ वीचितना पाई शीर शीर खरिया शीर ने पाई ग्यान योग करो धारण सेवा प्रभु प्यार का पाओ मेवा जीवन कमल सामान बनालो सत्य शिवं सुन्दर अपनालो इंद्र धनुष की बने चुनरिया शिव शिव बोले मन मोर को यलिया या दिला राम जी सुना दो मुरलिया या भूले नाथ जी सुना दो मुरलिया शिव शिव बोले मन मोर को यलिया and we are talking so much about remaining positive right how can we remain positive when we ingest suffering so the third principle of sattvic food of light food is plan based and the last principle is any guesses this is the hard one take a guess take a wild guess yes sorry water based excellent yes the last principle and the most important principle of sattvic food as per the bhagavad gita is water rich so there is a verse in the gita so these definitions are not coming from us we have not invented these definitions these are coming from our scriptures so in the bhagavad gita chapter 17 verse 8 9 and 10 krishna actually describes these three gunas and the characteristics of foods eaten in these three gunas so the first quality of sattvic food is water rich it's food which has a lot of water inside it it's a rasya so in in the gita it said ayu sattva pala rokya sukha preeti vivardhana food which gives us life food which increases our longevity food which gives us strength pala rokya and keeps us happy the first characteristic you know what it is rasya it is water rich so now you have to share some examples what are water rich foods yes fruits is the obvious one then what else yes cucumber what else we have so much cucumber in lunch also right green vegetables juices absolutely what do we do when we make our plates what do we do we fill them with water poor foods lot of grains lot of dals which are not bad we need those but we totally ignore the most sattvic food the water rich foods and that is one big reason we fall prey to so many diseases in today's modern age diabetes high blood pressure high cholesterol thyroid imbalances pcod so true sattvic food is not just no onion no garlic food yes that is one parameter of sattvic food but if it is no onion no garlic and it's heavily spiced it is very heavy how can it be sattvic so the true definition of sattvic food is when it is life-giving when it is wholesome puranta when it is plant-based and it is full of water siap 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 आपकी फर्माईश में हम आपको आदा वर्ज करते हैं। कहीं साहस है, किसी में प्रेम है, किसी में उत्सरग और त्याग की भावना है और किसी में हिम्मत, उमंग और उत्साह की बाते हैं। आप तक पहुचाते हैं, दिखाते हैं, बताते हैं और इस गीत के पीशी की कथा सुनाते हैं, कहानी सुनाते हैं, कि ये गीत कब बना, किन्हों ने गाया, कैसे इसका निर्मान हुआ, इसके रचैता कौन है। और इस तरह से ये गीत किस तरह से सबके जीवन में उपयोगी बनता है, अनेकों को जीवन जीने की प्रिर्णा देता है, अद्भुत इस गीत के सफर का नाम है आपकी फर्माईशते। तो मैं ब्रमाकमार सतेश आप सभी का इस आपकी फर्माईश के रुहानी सफर में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। तो साथियों, गीत और संगीत के इस स्वाहने सफर में मैं एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। चलते हैं प्रथम पड़ाव पर, बिके ओंकार जी, अमिकापूर 36 गड़ से, बहुत ही उंदा बड़े प्यारे से गीत की फर्माइश करते हैं, और गीत की प्यारे से बोल हैं, हम खुश नसेब कितने, प्रभुका मिला सहारा, हम हो गए उसी के, वो हो गया हमारा, वो हो गया हम उलते हैं । हम खुश नसीब कितने प्रभु का मिला सहारा हम हो गए उसी के हम हो गए उसी के वो हो गया हमारा हमारा हम खुश नसीब कितने प्रभु का मिला सहारा हम हो गए उसी के हम हो गए उसी के वो हो गया हमारा हमारा हम खुश नसीब कितने प्रभु का मिला सहारा हर रोज वो सवेरे आकर हमें जगाता मेरे लाड़ लो उठो के बड़े प्यार से उठाता हर रोज वो सवेरे आकर हमें जगाता मेरे लाड़ लो उठो के बड़े प्यार से उठाता क्या सोते जगते हर पल देखूं वही नजारा हम हो गए उसी के हम हो गए उसी के वो हो गया हमारा हमारा हम खुश नसीब कितने प्रभु का मिला सहारा सद ग्यान के लुटाएं हम पर वो ही रिमोती मेरी ही एक की क्या जग की जगाएं जोती सद ग्यान के लुटाएं हम पर वो ही रिमोती मेरी ही एक की क्या जग की जगाएं जोती हम हर कदम पे देता शिक्षाओं का इशारा हम हो गये उसी के हम हो गये उसी के वो हो गया हमारा हमारा हम खुश नसीब कितने प्रभु का मिला सहारा नजरों से तूने मेरी तस्वीर है सजाई जनमो जनम की सुन्दर तकदीर है बनाई नजरों से तूने मेरी तस्वीर है सजाई जनमो जनम की सुन्दर तकदीर है बनाई आंगन में मन के मेरे जननत को है उतारा हम हो गए उसी के हम हो गए उसी के वो हो गया हमारा हमारा हम खुश नसीब कितने प्रभु का मिला सहारा हम खुश नसीब कितने प्रभु का मिला सहारा तो प्यारी साथियों सुना अपने क्या गजब का गीत है हम हो गए उसी के वो हो गया हमारा क्या सोते जगते चलते फिरते हमें कैसा एसास होता है वो जगाता कौन है वो हमको चलाता कौन है कदम कदम पर मदद कौन करता है किसने हमको अपना प्यार देकर के अपना सर्वस हो देकर अपने प्रेम का सुपात्र बनाया है कितना दिव्वे जीवन बन गया है सब कुछ इस गीत में है ऐसा मोटिवेशनल सौंग है कि जो एकदम खुशी से उमंग से उसास से सवेरे से ही भर देता है और सारे दिन की उड़जा से हम सब भर जाते अद्भुद गीत है इस गीत को स्वर दिया है पार्शुगायक सुरेश वाड़कर जीने और इसको संगीत बद किया है हम सब के प्री संगीतकार शाम सदरांगनी जीने और उनका सहयोग दिया है बीके गिरीश वाधवानी जीने बड़ा अद्भुद गीत बन गया है प्यारी साथियों कभी भी आप मायूस ना हों कभी भी जिंदगी में हारे नहीं और कभी भी आपके चेहरे पर उदासी ना आए जब भी आपको ऐसा कुछ अनवो होने लगे ऐसे गीत को बजाईए और तरो ताजा हो जाईए शक्ति से भर जाएंगे आप आपका मनो बल उचा हो जाएगा क्योंकि आपका साथि कौन है किसने आपको खुशनसीब बनाया है उसने जिसमें सबको भागी दिया है भागे विधाता भगवान ने उसके प्यार में खो जाईए तो प्यारे साथियों चलते हैं इस सफर में अगले पड़ाव पर बीके रागिनी जी हुबली करनाटक से बहुत ही सुन्दर बड़े प्यारे से गीत की फरमाइस करते हैं और गीत के बड़े प्यारे से बोल हैं सदगुन आउगुन के कारण कोई हीरा है कोई पत्थर है धर्ती पर स्वर्ग बसा देना आयमानो तुझ पर निर्भर है बहुत ही प्यारा सा गीत है सुनिये और इसके अर्थ रूप में टिक जैए सदगुन अवगुन के कारण कोई हीरा है कोई पत्थर है सदगुन अवगुन के कारण कोई हीरा है कोई पत्थर है धर्ती पर स्वर्ग बसा लेना ओ मानव तुझ पर निर्भर है सदगुन अवगुन के कारण कोई हीरा है कोई पत्थर है सदगुन अवगुन के कारण कोई हीरा है कोई पत्थर है तू दीप से दीप जलाता चल तू सब को गले लगाता चल तू प्रेम एकता शांती सत्य सहयोग के रत्न लुटाता चल गुन ही गुन भरे पड़े तुझ में अंतर तेरा रत्ना कर है सदगुन अवगुन के कारण कोई हीरा है कोई पत्थर है सदगुन अवगुन के कारण कोई हीरा है कोई पत्थर है नदीन अपना जल पीती है पेड़न अपना फल खाते पर उपकार के लिए ही हम ये अनमू जनम पाते जो पर दुख को अपना माने वो मानओ देव से बढ़ कर है सदगुन अवगुन के कारण कोई हीरा है कोई पत्थर है सदगुन अवगुन के कारण कोई हीरा है कोई पत्थर है सदगुन अवगुन के कारण कोई हीरा है कोई पत्थर है सदगुन अवगुन के कारण कोई हीरा है कोई पत्थर है कोई हीरा है कोई पत्थर है सदगुन अवगुन के कारण कोई हीरा है कोई पत्थर है निस संदे आज दुनिया में जिसको हम दैवी संपदा कहते हैं और जिसको हम आशुरी संपदा कहते हैं देवगुनों से मानवी गुनों से महान गुनों से कोई देवता बन जाता है कोई महात्मा बन जाता है और इनकी गुड़ों की कमी की कारण कोई असूर कहलता है, कोई राक्षिस बन जाते हैं, लेकिन जीवन वही जीवन है जिस जीवन में बूली हो, जिस जीवन में सार्थकता हो, जिस जीवन में परोगकार हो, जिस जीवन में औरों की भलाई करने का सुपसंकल्प हो, तो प्य इस गीत के संगीत कार हैं लली सोडा जी इस गीत के रचना कार हैं उदय खन्दा जी और इस गीत को गाया है हम सब के प्रिये गायक रवेंद्र साथे जी ने बड़ा अद्बुद गीत बन गया है ऐसे से गीत को सुनिये और मोलता इन सब गीतों के पीछे जो प्रेरक रहे हैं वो हम सब के प्रिये भ्राता रमेश शाह जी रमेश शाह और उशा बहन के निर्दिशन में उदे खन्ना जी ने बहुत अच्छे अच्छे उम्दा उम्दा गीत को लिखे हैं और तमाम इस्वरी विश्विद्याले के जो ड्रामा वने हैं जो नाटक बने हैं जो ऐसी तमाम चीजों के रचनाकार और प्रेरक हमारे रमेश भाई रहे हैं उन्होंने उदे खन्ना जी से लिखवाया गीत और लली सोडा जी ने क्या संगीत बद्ध किया है अधभूद गीत बन गया है ऐसे से गीत सुनते रहे हैं और अपने जीवन को उमंग उसा से मूल्लियों से संपन करते रहे तो प्यारी साथियों चलते हैं अगले पड़ाव पर आप ये रूहानी गीतों का सफर तै कर रहे हैं मेरे साथ यानि ब्रह्मा कमार सतेश जी के साथ बीके वनशिका जी पानी पत हर्याना से बड़े सुन्दर और प्यारे से गीत की फरमाईस करती है और गीत के बड़े प्यारे से बोल है एक बाबा मिले मधुबन में शुबाबा मिले उनके तन में और दोनों बाबा मिले एक आंगन में और वो आंगन है मधुबन में बड़ा प्यारा सागीत है, सुनिये, कितनी नजाकत है, कितनी नफासत है, बड़ा सुन्दर सागीत बन गया है, जो बाबा को याद करता हुआ, ब्रम्भा बाबा और शिव बाबा, दोनों ने कैसे कारी किया है, अद्भुत है गीत, सुनिये, फिर मैं इसके बारे में बताता शिव बाबा मिले उनके तन में एक बाबा मिले मधु बन में शिव बाबा मिले उनके तन में एक बाबा मिले मधु बन में शिव बाबा मिले उनके तन में एक बाबा मिले मधबन में दोन बाबा मिले एक आंगन में वो आंगन है मधबन में चिक बाबा मिले मधुपन में शिव बाबा मिले उनके तन में पहुचे हम मधुबन तो देखा अनोखा चमन जिसमें खुशबू रुहानी थी प्यारी देखा माली अपने बुर्शन में एक बाबा मिले मधुपन में शिव बाबा मिले उनके तन में एक बाबा मिले मधुपन में शिव बाबा मिले उनके तन में उनको देखके फिर याद आई पुरानी हमें कल्प पहले वाले है ये बाबा ये तो मीते हैं हर संगम में एक बाबा मिले मजू बन में शिव बाबा मिले उनके तन में एक बाबा मिले मजू बन में शिव बाबा मिले उनके तन में कुकी घृष्टी पड़ी हमने शक्ती पाई जो रहानी है तन में शिव बाबा मिले में उनकी घृष्टी पड़ी हमने शक्ती पाई जो रहानी पाया जन्मों का खोरा तहारा नूर पाया था खुन ने नन में शिव बाबा मिले मजू बन में शिव बाबा मिले उनके तन में एक बाबा मिले मजू बन में शिव बाबा मिले उनके तन में एक बाबा मिले मजू बन में शिव बाबा मिले उनके तन में दोनों बाबा मिले एक आंगन में वो आंगन है मधुबन में ओ एक बाबा मिले मधुबन में शिव बाबा मिले उनके थन में तो प्यारी साथियों सुना अपने एक बाबा मिले मधुबन में बड़ा अधभुद गीत है मैं जब प्रारंभिक दिनों में माउंचावों में आया तो तब से गीत सुन रहा हूँ और इस गीत ने एक दम बाबा की प्रेम में समा लेता था अधभुद गीत है इस गीत में बड़ा अच्छा सुन्यूजन है कि एक बाबा मिले मधुबन में और शुबाबा मिले उनके तन में और दोनों बाबा मिले एक आंगन में वो आंगन है मधुबन बड़ा अधभुद गीत बन गया इस गीत के रचनाकार है ब्रह्मा कुमार मोहन जी तो प्यारी साथियों इस गीत को गाया है पार्शुगाई का श्यामा चितार जी ने इस गीत के रचनाकार है हम सब की प्रिभाई मधुबन निवासी है ब्रह्मा कुमार मोहन जी और इस गीत को संगीत बध किया है दीपक कपार्या जी ने और पूरे योजना को इसको साका रूप दिया है हम सब की प्रिये दीरी योगनी दीदी जी ने जो विले पारला सेवा केंदरों की सबजोन की इंचार्ज है और उन्होंने अपने निर्देशन में अपने नेत्रितों में और अपने देख रेख में तमाम गीतों की रचना कराई है चुकि उनका बहुत धेश सारे संगीत कारों से गायकों से बड़ा नजदिक संबन रहा है तो उनको ले करके, उनको साथ में ले करके, उनको प्रेरित करके अद्भूद अद्भूद गेतों की रचना कराई है हम सब भिर्दय से उनको धनिवाद देते हैं, बड़ा अद्भूद गीत है तो प्यारे साथियों गेत और संगीत के अन्तिम पड़ाव पर बीके संजय जी, भोपाल, मध्य परदेश से बहात ही सुन्दर बड़े प्यारे से गीत की फरमाईश करते हैं और गीत के बोल हैं दिल की यही लगन है, मन का यही कथन है, प्रभु याद में समाये रहें यूँ आपकी तरह वो ब्रह्मा बाबा बन जाये हम, आपकी तरह बड़ा प्यारा सा गीत है, अद्भूद गीत है, इस गीत को सुनिये, फिर इसकी कहानी बताते हैं दिल की यही लगन है, मन का यही कथन है प्रभु याद में खोए रहे हम आपकी तरह ओ ब्रह्मा बाबा बन जाये हम, आपकी तरह दिल की यही लगन है, मन का यही कथन है दिल की यही लगन है, मन का यही कथन है मन का यही लगन है देह में रहे मगर हम, आपकी तरह कर्म करते आप जैसा कर्म तीत हो अब विदे ही हो जाए हम आपकी तरह दिल की यही लगन है, मन का यही कथन है आने और जाने का खत्म खेल हो आप संग सदा रहे कुछ ऐसा मेल हो आप संग सदा रहे कुछ ऐसा मेल हो शिवसने हसिंधों में समाए आपकी तरह दिल की यही लगन है, मन का यही कथन है प्रभु याद में खोए रहे हम आपकी तरह हो ब्रम्ह बाबा बन जाए हम आपकी तरह हाँ दिल की यही लगन है, मन का यही कथन है हाँ दिल की यही लगन है, मन का यही कथन है तो प्यारे साथियों सुना आपने बहुत ही उंदा बहुत ही प्यारा सा गीत दिल की यही लगन है मन का यही कतन है प्रभु याद में खोए रहे हम आप की तरह ओ ब्रह्मा बाबा बन जाए हम आप की तरह बड़ा प्यार सा गीत है इस गेत को गाया है पामिला जैन जी ने और इस गेत को संगीत दिया है हम सब के प्रिय संगीत कार ललिस थोडा जी ने प्यारी साथियों इस गेत को सुनकर एक भाव प्राय है भ्रांती जो लोगों को होती है कि इनके संस्थापक यानि ब्रह्मा कुमारी शुरेव श्विद्याले के संस्थापक जो हैं या कहिए कि जो लोग ये समझते हैं कि इनके भगवान वो दादा लेख राज हैं वो नहीं इसमें स्पष्ट होता है कि किस तरह से ब्रह्मा बाबा आप प्रभु की याद में समाय रहते थे आपने कैसे अपने जीवन को इतनी दिविताओं से भरपूर किया हम आपको फॉलो करें, हम आपके आदर्श पर चलते रहें आपको आदर्श बना करके आपको अनुकरन करते रहें और अपने जीवन को धन्य वैसे बनाएं जैसे आपने बनाया इस रहस्य को बताता हुआ ये गीत ब्रह्मा बाबा के इस स्मृति दिवस पर प्राया इसे इसे गीत बजा करते हैं जिसमें हम संकल्प लेते हैं कि हमारे दिल की यही लगन है मन का भी यही कतन है कि बाबा किस तरह से आप प्रभू की याद में खोए रहते थे हम भी आपके नक्षे कदम पर चलकर आपके पदचिन्हों पर चलकर हम भी आपकी तरह बन जाएं कितना सुन्दर सा कितना प्यारा सा संकल्प है निश्चे ही हम सब मिल करके ब्रह्मा बाबा को फॉलू करके परमात्मा की करीब पहुंच सकते हैं उनके निकट पहुंच सकते हैं उनका प्यार प्राप्त कर सकते हैं तो प्यारे साथियों गीत और संगीत का इतना सुहाना सफर मन तो नहीं करता है कि आपसे विदा लें लेकिन समय समाथ हो गया है फिर मिलेंगे आपसे अगले एपिसोड में तब तक इजाज़त दीजिए और अपने मन पसंदीदा गीतों को स्क्रीन पर दिये गए वाटस अप नंबर पर हम तक जरूर पहुँचाएंगे हम आपके मन पसंदीदा गीतों को आपके चुनिंदा गीतों को आप तक जरूर पहुँचाएंगे आपको दिखाएंगे आपको बताएंगे और इस गित की पीछे की पूरी कहानी भी सुनाएंगे तो सुनते रहिए, देखते रहिए, मुस्कुराते रहिए अपना मन पसंदी दाशो आपकी फर्माईश भरती दे शिवशक्त याँ आ गई भर घर में होती है जिनकी पूजा चैतन में वो देवियां आ गई शिवशक्त याँ आ गई भरती दे शिवशक्त याँ आ गई ओम शांती राम नवमी का त्योहार नवरात्रों के बाद बड़ी धूम धाम से मनाया जाता है शायद ही भारत वर्ष में कोई ऐसा प्रांथ होगा जहार राम नवमी का त्योहार ना मनाया जाता हो और राम का कोई मंदिर ना हो भारत का हर एक इनसान राम कथा को अवश्य सुनता है राम कथा के बारे में लोगों की बहुत सी माननेताएं है अगर हम इसमें गहराई से थोड़ा सा विचार करें तो ये मालूम चलता है कि दो प्रकार के लोग हैं दो प्रकार की धारनाएं हैं लोगों की एक है लिटरल और दूसरा है सिंबॉलिक अर्थात अध्यात्मिक रहसे। यदि हम इस बात को लिटरली लें तो मन के अंदर एक बात आती है कि जैसे राम का वन में जाना और वन में जाने के बाद वहां सीता जी का चोरी हो जाना और उसके पस्चात राम का लंका पर विजय प्राप्त करना फिर अयोध्या लोटना और लोटने के बाद फिर सिर्श सीता जी को त्याग देना तो ये सब स्टोरी को सुनकर के मन में कई प्रकार के प्रश्न पैदा होते हैं और मन में शिरी राम और शिरी सीता जी के प्रति रहम का भाव आता है रहम का भाव आने का मत अर्था जो सब के काम सवारने वाले हैं, जो सब की बिगडी को बनाने वाले हैं, बला उनकी बिगडी को बनाने के लिए उनको दर-दर भटकने की क्या जरूरत है? ये एक विचारनिय प्रश्न हो जाता है. अगर हम राम की लाइफ के बारे में जरा सोचें, तो कितनी प्रकार के डिजास्टर्स उनके जीवन में आए? एक के बाद एक चैलेंज का आना, ये कोई कम बात नहीं थी. लेकिन फिर भी कितनी अच्छी तरह से उन्होंने सारे डिजास्टर्स को, सारे चैलेंजिस को पार कि और उनकी ये विशेष्टा थी बहुत बड़ी कि कोई भी सिचुएशन के अंदर, चैए वो कैसी भी परिस्थिती थी, उन्होंने अपनी पॉजिटिविटी को नहीं छोड़ा. और हर एक परिस्थिती के अंदर, कोई न कोई अवसर को ही धून कर निकाला. तो ये सब राम की बातें हमें इस बात को ध्यान में दिलाती हैं कि इनसान को अपने जीवन के अंदर, इनर मैनेश्मेंट स्किल्स को सीखने के जरूरत हैं. आज हम छोटी-छोटी बातों में परिशान हो जाते हैं, गुसा क्रियेट कर लेते हैं, किसी के प्रती नफरत का भाव रख लेते हैं, ऐसा करने से हम दूसरे का नुकसान तो कर ही रहे होते हैं, लेकिन कहीं उससे अधिक हम अपना नुकसान कर रहे होते हैं. तो हमें ये सोचने की जरूरत है कि जब हमारी अपनी एनर्जी डिपलीट हो जाएगी, तो हम दूसरों को सुख और शान्ती या दूसरों के साथ जो harmonious relationships हम बनाना चाहते हैं, वो किस तरह से बना सकेंगे? शिरी राम के जीवन से हमें ये सीखने को मिलता है कि जब बाली का उन्होंने वद किया तो उसका जो राज्य था उन्होंने उसके भाई को ही दे दिया, इसी प्रकार से जब उन्होंने लंका पर विजय प्राप्त की थी, तो उसका जो राज्य था उन्होंने अपने पास नही तो ये बात हमें ये याद दिलाती है कि श्री राम का जीवन जो था वो मरियादा पौन था और यदि हम आगे बढ़ें तो हमें ये देखने को मिलता है कि श्री राम के जीवन में management skills तो थे ही लेकिन साथ-साथ leadership qualities भी थे जैसे जब समुद्र को पार करना था और सब लोग शांत खड़े थे तो ऐसे समय में जामवन ने हनुमान जी को उसके potential के बारे में ज्यान कराया और उनको ये बताया कि तुम्हारे अंदर में बहुत ताकत है और तुम जो चाहो वो कर सकते हो और जैसे ही हनुमान जी को उनके potential का पता लगा अपनी ताकत का realization हुआ तो ताकत का realization होते ही वो एक चटान की भाती खड़े हो गए और चटान की भाती खड़े होते ही वो लंका की और चल दिये इसी प्रकार जो लीडर होता है वो अपनी विरोधी जो सेना होती है उसके बारे में भी पूरा ज्यान रखता है कि उसकी क्या-क्या ताकत है क्या-क्या उसके अंदर जो है कमजोरिया है और साथ-साथ क्या-क्या आने वाले threats हैं और उसके अंदर उसको क्या अवसर दिखाई पड़ते हैं तो SWOT Analysis वो बहुत अच्छी तरह से जानता है जिस प्रकार से हनुमान जी जो की राम के बहुत अच्छे सेवक थे उन्होंने किया जब वो लंका पहुँचे तो लंका पहुँचने के बाद उन्होंने पूरी लंका के अंदर घूम करके देखा और साथ-साथ राम की सेना में कितना दम है उसको जानने के लिए उन्होंने वहां के व्रक्ष वगरा उकार दिये और साथ-साथ जब वो शिरी सीता जिसे भी मिल करके आए और उसके बाद उन्होंने अपने आपको बंदी बना दिया तो इस प्रकार से उन्होंने हर अवसर का पूरा फाइदा उठाया इसी प्रकार से जो एक लीडर होता है वो अपनी सेना को बहुत एप्रिशेट करता है उसकी बहुत प्रशंसा करता है और प्रशंसा करके वो उनको अपना बना करके रखता है जबकि देखने में आया कि रावन के जीवन में ये बाते देखने को नहीं मिली मंदोद्री और विभीशन ने रावन को खूप समझाया लेकिन फिर भी वो किसी बात को मानने के लिए तयार नहीं हुए और अल्टिमेटली अपने लिए युद्ध की तयारियां कर डाली इसके विपरीद जो राम की सेना थी राम की सेना ने बहुत ही अच्छे से अपने सारे साथियों को साथ लेकर उन्होंने कारे किया राम ने जब अपने साथियों को साथ ले करके काम किया तो काम करने से इतना बड़ा फाइदा हुआ कि वो अपनी सेना को साथ लेने से जो जिस कारे में वो सफल होना चाहते थे वो उस कारे के अंदर सफल हो गए तो इसलिए एक लीडर का इगो लेस होना निरहेंकारी होना बहुत जरूरी होता है और जब लीडर निरहेंकारी होता है तो जो भी समस्याएं सामने आती हैं उनका वे बहुत अच्छी रीती से सामना कर पाता है इसलिए एक बहुत बड़ी शिफ्ट लाने की जरूरत है हमें अपने जीवन में जो हमेशेरी राम के जीवन से सीखने को मिलता है कि हम बॉडी कॉंशिसनेस से दे भान से हम लोग सोल कॉंशिसनेस अर्थात आत्म अभिमाने स्थिती की और मुडे उसकी तरफ हम लोग जाएं यह शिफ्ट हमारे जीवन में तभी आ सकती है जब हम राज्यों की प्रेक्टिस करते हैं और इस राज्यों की प्रेक्टिस से ही शिरी राम ने अपने जीवन को मर्यादित बनाया हम लोग ये जानते हैं कि ये कहा जाता है कि एक राम जो है वो कई अर्थ में प्रयोग होता है कहते भी हैं एक राम दशरत का बेटा, एक राम जन जन में लेटा, एक राम का सकल पसारा, वही राम है सबसे न्यारा तो ये जो राम शब्द है तीन अर्थ में प्रयोग हुआ है तो एक राम स्वैम निराकार जोती बिंदू परमात्मा के लिए इस्तेमाल हुआ है तो जब उस निराकार परमात्मा को हम याद करते हैं तो हमारे जीवन के अंदर शक्ति आने शुरू हो जाती है हमारा जीवन मरियादित बन जाता है और इसी राजियों की प्रैक्टिस करने से शुरी राम ने अपने जीवन को मरियादित बनाया तो आज के शुब देवस पर हम सभी ये संकल्प लेते हैं कि हम भी अपने जीवन को मरियादित बनाएं ऐसी राम नौमी की आप सभी को हार देख शुब काम नहीं आईए अभी सभी थोड़ी देर के लिए साइलेंस में बैठते हैं और श्री राम के जीवन को अपने सामने लाते हैं श्री राम का जीवन मरियादा युक्त था उनमें लीडर्शिप क्वालिटीस थी हमें भी अपने जीवन को मरियादित बनाना है और ऐसी विशेश्टाओं को अपने जीवन में लाना है ताकि हमारा जीवन भी औरों के लिए प्रेणा का स्रोत बन सके ओम श्राइब। ओम श्राइब। कर दो लगता है सदा हर पल बाबा तु है अपने पास लगता है सदा हर पल बाबा तु है अपने पास जब जब सोचो तेरे बारे में गुणों की सुगंध में काए तेरे प्यार की किर्णे लेदाई स्वर्मिं प्रकाश चंचमाई लगता है सदा हर पल बाबा तु है अपने पास लगता है सदा लगता है अपने लगता है अपने लगता है तेरी दिव्यशक्ति से हुआ है मेरा सफल जीवन तेरी दिव्यशक्ति से हुआ है मेरा सफल जीवन अतिंद्रिय सुख से भर गया है मन का सरोबर ये मन भी खुशी से मुस्कुराई लगता है सदा हर पल बाबा तु है अपने पास बाबा तु है अपने पास कर दो कर दो जाए अपने वेड़ा तु है अपने पास आपने अपने पास तेरी अम्रित्वाणी सुनाएं कोयल्सा मधुर्गी संसं तेरी वाणी मस्तक जुकाएं हर प्राणी देव लोक पुष्प बरसाएं लगता है सदा हर पल बाबा तु है अपने पास लगता है सदा हर पल बाबा तु है अपने पास लगता है सदा कर दो कर दो संगम युग में प्यारे बाबा संगम युग में प्यारे बाबा हमें आप से बेहद प्यार मिला मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला संगम युग में प्यारे बाबा हमें आप से बेहद प्यार मिला मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला हमें आप मिली अब क्या चाहिए हमें आप से सब संसार मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला मन में था ना चित में था भगवान हमें मिल जाएंगे वित्वान बड़े बुधी मान बड़े सब ढूनते ही रहे जाएंगे हम भूले भाले बच्चों को हम भूले भाले बच्चों को शिव बोले ना आप करतार मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला हमें आप से बेहद आप से बेहद आप से सुथ लुज लादप ओ प्यूले वर झाप उपहार मिला स्वर्डिते सुपका उपहार मिला स्वर्डिते सुपका हम जीने का आधार मिला आनंद किसी मा कहार दे आनंद किसी मा कहार दे खुशियों से भरा संसार मिला इस तुन प्यार के थी प्यासे हम प्यार का सिंध अपार मिला हम आपसे बेहद प्यार मिला संगम युग में प्यार बाबा हम आपसे बेहद प्यार मिला हम आप मिले अब क्या चाहे हम आप मिले अब क्या चाहे हम आपसे तब संसार मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला संदम युग में प्यार बाबा हमें आप से बेहद प्यार मिला मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला कि अधियर नवरात्री का आखरी दिन याने नौम उस दिन राम नौमी इस रूप में मनाई जाती है स्री राम का जन्मों सव इस रूप में हम आज के दिन को सेलिब्रेट करते हैं तो आप सभी दर्शक मित्रों को हमारी तरफ से राम नौमी की धेर सारी शुपकामनाएं हैं राम नौमी के पीछे आध्यात्मिक रहस्य क्या है चलिए आज देखते हैं इस एपिसोड में ट्र पीई दर्शक को राम नौमी की बहुत-बहुत मुबारकों मुबारकों तरह wheels को कोरे देश में अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग पर रूप में इसको मणाया जाता है मेरा सबसेसे पहला सवाल आपके लिए ये है कि नॉमले शांस्त्रों के अंदर भीता उग में बता और राम जी उनके बाद तो आप इसको थोड़ा क्लारिफाय करेंगे कि कौन से बेस पर या कैसे कैसे है यह क्या इसके पीछे लॉजिक है ज्यान के सागर परमात्मा शीव बाबा ने हमको जो ज्यान दिया और उन्होंने बताया कि सी कृष्ण जो है वो सोला कला संपूर्ण ह और श्री राम यह देवता यह आए चाहुदा कल्ह संपूर्ण है तो एक सवाल आता है कि सोला वाला पहले आ या चाहुदा वाला और दूसरी बात आप देखो अगर चतुर यूग की जो कंसेप्ट है की सत्यूग, त्र मापर्यक कल्यूग तो उसमें सत्यूग पहले आता ह सथ्यूग की डिग्री त्रेता से जादा होनी चाहिए इसका मतलब स्रीकृष्ण को द्वापर में आने के बजाए सथ्यूग में आना चाहिए यह सपश्टिकरन है इसके लिए हम यह कहते है कि श्रीकृष्ण जो संपूर्णा उतार है और श्री राम इनको मर्यादा पुरुष्वत्तम कहा गया है और भारत में अगर आप देखो तो सबसे ज्यादा प्रभाव इन दो देवताओं का है श्रीकृष्ण और श्री राम और दोनों की स्टाइल अलग हलग है मैं जब चिंतन कर रहा था तो हम भी लीडर्शिप एटिटूड में इसके बारे में बताते हैं तो हम दोनों की जीवन चरित्रों को अगर स्टडी करें तो श्री राम जो है वो युद्ध जो दोनों हुए एक तरफ महाबारत का युद्ध हुआ और एक तरफ रामायन में उन्होंने जिस सेना का नित्रतों किया वो थी मेजारिटी बंदरों की सेना और वो फ्रांट साइड में रहे है तो बंदर स्किल्फुल नहीं थे है रा तो उनको गाइड करते थे कि जो उन इनके द्वारा आप इतने महाबली महाप्रतापि है जिन ने तीनों को जीताता उसको हराना है पर आपकी सेना में बंधर है तो इनको लीड फ्रेंट से किया ये एक तरफ राम के तरफ है दूसरे तरफ आप स्रीकृष्ण का जो चरीतर देखो तो उनके पास किल्ड है सभी माना अर्जुन सबसे स्रेष्ट धनूरदर भीम सबसे शक्तिशाली ऐ लेकिन मैं तुमको गईड करूंगा तुम्हारा सार्थी बनकर तो एक तरफ स्किल्फुल थे और एक तरफ अन्सकिल्द है और यहां पर स्रीकृष्ण साक्षी हो के देख रहे हैं और उनको गईड कर रहे हैं मारग प्रदरश्ण कर रहें तो यह दो स्टाइल हो सकते हैं लीडर्शिप के वाँ तो हमको यह देखना है इससे मैं इस तरह से इसको मैसेज लेता हूं कि आपके टीम में कौन से लोग है जीवन में कैसे जीता जाता है अगर आपके बस पढ़े लिके स्किल्ड लोग है कौशल्य वाले है तो आपको उनको आगे रखना है आपको आप गाइड करते रहो कि किसका स्ट्रेंद क्या है वीकिनेश क्या इसको कैसे खतम किया जा सकता है और जीवन के परिस्तिति में वीजे प्राप्त किया जासा है यह दो प्रमुक परस्टनालिटी और इनका हमारे उपर प्रहुत प्रभाव है हमारे जीवन में खास करके क्युं हुआ पुरा रामायन तो आप देखो श्रीराम के जनम को आप देखो जनम तो 그래도 छटाला तक उसको वनवास में जाना पड़ा उसके पते को वह और भाई को व히 वनवास में पड़ाओ ये वनवास में गया इसले से पीता जि lapse कि हो गें तारी जब यह जंगल में गए जब यह राज कुमार राजा उने पर जंगल जीवन जीना पड़ा और उनकी पत्नी को कोई उठा के ले के गया आप सूचो फिर उसके बाद उसको पूरा यातरा करनी है और उसके पास साहिन नहीं है और उसको पता नहीं कहा गया है उसको डूड़ना है डूंदे डूंदे पता चला कि रावन ने उसको उठा के लेके गए है अभी उसको छुडाने के लिए कैसे चुडाने का रास्ता नहीं है समुंदर है बीच में और साथ ही है बंदरों किसे नहां तो बंदरों को साथ में लेके समुंदर को क्रॉस करना और महा बली रावन क को हराना है ना और अपनी पत्नी को छोड़ाना यहां तक तो ठीक ता उसके बाद वो पत्नी के ऊपर डाउट लिया गया है ना लोगों ने उसको भी छोड़ना उसको जंकल में छोड़ना और फिर राजाई करना मरियादा मना कितना दुख है इनके जीवन में लेकिन बेटा, एक आदर्ष पती, एक आदर्ष राजा, एक आदर्ष भाई हमारे लिए मरियादा पुरुषत्तम का रोल मॉडल छी राम है लेकिन आपको नहीं लगता है कि यह बहुत ही हाई मार्क है आज के टाइम पे इसको फॉलो करना इसको डिफिकल लेकिन ऐसा कहते हैं कि यह विश्णुजी का सात्वा उतार है राम जी मतलब यह भगवान का उतार है तो यह केवल भगवान ही कर सकते हैं यह बाके कोई नहीं कर सकता है इंसान के लिए यह पॉसिबल नहीं है कि आप हर परस्तिती में इतने मर्यादा पुरुषत्तम रहें या वाल्यूस पर इतन और जब हम इस स्टेंडर को मेंटेन रखते हैं तब हमारे सभी शक्तिया जागरूत होती है अगर आपका पहले से ही लक्षा हलका है वह ऐसे अंग्रेजी में कहावत है ना वेन यू एम फॉर दो मून्स यू लैंड सम्वेर इन दे स्टार्स नहीं आपका पहले से ही तो उससे भी एक inferior complex पैदा होता है बहुत लोगों के अंदर मतलब बहुत ज़्यादा गिल्ट फील होता है कि मैं नहीं कर पा रहा हूं तो वो emotions तो भी और भी खराब है ना इससे अचा कि आपके जिते capacity पहले उसको पेचानो उस इसाब से करो क्योंकि आपके सामने example भले ही दस लोगों के होंगे हो सकता है आपकी उत्ति अबिलिटी नहीं है या उतने आप नहीं कर पाते हैं तो फिर ऐसे लोगों के लिए बहुत difficult हो जाता है जब आप बार बार उनको यह बताते हैं कि आप up to the mark जाईए करके exactly I accept this from psychology point of view और यहां पर ब्रह्मा कुमारी जराजयोक मेडिटेशन काम में आता है लोग भक्ति मार में कहते हैं कि आप भगवान का नाम लो आपका काम हो जाएगा आप कल्पना करो भगवान स्वयम आपके साथ है सर्वशक्तिवान और वो यही समय है जब हमको पता है कि मा माया बहुत शक्तिशाली है माया का भी पार्ट बहुत बड़ा है लेकिन अगर हम परमात्मा को अपने साथ में रखे और उसकी याद में रहे तो मुझे ऐसे लगता है जैसे हमको परमात्मा शीव बाबा ने बताए खास करके जो घर ग्रास्त में रहते हैं जिनको अपना घर चलाना है बच्चों को संबालना है बिजने संबालना है परमात्मा शीव बाबा ने उनको 20% डिसकाउंट पहले से दे लिया तो पुर्शारत उनको 80% का करना है और चैलेंज आते हैं और मेरे खाल से आना चाहिए जब चैलेंज आते तब हमको हमारे शक्तिका एसास होत और हमत रखना है जो कहा वात है हिमते बच्चे, मदत बाप या हिमते मरदा मदत खुदा तो हम हिम्मथ रखके परमात्मा को याद करके अगर अपना काम करते है तो हमारे सफलता होने के चांसे बहुत परसेंटेज में बढ़ता है और मुझे लगता है यह बी है जैसे राम नौम के दिन का उनका उत्सव है जन्मुत्सव है उसके पीछे कुछ आध्यात्मिक रहसे हैं पूरा अगर आप राम का चरित्र देखो तो मुझे बहुत उसमें सारे राज दिखाई देते हैं एक उनके पीता जो दिखाए वह दश्रत की तीन पत्मियां दिखाई है कौशल्या सुमित्रा इन कई-कई आफ फिर उनके बच्छे दिखाए एक राम है भरत है एक लक्षमन है एक शत्रुग है जैसे हमने महाबारत में भी देखा कि महाबारत में कौरव और पांडव दिखाए हैं तो कौरवों के नाम के अदुर्योदन, दुश्यासन, दुश्यला वगरा दू से है मना निगेटिव नाम है और पांडवों के नाम भीम, अर्जुन इस तरह से है तो कोई भी माबाप बच्चों के ऐसे नाम नहीं रहे है तो यहां पर भी अगर हम अच्छे तरह से देखे तो मुझे भी इसमें एक अध्यात्मिक रहस्या हम यह देख सकते हैं कि दश रत माना दस इंद्रिया, पांच ग्यानें दिया और पांच कर्में इंद्रिया, यह जो राजा है यह अप अपने पतनियों के बीच तो उसमें से पतनी आपके साथ में रहती है वह है फिर आपकी अंदर जो skills है कई-कई जो आपके साथ में रहने वाली है और सुमित्रा जो अच्छे मित्र है फिर राम है राम अगर आप positive quality को लेखो सीता है जो एक त्याक तपस्या की मूरत है और फिर लक्षमन माना लक्ष आपके जीवन का शत्रुगन माना जिसका कोई शत्रु नहीं है भरत माना जो प्रकाश देने वाला है या यह सब नाम के पीछे अध्यात्मिक रहसे यह हो सकता है मुझे ऐसे लगता है कि हम राम के जीवन को इस तरह से भी ले हमारे अंदर जो चेत दिया और यग्यर अचा तो इसके पीछे हम को थोड़ा अगर हम पॉजिटिवली अगर इसको सोचे तो हमको इसमें भी कई सारे रास दिखाए जाते हैं मेधा माना बुद्धी कहते हैं तो मुझे ऐसे लगता है कि आत्मा रूपी सीता है इस समय इंद्रियों के वश हो है तो हमारे अपनी फॉट्ट प्रोसेस हो जाती है हां और हम उसे प्रभावित हो गए तो हमारे मना आप सोचो एक व्यक्ति की इर्शा या इंफिरियरिटी कॉंप्लेक्स जो भी आप उसको नाम देना चाहों उसके अंदर डर है कि मेरा प्रिया उसको राजा ही नहीं मिले तो सुनी-सुनाई बात हैं यहां पर मैं यह कहना चाहता हूं रामायन से हमको बहुत सारी सीख मिलती है उसमें मेरे खाल से सबसे इंपोर्टन से किस समय है कि सुनी-सुनाई बातों के ऊपर विश्वास ना करो और उस सुन के उसके प्रभाव में ना आके सत्य का पहचान क ठीक है ना, क्या यह सत्य है, इंसीक्योरिटी नहीं पैदा होनी चाहिए, क्योंकि हम आजकल देख रहे हैं, यह सुशल मीडिया का जमाना आई इस समय है, अभी सोशल मीडिया पर कोई भी खबर डाल देते हैं, वीडियो बनाते हैं, यह टेक्स डालते हैं, उसके मुझे से कि बहुत गहराई से बताता हूं, कि जिस तरह से हम बातों को फैलाते हैं, आपने कोई भी टेक्स्ट या वीडियो मैसेज डाला, आजकल तो हम कान में भर नहीं सकते हैं, सोशल मीडिया से, हमारे कान को बर रहा है, अगर वो मैसेज या वीडियो देखने के बाद, व्यक्ती क भावना या गुसे की भावना पैदा होती है, तो वो एक्टिविट करने के लिए कौन निमित बने, जिसने मैसेज भेजा है, समझो आपने दस लोगों को बेजा, उसने और दस लोगों को बेजा, उन्होंने ऐसे लाखों लोगों तक जाता है, तो आप सुचो आपके एक म काईदा भी बनाए आप सोचो कि अगर मंत्रा की बात को कई कई ने उधरी कट कर दिया होता और अपने को प्रभावित नहीं होने दिया होता तो यह सब नहीं होता ना इतना युद्ध जिसमें लाखों लोग हजारों लोग मारे गए वह सब हम रोप सकते हैं अला कि डेस्टीनी डिसाइडेट है कई लोग बोलते हैं यह वना भी जरूरी था उसके वज़े से शबरी का उद्धार हुआ वो जो पत्थर के समान बन गए थी हैंना उनका भी उद्धार हुआ ऐसे कितने लोगों का उद्धार हुआ जितने भी रावन थे रावन का भी अच्छे पहले नहीं सचे लेकिन पहले हम यह जरूर देखे कि पहला जो मुझे दिखाए देता है management lesson कि सुनी-सुनाई बातों से अपने आपको बचाए जी बहुत अच्छी बात है कि सुनी-सुनाई बातों पर हमको बहुत ध्यान रखने की जरूरत है कि उस पर कितना वि स्री कृष्णा के पास और स्री राम के पास तो वहां मुझे सवाल आया है कि अंस्किल होते हुए एक लीडर ने बहुत ही अच्छी तरश से उसको लीड करते हुए यह सब किया है कौन सी ऐसी क्वालिटी है जिसकी वज़े से आप अंस्किल को भी स्किल में आपने चींच क पाए है यह मैंने देखा आए जो अभी हम बात कर रहे थे कि अहिल्या को पत्थर बन गए थी और सिप एरो के सपर्श से वह फिर सी जीवित हो गए आभी कई लोग कहते कि ऐसा कुछ नहीं होता है लेकिन आज हिपनोटीजम पता है कि हम किसी भी व्यक्ति को पत्थर के समा कि पत्थर बनना या अंस्किल होना जो आप कह रहे है तो पत्थर बुद्धी शब्द हमने सुना है पहले भक्ति मार का शब्द है पत्थर बुद्धी और पारस बुद्धी पत्थर मना क्या मुझे ऐसे लगता है पत्थर मना पतीत पन का थर बुद्धी के ऊपर चड़त मैंना निगेटिव टोन में कहते हैं तुम्हारी शकल तो बंदर की तरह है इंसल्टिंग समझते हैं तो ऐसे लोगों को आपने इतना बड़ा युद्ध करवाया आपने उनकी शक्तियों को जागरूत किया तो यह कैसे हुआ तो यहां पर एक जैसे पत्थर बताया ना पैरों इस पर्श से तो आज हमको यह पता है कि हमारी एनर्जी तीन अंगों से जादा जाती एक आखे जो सबसे नजदीक है आत्मा के पास इसलिए जो भक्तिमार का शब्द है कि आपकी कृपा दृष्टी हमारे उपर पड़े दूसरा हम आशिरवाद ऐसे हाथ से देते हैं तो ह आपका वरण हस्त हमारे उपर रखो ती सा पैरों को चूते है या कहते है कि आपके चरण हमारे घर पर पढ़े तो हमारा गर पावन हो जाएगा नर्जी इंश थे ले कि तीन प्रमूक अंगा है तो हमको यहां पर यह सीख लेनी चाहिए कि जब आप इक डिवाइन सोल के कम में आते हैं, जिसके एनरजी बहुत पॉजिटिव है, तो आपके अंदर की भी पॉजिटिव एनरजी एक्टिवेट होने लगते हैं, तो हमको रामायन से बहुत सारे सीख मिलते हैं, मुझे तो बहुत पूरा मैनेजमेंट इसमें दिखाई देता है, कि अगर हम लक्ष रखे वैसे तो शास्त्रों में लिका है, संग ती संग दोशाह, एना अपने संग को, tell me the company of the person and I'll tell you what sort of that person is, आप मुझे अपनी company बताओ, फिर आप कैसे हैं, मैं आपको बता दूँगा, इतना प्रभाव है, तो रामायन हमको ये बताता है, कि श्री राम के संपर्क में आते ही, बंदर जैसे लोग भी इतना पड़ा काम कर सकते हैं, तो हम सब के अंदर जैसे हम कहते हैं कि डेविल और डिवाइन फाइल होते हैं, ये हमने पहले भी देखा, तो जब हम गिव्या आतमाओं के संबन संपर्क में आने लगते हैं, तब हमारी डिवाइन फाइल अटोमेटि की जरूरत है, या उसके अपनी positive quality को जितना वो आगे लेके आएंगे, तो उनके साथ जो उनके दूसरे लोग हैं, वो भी उनकी company से, उनके अंदर भी वो qualities आना शुरू हो जाते हैं, मुझे बताते हुए बहुत खुशी होती है कि आज ब्रह्मा गुमारी को बहुत सारे corporates हमको बुलाते हैं, मैं खुद जाता हूं, हमारी बहने जाती है, police headquarters में जाते है, courts में जाते है, हमारे तो wing है, फिर politicians भी बुलाते हैं, विदान सभा में, जहां पर उनकी चर्चा होती है, क्योंकि उनको पता चला है कि बुद्धी दीव्या होना बहुत जरूरी है, और meditation ही ह तो आप अपनी शक्ती के आधार पर बंदर जैसे सहिना को भी मंदीर के लायक बना सकते हैं, बहुत यह अच्छा, आपने कहां कि company, celebrated company में अगर रहते हैं, आपके अंदर वो quality आना शुरू होती है, वो वैसे ही लागू होता है, अगर गलत company में हैं, तो भी आपका nature या हम सब के संसकार है ना, ब्रह्मा कुमारी में हम यह बताते हैं, कि हमारे पूर्व के कर्म भी होते हैं, उस अनुसार हमारा जनम होता है, लेकिन आप अपने divine qualities को लेके आते हैं, तो वीबीशन भले रक्षा स्कूर में आया, लेकिन उसकी प्रवूरुति सात्रिक्ति, इसलि है कि आप negativity के बीच में होते हुए भी positive रह सकते हैं, और यह भी हो सकता है कि दश्रत के साथ रहे के रगोंश में रहे के भी आप मंतरा जैसे हो सकते हैं, ठीक है ना, पर ultimately अगर आप divine company रखते हो और परमात्मा में अपना निश्य रखते हो, तो आप अगर end देखेंगे, त यह की परमात्मा का साथ उसने दिया, तो रक्षस कुल को भी फिर देवताई कुल जैसे संसकार वीबीशन के द्वाराबाद में प्राफ्ट हुए है ना, शोने की लंका, वहां पर राम ने राज्य नहीं किया, वीबीशन को सौप किया है, यहां पर बाली का वद करके उन् हमारे लिए बहुत अच्छा आधर्श है, तो हम उसके उपर चिंतन करें कैसे इन्हों ने अपने वैल्यूस को कॉम्प्रमाइज होने नहीं दिया, और अपनी उपर पूरा विश्वास रखा, और एंड वास वेरी गुट, तो हम भी रामायन से सीख लेखे, अपने अंदर अच्छे अच्छे बाते बताई हैं, ना ही केवल स्पिरिच्वल बाते, पर साथ ही कुछ अपने मानेजमेंट के लेसंस भी आपने दिये हैं, जो कि वर्तमान समय के लिए बहुत उपयोगी होंगे, तो फैसे बहुत बात धन्यवाद, ओम शान्ति, रामनावमी के उपलक् अच्छा है, और जिस तरह से डॉक्र सचीन ने एक्स्प्लेन किया है, तो मुझे लगता है, यह बहुत खुबसूरत है कि एक लीडर किस तरह से अपनी डिवाइन कॉलिटी से, अपनी अंस्किल सेना को भी स्किल में चेंज करता है, और रामायन से बहुत सारे लेसंस हमारे लिए सीखने जैसे है कि सुनी-सुनाई बातों पर ध्यान नी देना चाहिए, और अच्छे कंपनी में अगर हम रहते हैं, तो हमारी वृत्तियां चेंज होती है, लेकिन साथ ही यह भी जरूरी नहीं है, कि कई बार गलत कंपनी में भी लोग पॉजिटीव रह सकते हैं, इस विए baz Würस्तियां चेंज है, तो हमारी नच्छे कंपनी अच्छे कंपनी में बाहते हैं, बार इत कि लो शचा poucoव सकते हैं, में साथ मोई किप song 와서 है, कि को तो हमारी व देना हैं, इस देना हैं, एते हैं तो हमारी नहीं है कि विए अहीं है, यह में है. झाल झाल जोति विन्दु शिवरी माता पिता बन्धु सखाभी स्वयाँ शंभु भगवन्बु है निराकार है आनन्द का सागर सर्व शक्तिवान है परम सुखदाता वो भागि विधाता है परमात्मा वो जोति विन्दु शिवरी माता पिता बन्धु सखाभी लुखदाता है स्निह के सागर गुणों के सिंधों दिव्य बुधी दाता कल्याण कारिवो स्निह के सागर गुणों के सिंधों दिव्य बुधी दाता कल्याण कारिवों दानव को देव बना रहे हैं परमात्मवो जोति विन्दु शिवी माता पिता बन्धु सखावी कर दो दो चिंधी दिव्य बुधी दो ब्रम्हातन का आधार लेकर अपना परचय खुद ही देते ब्रम्हातन का आधार लेकर अपना परचय खुद ही देते मुक्ति जीवन मुक्ति का वर्णान देते परमात्मवो जोति विंदु शिवही माता पिता बंधु सखावी स्वयों शंभु भगवन्भु है निराकार है आनद का सागर सर्व शक्तिवान है परम सुखदाता वो भागय विधाता है परमात्मवो जोति विंदु शिवही माता पिता बंधु सखावी जोति विंदु शोति वात्मवो खिले खुशी के हजार उपवन हमारी राहों में खिले खुशी के हजार उपवन हमारी राहों में आण बसे प्यारे प्रभु जब से इन निगाहों में हमारी राहों में खिले खुशी के हजार उपवन हमारी राहों में लुशी के अमिवन हम खुशी के अमारी राहों में जिए राहों में हमारी राहों में शाजने प्रत्रव जयाओ निगे नियुक्त और भी राहों में बहुत पुराना ना था अपना फिर भी लगता नया नया बहुत पुराना ना था अपना फिर भी लगता नया नया ऐ रूहानी जादु गरतु हमें बता देखिया है क्या ऐ रूहानी जादु गरतु हमें बता देखिया है क्या हुई मेरी खुश हाल जिन्दगी प्रभु पनाहों में हमारी राहों में खिले खुश हाल जिन्दगी प्रभु पनाहों में हमारी राहों में रूप अनुप यही नैनों में अपने निस दिन घूम रहा अनहद के नाद सुने तेरे अन्तर आनन्द समारा अनहद के नाद सुने तेरे अन्तर आनन्द समारा सब को बुलाएं तुझ से मिलाएं शीतल जामें हमारी राहों में खिले खुशे के हजार उपवन हमारी राहों में पर आनन्द समारा राहों में गहने गुणों के हम पहने, ही राहा में बनाया है गहने गुणों के हम पहने, ही राहा में बनाया है पवित्रता के मोती भरके, मस्तक को चंकाया है किरन किरन उतर उतर बिखर गई, सभी दिशाओं में किरन किरन उतर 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 विखर गई, सभी दिशाओं में हमारी राहों में खिले खुशी के हजार खुप बन हमारी राहों में किम्नि राहों में, राहों में, सभी राहों में हमारी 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 राहों में अम शान्ति योग की गहराई अत्वा योग की क्वालिटी को बढ़ाएं कैसे तो पहले तो ये समझना है कि योग है क्या योग शब्दी सिद्ध करता है कि हमारा संबंध परम्पिता परमात्मा के साथ है बुद्धी का योग बुद्धी एकाग्र है बुद्धी में ज्ञान क्लियर है क्योंकि योग का आधार ज्ञान है बाबा जो हम बच्चों को योग सिखा रहे हैं ज्ञान दे रहे हैं और उस ज्ञान को प्रेक्टिकल में लाने का नाम योग है यानि योग के आधार से ही ज्ञान धारन होता है और जितनी जितनी ज्ञान की धार ना बढ़ती जाती है योग नेच्रल रहता है मतलब क्या है कि डिस्टर्ब नहीं होता योग योग की क्वालिटी अच्छी रहती है तो पहली बात है कि बाबा ने हम बच्चों को योग की विधी बताई है और विधी एक्यूरेट विधी है मुझ आत्मा का पिता परमात्मा से योग तो मुझ आत्मा का पिता परमात्मा से योग है निराकार से योग है विदेहे से योग है तो मुझे ये दिन रात निश्चे कितना रहता है निश्चे तो है कि समझा आ गई मैं आत्मा हूँ इसमें तो मुझे कोई डाउट नहीं है पर खाली निश्चे के साथ स्मृति कितनी रहती है मैं अवेर योग देहे भान में होते हुए भी मुझे ग्यान तो है कि मैं शरीर नहीं मैं आत्मा हूँ और देभान में जो रॉंग एक्शन होते हैं वो तो और ही सिद्ध करते हैं कि मैं देभान में हूँ इसका मतलब मैं आत्मा विमानी नहीं रही भूल गई तो मुझे आत्मा की स्मर्ती रहे और जब मुझे स्मर्ती है आत्मा की तो खली इतना नहीं कि मैं बिंदू हूँ और बाबा भी बिंदू है इसका नाम योग है नहीं ये तो ज्यान है कि जोती बिंदू आत्मा का पिता जोती स्वरूप परमात्मा है तो वो जोती कौनसी है जिसका योग जोती से लगे यह कोई बिंदू का बिंदू से ऐसे ने कि मैं दो बिंदी यहां रख दू कठी तो योग हो गया यह बिंदू में सिंदू है बाबा बिंदू है पर बिंदू में सिंदू है यानि ग्यान का सागर है वो बिन्दु में सूर्य है ग्यान का लाइट है उनके पास और सागर है तो ग्यान की शीतलता है और ग्यान की गहराई है तो मेरा जब योग सागर के साथ लगे तो उस समय मुझे आत्मा के अंदर एक अंदर की गहन अपने रियल सुरूप की डीप जाने की आश्यक्ता है कि सचुमत मैं आत्मा हूँ तो मुझे आत्मा का मन कैसा है क्या चल रहा है मेरे मन में मैं संकल्प कौन सा रख करके बाबा को याद कर रही हूँ मेरी फोकस अत्वा मेरा ध्यान बुद्धी का कहां पर है टिका हुआ तो मेरा ज्यान का प्रकाश सुर्य है मुझे अपना दे का बाद सामने दिखा रहा है या मुझे ये रियल रियलाइस करा रहा है कि मैं आत्मा ग्यान सुर्प हूँ और मुझे ग्यान सुर्प आत्मा का पिता ग्यान सुर्य है शांती का सागर है शक्ति का भंडार है तो सारी सूगर सागर को हम तच कर सकते हैं सागर में ढा सकते हैं टुबकी लगा सकते हैं मन्थन कर सकते हैं तो जिस समय बाबा सागर है तो बाबा के गुण की गहराई में जाएं और उसी समय अपने आत्मा के गुण की भी गहराई में जाएं तो मैं सच मुच आत्मा सिर्फ लाइट नहीं हूँ मैं ज्ञान स्वरूप आत्मा हूँ मैं शान्त स्वरूप आत्मा हूँ शुद्ध और शीतल आत्मा है तो अपने आत्मा के गुणों का मन में स्वरूप बने और वो एक वारी सिर्फ सोचने की बात नहीं है बैठे वे भी सोचने और चलते फिरते उठते बैठते तो भी में आत्मा तो आत्मा ही होना जैसे सब्ज़ जो भी गुण है मेरा फूल है वो ऐसा तो नहीं कि सरफ डाली पर लगा हुआ है तो उसकी खुश्बू है तो मैं योग में बैठी हूँ तब तो मेरे अंदर वो आत्मा का गुण है और जब मैं चलते फिरते हूँ तो मेरा गुण वो काम कर रहा है शांती प्रेम पवित्रता की खुश्बू मुझे अपने आपको आ रही है मैं खुश हूँ अपने सोच से और वो मेरे सोच के वाइबरेशन दूसरों को बराबर रियालेटी मैं सूस हो रहे है कि शो है प्लास्टिक का फूल को महीं हूँ सच मिस रियल फूल हूँ तो बाबा जो मुझे टाइटल देते है वो कोई ग्रॉस चीज नहीं है बाबा मुझे सुक्षम टाइटल देते है तो जितना जितना मैं बाबा के गोण और अपने गोणों का मिलान करती हूँ उसका नाव योग है लाइक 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 तो मैं जितना जितना शरीर भान से न्यारी आत्मा हूँ, ये भी आत्मा है, आत्मा को मैं आत्मा समझ करके क्या, जान करके क्या, प्रंतु उसके गुण का ध्यान करके, और उस गुण से ही मैं अटेंशन से, विचार के साथ साथ, मिष्टे बुद्धी हो करके, व्यवार में तो मेरे योग की जो क्वालिटी है वो बढ़ेगी ना क्योंकि दस मिनट आदा गंटा मैंने योग किया और बाकी 12 गंटे मुझे करम में बैठते करम करते समय वो नहीं रहा तो बैठते समय जो नहीं हुआ वो पश्चाता पोता रहेगा नहीं किया नहीं किया वो याद अच्छा करने वाले बात स्वरुप बन जाती है तो इसे लिए योग की क्वालिटी को बढ़ाना है तो एक ही चीज की गहराई में स्वच्छता में कि क्वालिटी जो है वो मजबूत चीज का नाम है वैल्यूबल है चमक है उसमें कोई गंदगी नहीं है द्यूरेवल है त क्वालिट्टी कहते है तो मेरी ग्यान शाली पातमा हुआ है शान्त शाली पातमा हुआ है यह रूप बन गया ना तो रूप चेहरे का जू मेरा बन गया मान बच्मन से मेरा रूप वही लएता है पर्मानेंट चीज है, जो मेरे हाथ का पैर का फेस का फोटो है वो ही रहेगा, हाँ, बदली होगा प्रतु फोटो वो ही, चरीर वो ही है, तो हमारी क्वालिटी में गौन शक्ति बनती जाएं वो, ज्यान की शक्ति, प्रेम की शक्ति, पवित्रता की शक्ति, आनंद की शक्ति, सत्यता की शक्ति, वो रियालिटी जो स्प्रिच्वालिटी है, वो रियालिटी आ गई तो योग है, संबंद के आधार से दूसरे शब्द में कहेंगे कि मेरा जितना जितना जैसे गोड़ों का गोड़ों के साथ संबंद है ऐसे बाबा को मैं उस संबंद से जैसे लोकिक संबंद में नशा रहता है निश्चे रहता है अधिकार रहता है पेरेंट्स वाला संसकार काम करता है तो मैं अब जब परमात्मा को पिता कहती हूं मात-पिता कहती हूं तो मुझे ये नशा है मेरे माबाप कितने सुंदर है नेरे माबा कितने उच्छे है तो वो मेरी quality जो है योग किखाली भक्ती वाला नहीं योग तो मात्पिता अब आलत तेरे पशक्ति वाला योग पुकारने वाला योग नहीं प्रंटु मिलन मनाने वाला योग निश्चे और नश्यї वाला योग मैं अधिकारी आत्मा हूं मैं विकारी नहीं हूँ अधिकारी हूँ क्यों मैं और फिर जह मात्पिता कह थो जनम लिया झाल सित अधिकार है तो बराबर मैं इस सुरीर में रहते हूए यह निश्य की है कि मैं शिव की संतान हूँ, मैं ब्रह्मा कुमारी हूँ, ब्रह्मा ने शिष्टी रची तो यह मेरे जीवन को तो रच रहा है ना ब्रह्मा द्वारा परमात्वाशिव, तो अंदर की खुशी होगी, और उस खुशी में वो चलते फिरते उटते बैठते, बूता थोड़े मैं किस माह का बीटा हूँ, तैसे मैं ब्रह्मा कुमारी हूँ, अर शिष्टी बाबा की बच्छी हूँ, तो यह सिंपल जो ओरिजनल बात है, आत्मा के गोड़ परमात्मा से मिलाना, और अगर साकार में हूँ तो साकार की अग्जामपल्स में ना, परमात में बाद मेरा प्ता है... तो मेरे पास जो भी पैत्रिक σंपत्ति मेरी है तो इस्ग समय मिलती है... ताएसी जन्न में मिलती है तो ज्ञान मुझे इसे ंजन्न में मिलेगे सत्य failures में नहीं बिलेगा थे पावितर्ता इसमें मेरा जए rinse क्यों क्योंकि मैं ब्रह्मा कुमारी हूं, पभित्रिता की पालना, ज्यान इसी समय मुझे मिलता है, मैं ब्रह्म लोग की रहने वाली आत्मा हूं, बॉडिलेस हूं, तो मुझे घर भी याद रहे, बाप भी याद रहे, संपत्ती भी याद रहे, संबंद का नशा, निष्चे, युक्तो करके करम करते हैं, तो वो खुशी ऑटोमेटिकली, टाइम पस्चा ताफ में नहीं जाता है, संतुष्ट रहते हैं, योग में बैठे हैं, तो बाकी बातें डिस्टर्ब नहीं करती, तो क्वालिटी अच्छी होती है, तो नैच्रली शक्ती बन गई ना, ज्यान को गुण बनाया, प्रंट वो कब बना, जब मैंने ग्यान को योग बनाया, ग्यान को योग बनाये, और योग बनाया तो बाबा की गुण मेरे में आना शुरू हो गए, आत्मा भी शुद्ध होना शुरू हो गई, बरतन में धार नाच्छी होने लगी, तो वो अंदर ही ऑट तो आटोमेटिकली विचार, व्यभार, संस्कार का परिवर्तन होता है, तो उससे पता चलता है कि क्वालिटी काम कर रही है, रियल है, शब्द नहीं है, हमको भी महसूस होगा, दूसरे को भी महसूस होगा, हमारे वाइबरेशन काम करेंगे, तो इस बॉड़ी में योग है, न केवला आतमा में योग है, तो तो शरीर में भी योग काम कर रहे है, हमारी दिरिष्टी में इसमे ऐ, सतकार है, हमारी वाणी में मदृता है, हमारे भावना अच्छी है, कोई बात किसी ने कही मैंने सभी कार कर ली तो क्वालिटी योग की क्वालिटी के करण भ्यभार से वह योग की क्वालिटी से भुती है इसलिए अपने जीवन को दिल्वेगोण संपन बनाएं ज्ञान युक्त, योग युक्त, शक्ति युक्त, बंधन मुक्त, इसका नाम है योग, क्योंकि योग से हम जीवन मुक्ति को प्राप्ति करते हैं, तो जीवन में बंधन उसे मुक्त होते हैं, वो तब जब संबंध ब फ्रेंड, दोस्त, खुदा मेरा दोस्त है, तो दिल की बात करते हैं, जानि वो क्वालिटी जो लोकिक में हमारे व्यभार में हमारा संबंध होता है, तो एक दो के साथ शेयर करते हैं, विश्वास रख के बात करते हैं, हक रख के बात करते हैं, ऐसे बाबा से भी चलते हैं, ह करक्त करेंगे मतलब जोग सम्माद की क्वालिटी नजबूत होती जाए जाए जिसने स्वयंका मन जीता है उसने जगत को जीता है जिसने स्वयंका मन जीता है उसने जगत को जीता है कुरान का कहता ज्यान यही काती यही तो कीता है जिसने स्वयंका मन जीता है उसने जगत को जीता है जिसने स्वयंका मन जीता है उसने जगत को जीता है कुरान का कहता ज्यान यही काती यही तो कीता है जिसने स्वयंका मन जीता है उसने जगत को जीता है मन की चंचलता जिसने स्वयंकी दोर से पाढ़ी जिसके विवेक का दीप बुझा पाएना प्रोध की आणि मन की चंचलता जिसने स्वयंकी दोर से बाढ़ी जिसके विवेक का दीप बुझा पाएना प्रोध की आणि बन गए वही तो राम प्रिश्य इसा गौतम और गांधी बन गए वही तो राम प्रिश्य इसा गौतम और गांधी विव्लों की अगनी परिशा को जो पार करे वो सीता है जिसने स्वयंका मन जीता है उसने जगत को जीता है जिसने स्वयंका मन जीता है उसने जगत को जीता है पुरान का कहता यान यही काती यही तो गीता है जिसने स्वयंका मन जीता है उसने जगत को जीता है तन्वारों से जो जग जीते वो पुरूर है अज्चाचारी है जिसने है प्रेम से दिल जीता है जग जीत का वो अधिकारी है तन्वारों से जग जीते वो पुरूर है अज्चाचारी है जिसने है प्रेम से दिल जीता जग जीत का वो अधिकारी है इंद्रजीत प्रभू प्यारा है उससे माया भी हारी है इंद्रजीत प्रभू प्यारा है उससे माया की हारी है जिस जीवन में है पुन नहीं वो जीवन दीता दीता है जिसने स्वयं का मन जीता है उसने जगत को जीता है कुरान का कहता ज्यान यही काती यही तो गीता है जिसने स्वयं का मन जीता है उसने जगत को जीता है काती यही तो गीता है अगर आपकी मन पर कोई बोज है तो उसे परमात्मा को दे दो और आप हलके रहो तो जीवन बोच नहीं लगेगा परमämän को आपी तो अगर्दी कैसा नहीं भगे तो जीता है कंभवाँ थापकी मन पर आपर है भगवाँ भगवाँ हमारे दिल पे लगी है छाप तुमारे प्यार की भगवाँ तुम्ही तो दिल जिगर में हो तुम्ही हो नजरों में भगवाँ हमारे दिल पे लगी है छाप तुमारे प्यार की भगवाँ कुम्ही तो धड़कनों में हो ख्यालों में तुम्ही रहते भुला कर तुमको इक की भगवाँ लगी दिल में लगन ऐसी तुमारी याद की भगवान हमारे दिल पे लगी है चाप तुमारे प्यार की भगवान बुझा कर प्यास जन्मों की दिया हम तो नया जीवन तुम्हारी पाल ना पाके खुशी में नाच हर पलमन करें हम क्या तेरी में ही मां बनाया अपना जो भगवान हमारे दिल पे लगी है चाप तुमारे प्यार की भगवान नजर में अपनी लेकर के जलाया दीप जीवन का दिया जीवन हमें पावन बनाई भाग की रेखा बनाई भाग की रेखा लेकर हाथों में मेरा हाथ चलाते हमको तुम भगवान हमारे दिल पे लगी है चाप तुमारे प्यार की भगवान तुमी तो दिल जिगर में हो तुमी हो नजरों में भगवान हमारे दिल पे लगी है चाप तुम्हारे प्यार की भगवान हमारे प्यार की भगवान मंता मै तु संता मै तु करुणा मै मा जग दंबे मंता मै तु संता मै तु करुणा मै मा जग दंबे भट्ति मै तु शक्ति मै तु तु वरदानी मा जग दंबे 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 मां मां शिवशक्ति का अहवान है दिव्यता को सब दाले सात्विक मन के सात्विक धन के संस्कारों को सब पाले ज्यार प्रतिक ये अष्ट शक्तिया पर्मयोगी मां जगदंबे जगदंबे मां जगदंबे मां जगदंबे मां जगदंबे जगदंबे मां जगदंबे जगदंबे मां जगदंबे जगदंबे मां जगदंबे मां जगदंबे मां जगदंबे सद गुणों के दीव जलाकर आत्मशक्ति का विकास करे कल युग के अधेरे को हरती संगं काल में जगदंबे मा जगदंबे जगदंबे मा जगदंबे मम्ता मैं तू सम्ता मैं तू करुणा मैं मा जगदंबे जगदंबे भक्ति मईतो शक्ति मईतो तू मरदानी मा जगदंबे जगदंबे मा जगदंबे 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 आज पुनह आपके प्रश्ण और दादीजी के उतर इस प्रश्ण उतर की शुंकलां के अंदर स्टूडियो के अंदर पुनहा दादीजी हम सब के बीच में आये है उनके गोल्डन वर्जिन्स अनुभहों के साथ हम सब के साथ शेर करेंगे कितनी सुन्दर बाते हमने पिछले सत्र में भी देखी के कैसे जीवन के अंदर व्यवारिकता के अंदर जो बाते आती है उसको कितना सहज तरीके से सुलजा सकते हैं और सहज तासे जीवन को जी सकते हैं कादी जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है हम सब के बीच में और आज हम कुछ प्रशन पूछेंगे आपको जो हमारे भायों का प्रशन है और भायों का प्रशन यही है कि आज की दुनिया में चुनौती बहुत है चैलेंजिस बहुत है और उन चैलेंजिस में कॉम्पिटिशन बहुत है तो कॉम्पिटिशन में जीतने के लिए या सफल होने के लिए क्या किया जाएं बैन जब आप पूछती हो तो मैं थोड़ा सामने रखती हूं भाई लोगों की जवान चैलेंजिस में जवान बहुत है जवान भी अपने हम उस क्वालिटी में जो सच्चाई और प्रेम का शान वो नहीं है बुझरक भी है ठके हुई है कोई ऐसे लाइस में ऐस्ते काम नहीं किया हूँ है जो उसको समझे मैंने जीवन जात्रा में बगवाने जो अच्छा कराया है खुष होए तो हमेश समझना जीवन जात्रा है जैसे जात्रा पर मन जाते है तो अच्छा एम रखते है जात्रा पर हूं ऐसे हम जो है ना हर एक कोई रह देती हूं सन्जो जीवन जातरा है परमात्मा का बच्चा हूं मुझे परमात्मा शांती तो तर्ता, सत्यता में जिखा करके साथ में ले जाने के लिए त्यार कर रहा है यह जीवन में के ऐसी मेरी सुंदर होए जो मैं जीवन को सफ़ा कर सको जासे लक्या होता है ना, जासे लक्या आँते हैं, पर आज किल मन्स को एक दो को देख, मैंने देख था कामपोडिशन, करबशन, पैसे काम लेना, कोई हैं पैसा दीया काम करके दीया, यही दंदा चल रहा है, किटुसिजम, तीन बातों का बहुत बहुत ख़रा वैवारा है, मारव है जाह चोटे हम चाने है मिनिस्टर्अजज़। तयवत बात है नहीं ज्याद है बहुत है ज्यादे मैं चहते हैं टुदिशिएं वलए हैं जिए रवायद करेंड़ taking the security भी को बाता है अचते हुगा दो अकातिएं जीए मिलाइमा मतलब तीनों बात के बिगर चलते नहीं है, अभी ग्यानमारग में रिलाइज़िशन होती है, यह चीजे इनसानजात के लिए बरी नुकसानकार है, मैं एक मिसा थोरा सा बता देते हूं, अमरा बाबा पुने में दो तीनवारी आया था, बांबे से पुने बाबा को अच्छा लगता था, बांबे में एक फ्लैट होते थे, वहां का खुला बले सागर के किनारे पर होता था पर पुना में हम भंगला लेते थे कोई बरा तो शांती से सब मिलना करना सब आते थे, तो एकवारी मजह आया बाबा आये पुने में, तो खाटाओ में बाबा का भंगला था, में टैशा, कोली मरा मैदान के तरह, बहुत अच्छा था, मैं लेगा, तो माली मकान ने बरा खुशी से दिया, बढ़ा जी बढ़ वह आए, पन तो मकान उसने तो हां किया, माली देवी नहीं कर देव क्यों क्या था, माली को दो सुर रुपय दिया, तो चाभी देवी नही और भवाले किई सब अचानाफला टूम ने बन गया अग्यार बदै Warsham को आने वाला है, बदै बदै आये रही है मैं ट्रेन में चुड़ के बांबी पई बाब आप इतना मुश्कुर से बंगला मिला, माली नहीं दे रहा था, उसको दोसर दिया तो दे दिया, इसलिए नहीं यहाता हूँ, अच्छा, मैंने का बाबा का बाबा का बच्छी यह नहीं खाना चाहिए, वो दन, आज का दन, कभ अच्छा नहीं लिया हूँगा, एक सिखने को मिला, कितनी बड़ी सिक्षा है दनी, क्या बता हूँ उस गरी जो इतन चारी हुई पर है, सब बाबा के पास बैथे थे, बाबा को चुटी देने के लिए, तो को इसाथ में आने लिए, सच्छा ही जिए उसका बल है, इसका ब दूसरा, कांपडिशन में, क्या है, अंदर से, सच्छा पुर्षाद करके अपरे मैनन से, सच्छा ही से सफरता मिले, वो नहीं है, तो इन से, कांपडिशन में, इन से में आगे जाऊंग, और इन से आगे जाओं, जो जो बुद्धी में होती है ना, लोबलालच, जो बद् कि अंदर सुबह वार में संजो जैसे कांपुटिशन कर रहा है उसके लिए क्या समझ रहा है तो मैं समझते हूं भाइयों को ये बात कर परिवतनाने से कितनों की जीवन सुदर गई है कितनों की अभी हजारे लाख लाखं तक पोंच गई है तक है, क्योंकि ये रियलाइजेशन ना तो रियलाइजेशन से जो रियल्ती है उपरिष्ण में आने से अंजर तकताती है किसे भीठी के सिंदी में कहें सच्छाद लिए नच एक भाई था इसा जो भाशा नहीं जानता पोष्यकूलोर का अंगना भाई कि एतना अछा भाई यह एतना च्छा भाई ता पंदू सच्च तभी टो नच यह शीख गिया इतना जब मेर से मिलता था ता-दादी सच्छ नच तो यह सब जह वह इनमत बना भाई कि नेकर में शीवास्तान खोडूने के लिए जो प्वर्टिक, आखली जैसे, जाखली, जाखली, जाखली। किसे ननीपंप्रेशन नीचेञाचन, जाखली। मित्रता भाव है, जो कुछ होता है मेरे लिए पसपा अंबूनी में पस भीजाये। मेरे पास मोटरगाडी हो वे, महल मारी मेर पक मैं नहीं है, कोई अज़ चाहने है, तो टांगे तो तो टाइन की चलने के लिए, हज भी मैस चल सकते हूं मुझे मोटरगाडी कोई अधा नहीं कोई आधा से हैं, तो मेरे जो संस्कार हैं तो परिवार में आते हैं मैं देखा है, जो बरों के संस्कार होते हैं, बरों का नाम बाला करते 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 हैं, बरों का नाम बाला कर तो जैसे उन्होंने चलन की है, उनके भी संसकार बन गए है, जीवन जातरा सफली हो गई है, तो उसमें मेरे बेहन, दो बाते मेरे ध्यान पर होती है, तो कईयों का अटेंशन खेंचवाना, ये कर्म खेत रहा है, कर्म खेत रहा है, जैसा बीजबो हैंगे, वैसे फुल खाए सुहाँ बात है, तो सुह सङों, एक अट्रा भल में ऐंगे आंबाकाबीज, लिजब का और गूल में जए, एक खिल में के उआम हाओ जिक एहन की सीज़ने बड़म का घुल में नाम ले कुल्स में जो गुलाब का पूल, प्रेपनी ज्ज़र में एक घुड़काँ और पल लेके अगल बाइसा नहीं, आपका लेके आए अगा भी यहां आ रहे थे, कोई गुलाब का फूल दे रहा है, बले फूल सब एक जैसे नहीं होते है, कोई छोटा होता है, कोई छोटा होता है, कोई रंग में थोड़ा फरक होता है, है तो गुलाब ना, जी खश्परिन वर्म दूसरी यहां ऑदे बालberoब दूसरीयो घम वार है, जवाबध़बारी कोई टह में टूसरी तरव है कर्तवियो है, को बालंस कैसे रहाए अगल दूसरा है, कि जा रंखरों टोसरा है, कोई चभण के दूसरा हो अपर करो लोग में अबजो के अझे अज़ गरा आज खाना है तो यह जो आइन, एक यह बहुत प्रिटम्स नौट रहता हैं भुद दो सिंपल रहता है, तो सिंपल रहें ढहा हुँ गरण गरद बनना चाहिए उप सब्सक्नद आप, यह में देखा है अगर मैं सेंपल बनती हूं, तो दूसरों को भी बनना असान होता है, पर मैं मेल मारी मोटरगारी चाहिए, तो और उको भी यह संस्कार बन जाता है, तो यह कर्म का फल्ला है, दूसरा, जैसा कर्म मैं करूंगे, मुझे देख और करेंगे, यह भी बहुत अच्छा है, दो बा हुआ भी ठना जागेल लिए। यह भी उस्तो यह संस्काता है कीता भ्गोऑन बाहन कहुतो, यह इंन दो हुआ तो घाय रड़ते साथ चाहिए। कन इस दो आण पर भांगे ज्यान कर जागे। यह खान को भ्गोऑन बीठा है। यह भी बीचिने काट बना थे भी बहेगा ह अखोया जाएंगा! पगवान काता है, मेरा भी विश्वास कहता है, वह एटे है, जिवेवार ज़मेवार और है बाद्ड़ू काम करती हुँ या सच्छा यह विश्वास से हो झाता है बाद्टा है, पर मेरे अंदर क्या है? किया तो उसने, वह रहना राक है कंची के थाए, और अधाया कन कारिके है, अधाया के उन्हाया करे दूदागे मेरे को कार अपनी नहीं है, अशुर नहीं हो। और सिर्णना मोटकाइ रोगा management काई रें हुआ है आप तब कारता वार आज मुखे रोगा है, मैं में लेकर जाओं थ yapılता हूorum तुम को रहाँ पुद्ध करें पर फलाजगर लेके गया था तो जाए तो गंटा थीन गंटा अगर कोई ड्राइव करें बैठा नहीं उसकों कंपनी मिल गई तो अच्छी बात है तो अच्छी एच्छी कंपनी कि मिझे कार चाहिए नहीं तो इसको देख है किसी को भी अपनी कार नहीं है, कोई बहुआ है, हाथ तो दो चर है, नहीं कभी खरीद है, जब रखने की है, जिसकर नहीं तो बड़े लोग जल्दी चेंज करते हैं, हमारी बलवन भाई लेते हैं, पर तो क्या है, कम खर्च, बाला नशेंग, तो उसमेे और एक विड़त है एक नामी, एक अनामी, एक अगरता तेन बाते, एक नामी, एक अनामी, एक अगरता ये तीन शक्ति हैं, एक आंत मेरहना सब एक नहीं होगर्या Howling भूत अच्ही बात है। तो डीह अगर मरें सब भायों में ये नेचर, आप समझो, ऐसे घर गरस्ती में रहते हुए, ऐसी इस्तिव जमाने वाले, कितने अच्छे एग्जामपल बन जाते हैं, उसो देखा औरों को भी, चांस मिलता है, भाग्यों मिलता है, जैसे इसने पर जीवन बना करके, घर को स्वर्ग बनाया है, स्वर्ग मना य अच्छेन लाग्यों को तो हम आरम रोगोर। तो आजए सकते हैं.. जना है तो मिलता है.. स्वर्ग मійсьत्याया यह में मेंक है,। सफाइा के सच्छई एसादडडी, है इसादडडी आजड़ ना, ना, सफवाई सदाई दादी जी, बहुत अच्छी बात अपने बताई कि सच मुझ जिम्मेदार बाबा को बना दो और हम फ्री हो जाए लेकिन एक और प्रशन आ जाता है कि कभी कभी आज की दुनिया ऐसी है जो छोटी बातों में भी इक जातो बहुत हको भी ठर्सक्राथा है और हम अच्छी बातों से ऐसी को कुछ च्छी बहुत हो Państwo तो भाइ कहते हैं हम अच्छी बावना से प्रेक्टें किमृली मिसंडर्स्टैंडिंड क्रिये हो जाती है तो तेंशन और विसंडरस्टेनिंग और बढ़ता है तो उससमय क्या करें? छिखो एपोछन, मैं क्या जाओ देंगी? शांती जाओ देंगे? शांत रहने की शक्ति नहीं है थाओ जाओ नहीं है तब ही तेंशन होता है इन जुदिए एक ड़के एक लखे एक एक रखो तो अटेंशिन एक बादेते हैं। अटेंशिन है का आप लोग तो टेंशिन हो जाते हैं। तो युद एक इंसी हुआ है, आप सोच के जड़रेते हैं। काम थोरा बोलना जाद है, तो भारी पना जाता है, पर काम निमित मातर है, सच्चाई और प्रेम से, ऐसे होता है, जैसे मखंते बाल, मेरे सूली से कांटा, ऐसे ट्रैक्टिकली देखा गया है, पर अगर मैं काम को परा करके, अपने इसर पर बोज़ा रखेंगी, उसमें ले लो दुआएं माँ बाप की, गठरी उतरे पापा की, सच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च कि अगर हम सच्चे बनते हैं तो साहब राजी होता है तो हमारे से कोई गरत काम नहीं होता है नहीं होता है पास्ट पास्ट हो गया इसमें मैंने देखा है पास्ट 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 बहुत अच्छी दवाई है ना मैं अपनी पास्ट पास्ट ना आपकी ना किसी की पास्ट प जब ञें लिए और ह केपर दिए, झाल आप जा है को मेरी बवाना छुओन हुआ है तो यह जो पर्णिवा आप दो गाना छिए है जब मेरी बावना अच्छि है अट्छिक्टमियर है तो आप व परिवतन है उसके भावना से थोड़ा मैं थोड़ा ही दोश नभी बोलूना है खिंच लेते है और मिस अंडरस्टेंडिंग भी कम हो जाएंगी अर्टोमेंटिक कम हो जाती है मिस अंडरस्टेंडिंग का एक बहुत बरी सुख्यम जिसे गलत फैमी ऐसी अंदर बैच चाती है जो पैटिकली समझो आप मेरे साथ रहती हो मुझे तो कोई प्राप्म ने बरी अच्छी है पर तो आप कहीं और जगह जाती हो वो कहते है तुम तो इसी महमा करती है यह ऐसी क जाहा है इसमें यह है यूकशु्ख्यम दुईश्भाव है और मेरे साथ तुम तुमेरे साथ तुमेरे पैक्टिकलर रहेंगी और उसमेरे दुईश्भाव है तब यह कहते है तुम यह झायत अब और वह उज्ए प्ट्रीचु इख जरे जब रहें को प्राप्र किए अच्छाही दिखाईलेगा, सतोगोनी Show can be a goodẻ. जो गोनी को कशचर अच्छा-अच्छा, कभी अच्छा, कभी नए हमाई The Godismış अच्छा. और मुझ्चे क्या कहने का है.... तो हमुझे क्या काने का है... मैं sealed दुनाल कोरे कि लिए हैंí, आपना अपना समझाते हैं.. वहाइज को. वहाइज नीदी. Z vídeo झाल को जो जब मांपयाएं, बग Sh differently खता है. क्यों जो सोच जो नेकी अ cada shields सोचा है कि मजजे दिखाय दिखाय भी लाइजाञार कोई उल्हे, भी मजड़नाता कोई आपिसे सबहेज़ाखे, स्टें तो दिल शाफ,burg सुब्हाव सरल, कि अच्छी बात है दिल में टॉर्टिकल नहीं है, जिल में साफ है, मुझंचा अछी है दढ़ी कई भाई यह भी जानना चाहते हैं कि मेडिटेशन करना चाहते हैं लेकिन इतने बजी रहते हैं तो उसमें से टाइम कैसे नेकाल है भाईन है जहुर बहुत Moscow आप वे पहले, दूच्छाव कर दीछाओ, मेडिटेशन है पहला हैं, HEYT, मेडिटेशने पहले तड़ साइ, हा हायी रदी योगा मेडिशन एक रिहा उज खुछाआएग व Albertoch, दिन में विष्णू, शाम को सखरू। अच्छी बात है। मैं ऐसे ऐसे करके अपन को मीटेड़, औरों को कहती हूँ, क्या है। सुबो को बाई गर मेठे हैं, दिन पे काम पर गए, शाम को गर वापस आए, तपश्या काना शुरू कर दिया। क्या है। तो यह स्थार्ण पर गए कोई भी तरीके से अंदर रस बैठा है। मेठे श्माना क्या है। अधिये का घर बने, मन शांत रहे, अंदर संस्कार ने अतना वापस आत्मा का ज्याना अच्छा बिठा ह। कभी बैचेंगा ना, क्या बोला दादी ने, तो फिर वो सोच जो ने, फिर शुरू हो गया वेडिशन, सभी बात है, मन शान्त वाह, उन थे संस्कार बनता है, पहले बाले मन बुद्धी से संस्कार वो था, जो बिजी होने काम में लिप्त होने का बीजी होने का बीजी हो जो काम करना ही है, अच्छा करना है, टाइम उसमें सफला हुए, ऐस काम में ऐसाना का जो टाइम निश्फल होगे, उसमें भावना कोई ठगी चोरी की होगे, वो काम नहीं करेंगे, तो कर्म पर ध्यान है, सच्चाई स्रिष्ट कर्म करना है, अंदर सच्चाई कर्म स्रिष्ट करना है, कोई भी टेंशन की बात नहीं होती है कर सिर्श सचचाई की गेराई में जाने का है, तो मेट्टेशन माना, कि अदेश जाना हैं कि गेराई में जाना सुक्षान्ति प्रेम सुभावी को जाना, तो वो तो लाइफ हैं, तो ये लाइफ का अन्भा होते, ताइम के लिए बरास्टो पलाओने का लिए चांस मिल जाता है। जी, दादी जी बहुत बहुत धन्यवाद, आज भी आपने ऐसे गोल्डन वर्शन्स हम सभी को कहें, और सच्मुझ भायों को अपने प्रश्नों का जवाब भी जरूर मिला होगा, और इने इस शब्दों के साथ में आपका तो बहुत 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 धन्यवाद करती हूँ। प्यारे श्रोतागन, आप दादी जी की बाते सुनते रहें, और हम सभी ने आज के इस सत्रम में भी देखा, तीन तीन बाते बहुत सिंपल दादी ने बताई, सबसे पहली तो ये बताई, कि कॉम्पुटिशन में नहीं आना है, करप्शन नहीं करना चाहिए, नहीं तो जी के लिए धारना की बाते हैं, और तीन बाते दादी ने बहुत सुन्दर बताई हम सब के बीच में, किस तरह एकानामी, एकनामी और एकागरता, उसी से ही एकांत में रहना, साइलेंस में रहना सहज हो जाएंगा, और एकता के साथ हम परिवार को भी चला सकेंगे, और तीन दादी जी ने बहुत सुन्दर बताई, कि सच्चाई हो, स्वभाव में सरलता हो, और जीवन में सादगी हो, कितनी उची बात है, और ये सिंपल बाते हैं, लेकिन अगर प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर आ जाए, तो जीवन को जीना आसान हो जाएगा, अने को के लिए हम देने वाले बन जाएंगे, और यही शायद प्रैक्टिकल जीवन में एप्लिकेशन करते हुए, हम अपने जीवन को स्रेश्ट दिशा की और ले जलेंगे, यही मेडिटेशन है, मेडिटेशन या कर्म योग, राज योग से अलग नहीं, करम करते हुए, इन गुणों को, इ प्यारे श्रोतागन, आप आगे भी हमारी इस प्रश्न उत्तर की श्रंखला को देखते रहिए, और आज के लिए बस यहां तक इजाजर चालती हूं, ओम शांती है है, यहां भलतागन वा यहां, ँळका है। है है Th제 आज के रहिए, बस्तचत को सापने है, जङ मेड, इन खत्तर की शांतδे हूं, मेड, बस्तर की तुछलान है है। निंदी आप दो निंदी आ लेकर आई बाबा की आद सुहानी नेना में बर प्रीतम को सोजा तू आत्मारानी निंदी आ लेकर आई बाबा की आद सुहानी चान सीतारों से दूर चले सब की आदों को भूल चले अंबर के सुख पाने को सोए बाबा के साए तले खयालों में इक बाबा हो सोजा तू आत्मारानी निंदी आ लेकर आई बाबा की आद सुहानी इस तन से होकर न्यारे सोजाओ बाबा के प्यारे याद के जूलों में जूले बाबा की दुनिया में खोजारे निंदी आ के साथ हो बाबा निंदी आ के साथ हो बाबा सोजा तू आत्मारानी निंदी आ लेकर आई बाबा की आद सुहानी निंदी आ लेकर आई बाबा की आद सुहानी नैना में घर पीतम को नैना में घर पीतम को सोजा तू आत्मारानी निंदी आ लेकर आई बाबा की आद सुहानी निंदी आ लेकर आई बाबा की आद सुहानी निंदी आ लेकर आई बाबा की आद सुहानी आम शांतय जैसे जीवन का आदी और अंत दोनों महत्वपॉण है वैसे यह दिनका आदी और अंत भी अति महत्वपॉण है क्यूकि आज की दिन का अंत कल की दिन की आदी का आधार है इसलिए जब हम दिन के अंतिम प्रहर में सोने के लिए जाते हैं तो बहुत जरूरी है कि हम अपने मन के संकल्बों को शांत कर एक साउंट स्लीप ले ताकि जब हम सुबह उठें तो तन और मन दोनों रिफ्रेश हो कोई आलस से ना हो अनेक प्रकार के संकल्ब और विकल्ब ना हो ठकावट ना हो तो आएए आज हम एक सुख़द नींद के लिए मेडिटीट करते हैं चाहे तो अपने कमरे की लाइट्स आफ कर सकते हैं अपने बैट पर बिलकुल रिलाक्स होकर लेट चाएं अपने बोटी के हर एक ओर्गेन को रिलाक्स करें पैरों के पंजे को रिलाक्स एक तम हलका छोड़ें पैरों को एक तम हलका रिलाक्स शरीर के मत्थे भाग को स्टमेक किटनीस लीवर रिलाक्स एक कहरी सांस ले और चोड़ें लंग्स रिलाक्स दोनों कंधे रिलाक्स एक तम लोज छोड़ें हाथों को रिलाक्स करें पिल्कुल रिलाक्स गर्धन को रिलाक्स करें अपने चैरे की मसल्स को रिलाक्स करें मुख को, नासिका को, कानों को, रिलाक्स, आइस, रिलाक्स, सारे शरीर की मसल्स, एक दम, रिलाक्स, धीला चोगते, अब देखें, क्या मेरे मन के संकल्प, रिलाक्स है, अपने मन के संकल्पों को चेक करें, क्या चल रहा है, कोई व्यक्ती, कुछ बाते, कोई काम, किसी के द्वारा बोले गए शब्द, किसी के द्वारा किये गए कर्म, पिछली बाते, आने वाला भविश्य, अपने मन में चलने वाले, अनेक संकल्पों और विकल्पों को, दिखें, और सोचें, कैन संकल्पों की इस समय जरूरत है, कैन के बारे में इस समय सोचने से, कोई समाधान निकल सकता है, जुना मैं अपनी सारी जिम्मेवारी, मन के सारे बोच, जीवन की अनिश्चित्दा, अनेक प्रकार के भए, उस दुख हरता, सुख करता, विगनवे नाशक, परमात्मा के हवाले कर दो, फील कर रहे, मेरे ठीक उपर, स्वयम परम जोती, परम पिता परमात्मा, शुबाबा, अपनी प्यार भरी के रने, मेरे उपर बरसा रहे है, अब इन सारे व्यर्थ संकल्पों, विकल्पों, अनिक बातों को, विजुलाइज करें, कि मैं एक छोटे से बॉक्स में डाल कर, उसे पैक करके, परमात्मा को दे रही हो, हाथ से और अभी से, सारे बूच, सारी समस्याएं, मैंने आपके हवाले कर दी है, परमात्मा, अपनी किरणों के माध्यम से, जिसे मेरे सिर पर हाथ रख रहे है, और कह रहे है, बच्चे, तुम चिंता मत करो, मैं बैठा हूँ, तुम्हारी हर समस्या का समधान, मेरे पास है, तुम निश्चंत रहो, मन को एकदम रिलाक्स कर ले, फील करे, जिसे खुद भगवान की गोद में, मेरा सिर है, और बहुत प्यार से, वो मेरे मस्दक को सहला रहे है, मुझे प्यार कर रहे है, फील कर दे जाएं, और परमात्मा की गोदी में सो जाएं, धिरे धिरे इस गीत के साथ, अपने अवजे तनवन को शक्तिशानी बनाने, ओ शादे, मिशा के देला में, बिश्राम के लिए, मुक्ते दगन को जाएं, अपने परंपिता की पावण गोद में, हमने इस चिंत सो जाएं, सो जाएं, सो जाएं, सो जाएं, मिशा के देला में, बिश्राम के लिए, मुक्त दगन को जाएं, अपने परंपिता की पावण गोद में, हमने इस चिंत सो जाएं, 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 आओ सुमिटे दिन पर के कर्मों का विस्टा इश्वर का धन्यवाद करे हुँ चले संपर्गों के बार सुथ का छुला सत्गुन की लिप्राः बाबा का संग पाजाए पाजाए सुझाए सुझाएं सो जाए, सो जाए, सो जाए, सो जाए, हुगी कर दो शिव मां की गोती में आओ हम सो जाए प्यार प्यार सपनों में हम तुम खो जाए शिव मां की गोती में आओ हम सो जाए प्यार प्यार सपनों में हम तुम खो जाए शिव मां की गोती में सपन में क्या देखा हमने सुन्दर रिक में है परिया नाचे जूने गाए कहे साथ चल मैं चनी हूड के बवन में परिया नाचे जूने गाए कहे साथ चल मैं चनी हूड के बवन में प्रभू मिलन हो जाए प्यार प्यार सपनों में हम तुम खो जाए शिव मां की गोती में आओ हम सो जाए प्यार प्यार सपनों में हम तुम खो जाए शिव मां की गोती में उड़ते उड़ते दिखा हमने बाबा थे वहाँ बोले पास आओ हमारे प्यार दे यहाँ उड़ते उड़ते दिखा हमने बाबा थे वहाँ बोले पास आओ हमारे प्यार दे यहाँ बाबा का प्यार पाके आओ एक हो जाए प्यार प्यार सपनों में हम तुम खो जाए है शिव मा की गोदी में आओ हम सो जाए प्यार प्यार सपनों में हम तुम खो जाए है शिव मा की गोदी में आओ हम सो जाए प्यार प्यार सपनों में हम तुम खो जाए है कर दो कर दो कर दो दिन भर की ठकान के बाद अब मैं रात्री विश्राम की तयारी कर रही हूँ मैं बाबा का आवान करती हूँ बाबा आप मेरी छत्र छाया बन मुझ पर छा जाओ अपने बिस्तर के चारों ओर मैं बाबा की उपस्थिती अनुभव करती हूँ बाबा के प्रकाश की किर्णे चत्र छाया के रूप में मेरी चारों ओर छा रही है इस चत्र छाया के नीचे मैं भूवत और भविश्य के विचारों से मुक्त हो जाते हूँ और एकदम हलकी होकर बाबा की गोद में गहरी नीद में सो जाते हूँ करदा हूँ सक्षी बाबा की बाबा की हूँ झाल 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 मिशा के जेला में विश्राम के लिए मुक्त दगन को जाए अपने परंपिता की पावन गोद में हम निश्चिन्त सो जाए सो जाए सो जाए मिशा की बेला में विश्राम के लिए मुक्त दगन को जाए अपने परंपिता की पावन गोद में हम निश्चिन्त सो जाए सो जाए सो जाए सो जाए सो जाए सो जाए ओं शांति शांति ओं शांति ओं शांति ओं शांति ओं शांति का मंत्र गोजे चलती साथो में परंशाति आनंद उपजे नेरी आधों में बाबा की आदों में प्यारी से बातों में निश्चिन्त सो जाए सो जाए सो जाए सो जाए आओ समेटे दिन भर के पर्मों में प्याए का इस्ता इश्वर का धन्यवात करे हम चले संपर्मों के पार सिथ का छुला सिथ दुन की दिद्राव बाबा का उसुद पाजाए पाजाए सो जाए सो जाए सो जाए सो जाए सो जाह सो सो बाबा की मुसे का ननो है दिव्य है उनको दुना अर्मा की मुठी मन का है परम्पिता का प्यार हाथ रखे गरदानी अनुभव भू रुहाने सत्यु प्रभात पाजाए सो जाए सो जाए सो जाए सो जाए सो जाए निशा की दिला में विश्राम केले मुक्त दगन को जाए अपनी तरव पिता की पावन भूग में हम निश्चिंत सो जाए सो जाए सो जाए सो जाए से शोड़, सोड़ जोड़, कुट हुग ये चमकीली दुनिया अनोखा जाहा है जादू की नगरी तेरा आसमान ये चमकीली दुनिया अनोखा जाहान है जादू की नगरी तेरा आसमान ओ आया है मन यहां भरके उडान है जादू की नगरी तेरा आसमान ये चमकीली दुनिया अनोखा जाहान है जादू की नगरी तेरा आसमान है जादू की नगरी तेरा आसमान यहां संग में तेरे मैं नुकता आए मूरू यहां संग में तेरे मैं नुकता आए मूरू वतन से तुम्हारे ना जाना है दूर हो रहा है अनुभव यहां सत्यस्वामान ये चमकीली दुनिया अनोखा जाहान है जादू की नगरी तेरा आसमान ओ ओ ओ आया है मन यहां भरके उडान है जादू की नगरी तेरा आसमान सब रूहे यहां पर अमुल्ड रतन सब रूहे यहां पर अमुल्ड रतन निरंतर प्रकाषत यह तेरा वतन मैं भी हूँ यहां पर मैं भी हूँ यहां पर तेरे ही समान ये चमकीली दुनिया अनोखा जहान है जादू की नगरी तेरा आसमान ओ आया है मन यहां भरके उडान है जादू की नगरी तेरा आसमान मन का अम। मन का ये मौन यहां कितना है प्यारा मन का ये मौन यहां कितना है प्यारा साया है मुझ पर यहां हर दम तुम्हारा मैं तो यहां पर मैं तो यहां पर है अनन्त शक्तिवान ये चमकील दुनिया अनोखा जाहान है जादू की नगरी तेरा आसुमान ओ आया है मन यहां भर के उडान है जादू की नगरी तेरा आसुमान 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 झाल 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 मन मन का दर्पण झाल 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 योग के माल पर गम बुला दे तुम्हे आओ पाई बनो राज योगी योग के माल पर गम बुला दे तुम्हे आओ पाई बनो राज योगी एक जुनिया नई हम दिखाते तुम्हे आओ बनो बनो राज योगी योग के माल पर गम बुला दे तुम्हे आओ आओ पाई आओ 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 Gदे योगी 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 योडंग नई हम इनन susत्ति आज खुश्बू है वाचावरण में है अलो के निमंद्रण पवन में आज खुश्बू है वाचावरण में है अलो के निमंद्रण पवन में साथ को मन के खेड़ की एक खोलो भरो आलंद्रण करण में एक अनुभव नयां कराते तुम्हे आओ भाई बनो राज योगी योग के मार्ग पर बुलाते तुम्हे वो आओ, आओ, आओ मन के खोड़ आओ, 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 आओ आओ, आओ, आओ दो खड़ी जग के बंधन को तोड़ो जोती बिन्दू से संबंध जोड़ो दो खड़ी जग के बंधन को तोड़ो जोती बिन्दू से संबंध जोड़ो आज बेना है मंगल मिलल की जूटी माया के जल जान छोड़ो एक महा जो तिसे मिलाते तुम्हे आओ बेन बनो राज योगी योग के मार्ग पर बुनाते तुम्हे हो आओ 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 योग कांपर घरो जिन्दगी में तुम नहाओ गिनित रोशनी में योग कांपर भरो जिन्दगी में तुम नहाओ गिनित रोशनी में दूर तुमसे रहेगा अंधेला तुम रहोगे सदा चांदी में एक स्वर्गी दर्शन कराते तुम्हे आओ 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 बनो राज योगी योग के मार्ग पर बुनाते तुम्हे ओ आओ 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 हुआ हुआ है हुआ हुआ है जोती बिंदू परमात्मा से है मेरी आत्मा अब चल कर ले मिलन परमानन्द का अनुभव कर तू धन्य बना जीवन लो के आत्मा जोती बिंदू परमात्मा से है मेरी आत्मा अब चल कर ले मिलन अब चल कर ले मिलन अब चल कर ले मिलन प्रभु की प्राप्ति का नूल मंत्र है संपूर्ण समर्पन है आत्मा चल प्रभु को सौप दे तू सारा जीवन ओ देख प्रभु तेरे निकट भी राजे कर ले अभिवादन जोती बिंदु परमात मासे है मेरी आत्मा अब चल कर ले मिलन अब चल कर ले मिलन अब चल कर ले मिलन जोती बिंदु के प्रेम सिंधो में चल आज नहा ले परम पिता का प्रेम पात्र बन कर तू शुगवर पाले किरण किरण को निरख नयन से खोजा मन में मगन जोती बिंदु परमात मासे है मेरी आत्मा अब चल कर ले मिलन परमानंद का अनुभव कर तू परमानंद का अनुभव कर तू धन्य बना जीवन जोती बिंदु परमात मासे है मेरी आत्मा अब चल कर ले मिलन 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 शांति सागर की लहरे जब जब पास में आए ओम शांति शांति सागर की लहरे जब जब पास में आए मन हो शांति तन हो शीतल पावन सुख वरसाए शांति सागर की लहरे चलता चलता उस सागर में चलता चलता उस सागर में जब कोई हो जाए हीरे मोती शिव सागर से वो अनोखे पाए शांति से भर भर नैला शांति सब को लुटाए शांति सागर की लहरे शांति अमरत के सागर में जो कोई गहरा जाए शांति अमरत के सागर में जो कोई गहरा जाए आनन्द के जूले जूले आत्मत्रुप्ति ओपाए पालिया अप जो पाना था फिर वो आत्मा गाए फिर वो आत्मा गाए शांति सागर की लहरे हर लहर में हर पहर में समाया शिव का ख्यान रे हर लहर में हर पहर में समाया शिव का ख्यान रे बेहत अनभव में छुपा है शांति और विश्राम रे सागर में डूबी हर गागर शांति धार वहाए शांति सागर की लहरे जब जब पास में आए मन हो शांत तल हो शीतल पावन सुख वर साए शांति सागर की लहरे जब जब पास में आए ओम संधी ओम संधी Om Shanti Om Shanti Om RamahU योगी पवित्र जीवन कितना सुखद सलोना योगी पवित्र जीवन कितना सुखद सलोना सीचा है जान अमृत से अंतर का कोना पोना योगी पवित्र जीवन कितना सुखद सलोना सीचा है जान अमृत से अंतर का कोना पोना जब से लगन लगी है परते मिला तुभारा होकर बगन मन कहता बाबा तुही हमारा जब से लगन लगी है परचे पिला तुभारा होकर बगन मन कहता बाबा तुही हमारा रभु से महा मिलंपा मन में सदा है कोना सीचा है जान अमृत से अंतर का कोना पोना निष्चित ओर निर्पे ज्यारे है उए जनों में खुषबू पिखेर कायू कोई फूल कंथे को में निष्चित ओर निर्पे त्यारे है उए जनों में खुषबू पिखेर कायू कोई पूल कंथ का में रश्चों को देलते यू जो खेलते जियाना सीचा है जान मृत से अंतर का कोना पोना निर्मर्दन है दिष्चल मदवाणी है रुहानी खुषिया लुटाते सब पर संत अश्च जिंदगानी निर्मर्दन है दिष्चल मदवाणी है रुहानी खुषिया लुटाते सब पर संत अश्च जिंदगानी सीचा है प्रिम जल से हर रूभ को भिगोना सीचा है जान मृत से अंतर का कोना कोना कितना सुखद सलोना सीचा है जान मृत से अंतर का कोना कोना कितना सुखद सलोना तेह की मीटी से बड़ी दूर आओ चले हम अपने घर तेह की मीटी से बड़ी दूर आओ चले हम अपने घर चांदतारों से दूर इन जारों से दूर प्यारा प्यारा लगे है अपना घर देह की मीटी से बड़ी दूर आओ चले हम अपने घर जहां रहे दूर रहते हैं प्यारे प्यारे शिव बाबा जो तीस वर रूप उनका मन में है मेरे जागा सबसे निराला रूप है उनका जग पे है छाया जादू जिनका चांदतारों से दूर इन नजारों से दूर प्यारा प्यारा लगे है अपना घर देह की मीटी से बड़ी दूर आओ छले हम अपने घर शुभ कर्मों की नाओं में बैठें कर ले भव का सागर पार शिव भाबा की गोद में लेतें आंधि तुफां होंगे मेरे पतवार नईया लगेगी अपनी किनारे उनकी ग्रिपा से हो जीवन उधार चांद तारों से दूर इन अजारों से दूर प्यारा प्यारा लगे हैं अपना घर देह की मीटी से बड़ी दूर आओ चले हम अपने घर चांद तारों से दूर इन अजारों से दूर प्यारा प्यारा लगे हैं अपना घर प्यारा लगे हैं अजारों से दूर इन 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 अजारों से दूरों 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 जिल में सितार बन कर उड़के वतन में जाए आये परंपिता से मंगर मिलन बनाए जिल में सितार बन कर उड़के वतन में जाए आये परंपिता से मंगर मिलन बनाए जिल में सितार बन कर जिल में सितार बन कर उड़के वतन में सितार बन कर उड़के वतन में जाए जिल में सितार बन कर उड़के वतन में सितार बन कर उड़के वतन में जाए जली हो वो नीचे देह दुनिया की विस्रि हर गली हो जली हो वो नीचे देह दुनिया की विस्रि हर गली हो सजी आत्मा सजनिया सजी आत्मा सजनिया यही गार गाती जाए आये परंपिता से मंगल मिलन बनाए जिल में सितारे बन करे जली हो वो नीचे देह दुनिया यही आत्मा सजनिया नीले गगन के ऊपर त्यारा वतन यही है मेह फिल रूहानी मनी आये जगमगा रही है मेह फिल रूहानी मनी आये जगमगा रही है आनन्द सिंधु में हम आनन्द सिंधु में हम यहरे समात जाए आये परंपिता से मंगर मिलन बनाये जे में सितारे बन करे जे में आये जाए अव्यक्त है अनुखा अनुभव बड़ा निराला देहत अतीन्तिय सुख चिर शांति प्रेम वाला अव्यक्त है अनुखा अनुभव बड़ा निराला देहत अतीन्तिय सुख चिर शांति प्रेम वाला परमात्म स्मीह आचल से दूर कैसे जाए आए परम्पिता से मंगल मिलन बनाए छे में सितार बनकर उड़के वतन में जाए आए आए परम्पिता से मंगल मिलन बनाए छे में सितार बनकर परम्पिता से चा तप है परम्पिता से billव को अनुभवपों झाल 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 आल झाल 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 आल आल झाल झाल याल झाल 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 आल झाल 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 आल झाल आल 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 हो आल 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 आज आज आल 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 आज आल आ आल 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 हम उड़के चले जाए उस प्यारे से वतन में उस मीखे से वतन में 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 दोपे से वतन में कर दोड़के चले कर दोड़के चले के लिए झाल झाल जाना है वहाँ हम को जहां बापर दादा है जाना है वहाँ हम को जहां बापर दादा है बना है संपूरण हो किया बाबा से वादा है जो बाबा से किया था बाबा दा निभाएंगे हम उड़के चले जाएं वो हम उड़के चले जाएं उसे प्यारे से वतं में उसे नीखे से वतं में करेशन बापित बिश्यू कहों आखते प्राद जाएंगे बाबा को पो हम उसे प्राद का कैर खार चारे मुब्र मिच मापतश सेनातर भीच कि प्रत satisfyल्च में रे बड़के रष्ओन दात ये देह ना यादाए देह धारी ना यादाए ये देह ना यादाए ये पतित पुरानी से हो दुनिया भी ना यादाए यादाए तो बस अपना गोवतन ही यादाए हम उड़के चले जाए उस प्यारे से वतन में उस मी के से वतन में करने पते हो दूए ये पता है ये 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 वादाए कर दो कर दो कर दो ये दुनिया विकारी है इस दुनिया से क्या नेला ये दुनिया विकारी है इस दुनिया से क्या नेला वो नगर हमारी है हमको है बहां रहना हम ज्यान से सजधज के उस नगरी में जाएंगे हम उड़के चले जाएंगे प्यारे से वतन में उस मीठे से वतन में प्यारे से वतन में जाएंगे बतन में है खहर हुए बाबा हमारे लिये हो बतन में है खहर हुए बाबा हमारे लिये कर रहे हैं इंतजार भर ले जाने के लिये आकारी बन करके हम बतन में जाएंगे हम उड़के चले जाएंगे उस प्यारे से वतन में उस मीठे से वतन में हो अव्यात वतन में हम उड़के चले जाएंगे उस प्यारे से वतन में हो उस मीठे से वतन में प्यारे से वतन में हो जाएंगे झाल झाल बापा तेरे हम रहे यही जिन्दगी का सार है बापा तेरे हम रहे यही सिन्दगी का सार है इस भरे संसार में तेरा प्यार ही आधार है बापा तेरे हम रहे प्राणों में बस तु है बापा और न दूजा कोई प्राणों में बस तु है बापा और न दूजा कोई स्वर जो तुमने दे दिया है कानों में गुंजा वही बापा तु ही एक जिस पर बचों का अधिकार है बापा तु ही एक जिस पर बचों का अधिकार है बापा तेरे हम रहे हमने ढूंडा आप जैसा बाप कोई न मिला हमने ढूंडा आप जैसा बापा कोई न मिला जिसको अपना कह सके ऐसा ही तेशी न मिला हमको बाबा न मिला तुझ में अपनी बस्ति देखी तू ही बस संसार है बाबा तेरे हम रहे अपना प्यारा करके हम को जग से न्यारा कर दिया अपना प्यारा करके हम को जग से न्यारा कर दिया जो न दुनिया दे सकी बाबा वो तूने दे दिया जो न दुनिया दे सकी बाबा वो तूने दे दिया ये रिदय गाता है प्रतिपल बस तेरा उपकार है बाबा तेरे हम रहे यही जिन्दगी का सार है इस बरे संसार में तेरा प्यार ही आधार है बाबा तेरे हम रहे हम सभी अत्माई कितने भग्यवान है जब सारा संसार सोया हुआ है हम चले हैं प्रभु मिलन करने इस वर ये सुख पाने अपनी जोली वरदानों से भर ले मैं चमकते हुई मनी भ्रकुटी की कुटिया में विराज़ान में तेजस्वी आत्माँ प्रकुटी की कुटिया में करक कहें दुटुटी की का loaded आत्माँ नपकत्रवी में प्रकुटी दारी अदो प्रकुटी medium प्रभुटी प्रतम्प्राओन मैं स्वाराज धिकारी प्रकुटी सेंगासन पर विराजमान हमें आत्मा शान्त स्वरूप मुझसे जारो और शंती की किरने फैल रही है मैं श्यान्त हूँ बहुत श्यान्त हूँ इस देहे से अलग पूरी तरह डिटैच्च यह देहे जैसे की है ही नहीं मैं सुक्ष्वरूप हो मैं संपूर्ण सुखी हूँ बाबा आपको पकर मैं बहुत सुखी हूई मैं अटमा मैं अटमा परम पवित्र हूँ मुझसे चार और पवित्रता की सफेद किरने फैल रही हैं मैं संपूर्ण पवित्र हूँ मैं पवित्रता का सुर्य हूँ मैं पवित्रता का सुर्ण मैं आत्मा पॉइंट ओफ एनर्जी शक्ति स्वरूप मास्टर सर्व शक्तिवान हूं मुझसे चारो और शक्तियों की किरने फैल रही हैं अब मैं आत्मा इस देश से निकल कर ओपर की ओग चलते हूं तेजस्वी किरने चारो और फैलाते हुए मैं जा रही हूं अपने घर की ओर पाँचदी श्यंती धाम यह मेरा घर चारो और यहां अपार श्यंती है मैं अपनी मूल इस्थिती में हूं मुक तोर संपुर्ण हूं श्यंती धाम की समस्यंती मुझ में समा रही है दीप साइलेंस में आपिए आपदीत मुक तोर संप्स्टार मुक तोर संप्स्टार उपर हैं श्यंति के सागर्शिवाबा उनसे निकली हुई श्यंति की तरंगें मुझ पर पड़ रही है परमात्म श्यंति मुझ में समा रही है श्यंति मुझ में समा रही है कर दो कर दो कर दो कर दो सामने है ग्यान सूरिए मैं उनकी किरनो के नीचे किरने। यहां से मैं आत्मा वापिस आती हूँ और मैंने प्रवेश कर लिया अपनी इस देहे में पुने मस्तक सिंगासन पर मैं मस्तर सर्व शक्तिवान तिरान बाबा का आहवान करते हैं हे सर्व शक्तिवान हम आपके प्यारे बच्चे आपका अहवान कर रहे हैं अपना धान छोड कर हमारी चत्र चाय बन जाओ सर्व शक्तिवान हमारा निवंत्रन सुनकर अपनी थे जस्वी किरने चारो फैलाते हैं नीचे उतरने लगे धीरे धीरे नीचे आ रहे हैं आगे हमारे सिर के ऊपर नीचे मैं सिर्शक्ति मास्टर सार्व शक्तिवान और सिर के ऊपर सर्व शक्तिवान चत्र चाया लगे हमारे सिर्शक्तिवान लगे हमारे सिर्शक्तिवान अपर्ण अपर्ण झाल झाल सर्व शक्तिवान सिर्कियो उपर बेहद की छत्र छाया उनकी सक्तियों की किर्णे मुझ में समा कर जारो और फैल रही है झाल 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 के लाद झाल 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 यहां से अब हम चलते हैं, पहले जलम में, आत्मा, मैं उड़ चली, देव लोक में, यह मेरा पहला जन्म, देव स्वरूप, सिर परडवलताज, कंचन काया, मैं सरवन संपन्न, संपूर निर्विकारी, चारो ओर, प्रकर्ती का अतुल दिये, संदर दिये, दूर दूर तक चमकते हुए सोने हीरो के महल, चहोर विचरन करते देव गर्ण, हवाओं में भी सुगन्त, सुक्ष्यांती पवित्रता और संपन्तास युक्त संसार, मैं विश्वराज अधिकारी, सिंघासन कर्विराजमान, पज्या स्वरूप में, पज्या स्वरूप में, मैं वेग्ण विनास गडेंस या सिव सक्ति अस्ट वुजाधारी देवी मंदिर में इस्थित सामने खडे हजारो भक्त गुनगान कर रहे हैं वेदेवी तुमसुर्शंगारिनी हो विद्यदायनी हो भाग्यविधाता सिद्धी दाता हो सबके मनों कामनाई फून करने वादी हो वेदे वेदे नए में आ किे वेदेश थोई instantly आ तुम्यविदा चुम सबस्टा में हो सबस्टी c हे देव, आप्वेग्न विनासको, सिद्धी विनायको, विद्यापती हो, सामने खड़े हजारो भक्त, हमारे स्वरूप का दिदार कर रहे हैं, मस्तक से लाइट निकलती है, सभी भक्तों पर पड़ रही है, जैजैकार कर रहे हैं, जैजैकार कर रहे हैं, प्राम्मान स्वरूक इस अंसार में सबस्य अधीक भाग्यवान इस्वर्य सुखों से योग्त परमात्न प्रेम में लेन परमात्न पालना में पलने वाली आत्मा स्रेष्ट परिष्टा स्यमक्ति हुई मनी प्रकास की काया में विराजमान मैं डबल लाइट लाइटाओ वरिष्टा अंगंग से लाइट की केरने फैल रही हैं मैं पवित्रता का फरिष्टा हूँ धर्ती से उपर संसार से पूर्णतया डिटेच परम्धाम में पवित्रता के सागर बाबा अ हूँ अ हुआ झाल झाल उनकी पवित्र किर्णे सफेद किर्णे मुझे परपड़ रही है उपर से पवित्र किर्णों की जैसे की बरसाथ हो रही है किर्णे मुझे बरसाथ हो रही है किर्णे बरसाथ हो रही है किर्णे मुझे बरसाथ हो रही है झाल झाल कर दो कर दो अब मैं फरिष्टा उड़ चला सुक्स मुलोक में आकास के उपर यवारीश तो छुड़ टुड़ तो नड़िए वपरीश तो में तो नड़। चारो ओ सफेद प्रकास सामे भाप दादा ब्रम्मा बाबा की अंग अंग से प्रकास फैल रहा है उनके मस्तक में ज्ञान सूरिये शिवावा चमत रहे हैं कर अधिया धम बादा प्रकास बादा शार के अंग से अंग सब्से हैं बादा नाख और सकता रहा है बादान से प्रकास सामेप़ा को बादा रहा ही तुछ बावाद रस्ती दे रहे हैं अब सारी संसार को दरश्टी दे गलोब को दरश्टी दे बावा ने अपनी हजार भुजाओं की छत्र छाया मेरे सिर के उपर लगा दी है बावाद रस्ती दे रहे हैं अब सिर पर अपना हाथ रखा उनके हाथ से शक्तियों के वाइब्रेशन्स मुझ में समाने लगे मस्तक पर दिलक लगाया और वर्दान दिये बच्चे सदा सुखी भव माया जीत भव विजयी भव स्रेश्त योगी भव सफलता मोर्त भव द्रश्ती दे रहे हैं पुने सिर पर हाथ रख कर बोले बच्चे तुम साधारन नहीं हो मेरे द्वारा चुने हुई महान आत्मा हो तुमारा जन्म ही महानकारियों के लिए हुआ है तुम इस रश्ती के स्रंगार हो जहान के नोर हो मैंने तुम्हे अपनी सारी शक्तियां ब्रदान की हैं तुम मास्टर सर्व शक्तिवान हो माया से और समच्याओं से बहुत अधिक शक्ति शाली हो मैंने तुम्हे वर्दान दे दिया है तुम विग्न विनासक हो जहां भी तुम्हारे कदम पड़ेंगे वहां सभी के विग्न नास्ठ हो जाएंगे तुम्हारी दर्ष्टी दुसरों को विग्नों से मक्त करेगी तुम विजय रतन हो तुम तो माला के ऐसे मन के हो जिन्हें इस्मरन करके भग्त भी समस्याओं से मक्त हो रहे हैं तुम पवित्रता की देवी हो पवित्रता की फरिष्टे हो प्रकरती के मालिक हो ये प्रकरती तुम्हारे वाइब्रेशन्स की वैसे ही इंतजार करती है जैसे प्यासा मनुश्य पानी का तुम वही हो जिनकी मंदिरों में पूजा हो रही है तुम विश्व कल्यान कारी हो सब के पूर्वज हो बाप समान हो बचे तुम साधारन नहीं हो बहुत महान हो दर्ष्टी दे रहे हैं मुश्क्रा रहे हैं भावा को सचे मन से सुक्रिया करेंगे हे प्रानेश्वर हे खुदा दोस्त आपको पाकर हम धन्य धन्य हो गए आपने हमें अपार सुख दिये आप आये स्वरक की बादसाह सुगात में लाये आपने हमें ज्ञान का तीसरा नेत्र दिये जीवन की यात्रा पर हम अकेले थे आप हमारे साथी बन गए आपने हमें जीना सिखा दिया शक्तियों और वर्दानों से हमारी पालना की आपको कोटी कोटी बार शुक्रिया बाबा मुस्क्रा रहे हैं दरस्टी दे रहे हैं और सामने से जान सूरिय की केरने मुझ पर पड़ रहे हैं ओम सेंदी ओम सेंदी मुझ तरस्टी दके रहे हैं अजय कीपाल इंदी रहे रहे हैं आप आप ओम आप तारों से सजे गगन जैसे फूलों से सजे चमन जैसे खुशबू से सजे पवन जैसे तुम से सजे जीवन ऐसे मेरे बाबा, मेरे बाबा, मेरे बाबा, प्यारे बाबा तारों से सजे गगन जैसे फूलों से सजे चमन जैसे खुशबू से सजे पवन जैसे तुम से सजे जीवन ऐसे मेरे बाबा, मेरे बाबा, मेरे बाबा, प्यारे बाबा मेरे बाबा, मेरे बाबा, मेरे बाबा सिखी आश्रिंगा, दिया देव्य गुणों का हार ओ सज भावों सिखी आश्रिंगा, दिया देव्य गुणों का हार दिल दख्त पे हुए सवार, पार्ता जोते लग उपहार मन महके मधवन जैसे, तुलसी से सजी आंगन जैसे, खुश्वू से सजी पवन जैसे, तुम से सजी जीवन ऐसे मेरे बाबा, प्यारे बाबा, शिव बाबा, मेरे बाबा मेरे बाबा जहरी पे चमक है रुहानी, आखों में लिखी है कहानी और मन में है भीत पुरानी, और दिल में छबी है सुहानी मस्तक पे सजी चंदन जैसे, हाथों में सजी कंगन जैसे खुश्वू से सजी पवन जैसे, तुम से सजी जीवन ऐसे मेरे बाबा, प्यारे बाबा, शिव बाबा, मीठे बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा दिवास है कल्यान किया है गंगा पावन जैसे सागर में है रतन जैसे खुषबू से सचे पवन जैसे तुमसे सचे जीवन ऐसे मेरे बाबा मेरे बाबा, शिव बाबा, प्यारी बाबा, मेरे बाबा प्यारी बाबा, शिव बाबा, मेरे बाबा बाबा बुला रहे हैं बच्छों बतन में आओ अब मुझे को न बुला उ तुम मेरे पास आओ बाबा बुला रहे हैं बच्छों बतन में आओ अब मुझे को न बुला उ तुम मेरे पास आओ कर दो दुखियों की चीत कारे क्या तुम तलक न आई क्या भकों की पुकारे पढ़ती नहीं सुनाई दुखियों की चीत कारे क्या तुम तलक न आई क्या भकों की पुकारे पढ़ती नहीं सुनाई उनको दरश दिखाओ अब कुछ तरस तो खाओ बाबा बुला रहे हैं बच्चों वतन में आओ अब मुझे को न बुलाओ तुम मेरे पास आओ जब जब मुझे बुलाया तब तब में पास आया सर्वस्वफ न देकर बादा हर इतनी भाया जब जब मुझे बुलाया तब तब में पास आया सर्वस्वफ न देकर बादा हर इतनी भाया मेरे समान बनकर तुम भी वादा निभाओ तुम भी वादा निभाओ बाबा बुला रहे हैं बच्चों वतन में आओ अब मुझे को न बुलाओ तुम मेरे पास आओ तुम भी वादा निभाओ मैं पास में तुम्हारे आता रहूंगा कब तक इंतजार में बतन में करता रहूंगा कब तक मैं पास में तुम्हारे आता रहूंगा कब तक इंतजार में बतन में करता रहूंगा कब तक अब देर ना लगाओ आओ बतन सजाओ आओ बतन सजाओ बाबा बुला रहे हैं बच्छो बतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ बाबा बुला रहे हैं बच्छो बतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ बाबा बुला रहे हैं आज भी देते हो बाबा आज भी देते हो बाबा पाल ना साकार की आज भी देते हो बाबा पाल ना साकार की भर की जाते सब यहां से जोनी तेरे प्यार की आज मेरे देते हो बाबा पाल ना साकार की आज मेरे देते हो बाबा पाल ना साकार की बच्चों के उपर हर पर तेरी ही छत्र छाया है साकार कहां अयक कहां कोई ना अंतर खाया है तुमसे पाई द्रिष्टी हमने द्रिष्टी हमने शिव निराकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की साधना और शिक्षा वही है बधुबन की हर रीत वरी सबके दिलों में पर रही है बाबा तुम्हारे प्रेत वरी तुमसे ही है जीवन में जीवन में जीवन में खुशिया सारे संसार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की सीवा में सैदा साथ का अनुभर सबको कराते रहते हो अफ्यक्त रूप से भी बाबा बर्दान देते रहते हो बस उन्धरा पे गूँज रही गूँज रही गूँज रही मही मा तेरे उपकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की भर के जाते सब यहां से जोनी तेरे प्यार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की पालना साकार की पालना साकार की फालना साकार की अज भी चनो से बाबा आज भी एना साकार की ड़ी हम खुश नसीब कितने प्रभु का मिला सहारा हम हो गए उसी के हम हो गए उसी के वो हो गया हमारा हमारा हम खुश नसीब कितने प्रभु का मिला सहारा हम हो गए उसी के हम हो गए उसी के वो हो गया हमारा हमारा हम खुश नसीब कितने प्रभु का मिला सहारा हर रोज वो सवेर आकर हमें जगाता मेरे लाड लो उठो कहे बड़े प्यार से उठाता हर रोज वो सवेर आकर हमें जगाता मेरे लाड लो उठो कहें बड़े प्यार से उठाता क्या सोते जगते हर पल देखूं वही नजारा हम हो गये उसी के हम हो गये उसी के वो हो गया हमारा हमारा हम खुश नसीब कितने प्रभु का मिला सहारा सद ग्यान के लुटाएं हम पर वो ही रे मोती मेरी ही एक की क्या जग की जगाएं जोती सद ग्यान के लुटाएं हम पर वो ही रे मोती मेरी ही एक की क्या जग की जगाएं जोती हम हर कदम पे देता शिक्षाओं का इशारा हम हो गये उसी के हम हो गये उसी के वो हो गया हमारा हमारा हम खुश नसीब कितने प्रभ का मिला सहारा नजरों से तूने मेरी तस्वीर है सजाई जनम जनम की सुन्दर तकदीर है वनाई नजरों से तूने मेरी तस्वीर है सजाई जनम जनम की सुन्दर तकदीर है बनाई आंगन में मन के मेरे जननत को है उतारा हम हो गये उसी के हम हो गये उसी के वो हो गया हमारा हमारा हम खुश नसीब कितने प्रभ का मिला सहारा हम हो गये उसी के हम हो गये उसी के वो हो गया हमारा हमारा हम खुश नसीब कितने प्रभ का मिला सहारा हम खुश नसीब कितने प्रभ का मिला सहारा हम खुश नसीब कितने हम खुश नसीब कितना रहार झाल, झाल, झाल. भगवान तुम्हारा ग्यान सिमर कर मन बेहद हर शाता है आनंद मगन आतम पंची आनंद मगन आतम पंची अंबर में कहीं खो जाता है भगवान तुम्हारा ग्यान सिमर कर ये परम व्यान अब तक न पढ़ा ना लिखा गया है किताबों में भगवान पढ़ाएंगे सम्मुख सोचा ना देखा खावों में प्रभु मिलन का ये प्यारा अनुभव शब्दों में कहा नहीं जाता है भगवान तुम्हारा ग्यान सिमर कर सागर की तुम्हारा ग्यान सिमर कर लहर लहराती है मुरले की मीठी तानों में ये इंद्र धनुष के रंगों से भरती है उमंगे प्राणों में तन सिहर सिहर मन मचल मचल हर पल तेरे गुण गाता है भगवान तुम्हारा ग्यान सिमर कर अनमोल वचन ये मधुर कथन पावन पावन मन भावन है विश्वास चमकता जीवन में मन आंगन में सुक सावन है आखों में लाखों चमन खिले खुश्वों से जहां भर जाता है भगवान तुम्हारा ग्यान सिमर कर मन वे हद हर शाता है आनंद मगन आतम पंची आनंद मगन आतम पंची अंबर में कहें खो जाता है भगवान तुम्हारा ग्यान सिमर कर यही है तमन्ना बने बाबा तुम्हारा चले साथ घर को घड़ी ऐसी आए यही है तमन्ना बने बाबा तुम्हार चले साथ घर को घड़ी ऐसी आए हमें तो अतन की बहुत याद लाए हमें तो अतन की बहुत याद लाए हमें तो अतन की बहुत अतन की बहुत लाए किस काम की है पुरानी ये दुनिया बड़ी प्यार है वो मिराकारी दुनिया विदे ही बनेंगे प्रभू संच लेंगे परम शातिया आनंद अनुभा करेंगे देखो इशारों से कोई बुलाए हमें तो अतन की बहुत याद लाए हमें तो वतन की बहुत याद लाए मुद्दत है तो अतन की बनेंगे प्रभू संच लेंगे हैं गुजरी बिछडे वतन को मिला क्या यहां पर लगा करके मन को यह तुमने बताया हुआ खेल पूरा जगत का यना तक रहा न अधूरा यहां की नशे कोई अब जी को भाए हमें तो वतन की बहुत याद लाए हमें तो वतन की बहुत याद लाए हमें अधन प्रभाए अधन तो राओ यहां प्लाव हमें खेलो यहां रहां गात्त हमें बहुत यहां वतन की बहुत यादों में बाबा तेरे मन मगन हो बूला हो संसा बूला ये तन हो तभी पुष्प वर्शा हो गूंजे बधाई उड़ो प्राण मेरे चलो ले विदाई परिष्टों की मैं है फिल है आँखे पिछाए हमें तो वतन की बहुत याद आए यही है तमन्ना बने बाबा तुमसा चले साथ घर को घड़ी ऐसी आए हमें तो वतन की बहुत याद आए हमें तो वतन की बहुत याद आए हमें तो वतन की बहुत आए पिश्वर अपने साथ है दरने की क्या बात है सदा सफलता साथ हमारे सदा सफलता साथ हमारे हाथ में उसके हाथ है इश्वर अपने साथ है करने की क्या बात है सदा सफलता साथ हमारे हाथ में उसके हाथ है पिश्वर अपने साथ है दरने की क्या बात है समय से पहले भाग के से ज्यादा बोलो किसने पाया है तेरा था जो तुझे मिला है कोई तो छीन न पाया है जीवन प्रभु सौगात है तिर काहे तिक रात है सदा सफलता साथ हमारे सदा सफलता साथ हमारे हाथ में उसके हाथ है इश्वर अपने साथ है दरने की क्या बात है जिसके नाम से कितनों के ही बिगडे काम तो बन जाते जिसकी याद से जनम जनम के कष्ट सभी मिट जाते जिसके नाम से कितनों के ही बिगडे काम तो बन जाते जिसकी याद से जनम जनम के कष्ट सभी मिट जाते सामने वो दिन रात है यार की वर सात है सदा सफलता साथ हमारे सदा सफलता साथ हमारे हाथ में उसके हाथ है इश्वर अपने साथ है दरने की क्या बात है इश्वर अपने साथ है दरने की क्या बात है इश्वर अपने साथ है दरने की क्या बात है आ, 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 नई सुबह की नई किरन चलो रे पंची पार गगन नई सुबह की नई किरन चलो रे पंची पार गगन बिखरा करके किरन किरन बुला रहा है ओ प्राण धन नई सुबह की नई किरन नहीं देह ना देह कमान ना तो दुनिया का है ध्यान आय प्रभु में खो जाएं हो जाएं हम एक समान महा मिलन की लगी लगन आओ कर ले प्रभु मिलन आओ कर ले प्रभु मिलन दूर जगत से बहुत ही दूर अपना बतन निराला है है अनंत आव्यक्त यहां प्यास मुझे सुख मिला सधन आओ कर ले प्रभु मिलन आओ कर ले प्रभु मिलन मन ही मन में मुलाकाती हो रही है मीठी बाती हो रही है मीठी बाती परम जोती से जोती की स्नीह भरी ये बरसाती स्नीह भरी ये बरसाती बरस रहा है सुख सावन आओ कर ले प्रभु मिलन आओ कर ले प्रभु मिलन परम शांति पाए विश्रा संकल्पो को मिला विरां परमानंद समाया है कितना प्यारा शानति था कितना प्यारा शानति था अंतर मन बन कया सुमन आओ कर ले प्रभु मिलन नई सुबह की नई किरन चलोरे पंची पार जगन नई सुबह की नई किरन चलोरे पंची पार जगन बिखरा करके किरन किरन बुला रहा है ओ प्राण धन आओ कर ले प्रभु मिलन आओ कर ले प्रभु मिलन आओ कर लेखरा जो प्रभु मिलन आओ कर ले प्रभु मिलन आओ कर ले जग्तर। अम्रित बेला शुद्ध पवन है मेरे लाड़ लो जागो अम्रित बेला शुद्ध पवन है मेरे लाड़ लो जागो अखे आँखोलो शिव शिव बालो अखे आँखोलो शिव शिव बालो बच्चों आलस त्यागो मेरे लाड़ लो जागो अम्रत बेला शुद्ध पवन है मेले लाड़ लो जागू मुरली के स्वर मदूर मिले है मदू बन के भी फूल किले है मुरली के स्वर मदूर मिले है मदू बन के भी फूल किले है धरती जागी अंबर जागा धरती जागी अंबर जागा तुम भी लाड़ लो जागो मेले लाड़ लो जागो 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 डाल डाल पर पंचे बोले कानों में अम्रित रस घोले डाल डाल पर पंचे बोले कानों में अम्रित रस घोले प्रभू मिलन का यही समय है प्रभू मिलन का यही समय है ब्रह्म मोहूरत है जागो मेरे लाड़ लो जागो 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 सोबत है सो खोवत है जागत है सो पावत है जागत है जो पावत है बाबा की प्यारी वाने सुन बाबा की मिठी वाने सुन प्यारे बच्छो जागो मेरे लाड लो जागो अम्रित बेला शुद पवन है मेरे लाड लो जागो अक्या खोलो शिव शिव बालो बच्छो आलत त्यागो मेरे लाड लो जागो मेरे लाड लो जागो मेरे लाड लो जागो मेरे लाड लो जागो शिव बाबा को याद कर जी भर उसको प्यार कर सांसों को आबाद कर ले मेरे मना शिव बाबा को याद कर जी भर उसको प्यार कर सांसों को आबाद कर ले मेरे मना आया है लेके जूमती बहारे विंजिंपरस्ती स्नेह की फुहारे रंग निराला है रूप सलोना दिल चाहि उससे जुदा कब न होना अपना इंतजार कर बैठना हिम्मत हार कर प्रभ का तू दीदार कर ले मेरे मना शिव बाबा को याद कर जी भर उसको प्यार कर सांसों को आबाद कर ले मेरे मना यादों की लहरों में जो लहराए एक अलाग एक सुख वो पाए दे शुली को काटा कर दे काटे को जूही परवत को राई कर दे राई को रूही दिल ही दिल में बात कर पन में मुलागात कर खुद को तू आजाद कर ले मेरे मना शिव बाबा को याद कर जीभर उसको प्यार कर सांसों को आबाद कर ले मेरे मना सांसों को आबाद कर ले मेरे मना सांसों को आबाद कर ले मेरे मना चलो हम चले पांच तू आप तू के पार जहां रहते हैं शिव बाबा हमारे मिले हम गुनों के भंडारी से जाके लूटे उनी से अलोखे नदारे चलो हम चले हमें बिंदू से रूप में है समाना करे से वा सब की ये बाबा का कहना मिरा लिये शक्ति है दुनिया को देना बतन में खरे बाब दारा कुपारे पी जलो हम चले पांच तू के पार जहां जहते है शीव बाबा हरारे चलो हम चले करे आज पावन ये संक अप अपना भरे योग किर ने ये बाबा का कहना रुहानी चमत से जहां को सजाना दे उनको सहाना जो है बेकारे चलो हम चले आज ततू के पार जहां जहते है शीव बाबा हरारे चलो हम चले हमें छोड अव गुण है वनना परिष्टा हमें छोड अव गुण है वनना परिष्टा अव गुण है बनना परिष्टा करें बिंदु के साथ प्यारा सारिष्टा सभी बातों को भूल बन याद रखता इसी देह से सर्ब बन जाए नारे चलो हम चलें पांच तत्वू के पार चलो हम चलें पांच तत्वू के पार जहां रहते हैं जिव बादा हरारे चलो हम चलें पांच तत्वू के पार चलो हम चली पाँ चलो हम की पाँ चलो हम की पाँ चलो हम की पाँ डिख जह दो कि शॉटा हम चलो हम की पाँ जिल में सितार बन कए उड़ के वतन में जाए आए परंपिता से मंगर मिलन बनाए जिल में सितार बन कए उड़ के वतन में जाए आए परंपिता से मंगर मिलन बनाए जिल में सितार बन कए परंपित कर दो जिल में सितार बन कंए आए परंपिता कque अजendoल बनाए दिल में सितार बन के ऊए जान में सितार बन करके वतनाए इस जाए ठस सा दिल में सितारीák मिजभाल से निकर कर फुल जड़ियां उड़ चली हो वो नीचे देह दुनिया की विसरी हर गली हो मिजभाल से निकर कर फुल जड़ियां उड़ चली हो वो नीचे देह दुनिया की विसरी हर गली हो सजी आत्मा सजनिया सजी आत्मा सजनिया यही गार गाति जाए आये परंपितासे मंगर मिलन बनाये जिल में सितारे बन कहे कर दो पर गाही जात्त है जाएंने तैना टॉक्हा थो यह के दोड़ ofere नीले गगन के उपर त्यारा वतन यही है मेह फिल रुहा निमनी आये जगमगा रही है नीले गगन के उपर त्यारा वतन यही है मेह फिल रुहा निमनी आये जगमगा रही है आनन्द सिंधु में हम आनन्द सिंधु में हम गहरे समात जाये आये परंपिता से मंगर मिलन बनाये जे में सितारे बन कए आनन्द सिंधु में आये जगमगा रही है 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 अप्यक्त है अनुखा अनुभव बड़ा निराला देहत अतिन्दिय सुख चिर शांति प्रेम वाला अप्यक्त है अनुखा अनुभव बड़ा निराला देहत अतिन्दिय सुख चिर शांति प्रेम वाला परमात्म स्मीह आचय परमात्म स्मीह आचय से दूर कैसे जाए आए परम्पिता से मंगल मिलन बनाए छे में सितारे बनकर उड़के वतन में जाए आए परम्पिता से मंगल मिलन बनाए छे में सितारे बनकर आए परम्पिता से मंगल मिलन बनाए आए परम्पिता से मंगल मिलन बनाए मंतन चलो मनाने रभू मिलन मिला वतन का थुलानी मंतन चलो मनाने रभू मिलन बनके फरिश्टे गाते हैं हसते हम तो चले हैं हो के मगन मिला वतन का थुलानी मंतन चलो मनाने रभू मिलन वहां न कोई समख सिमा न दे है दुनिया का कोई बंधन बड़ी सलोनी मधुर शांती है ये संझे जाने हमारा ही मन हजारों आए सभी समाए रभू का दिल है बड़ा गगन मिला वतन का थुलानी मंतन चलो मनाने रभू मिलन वतन से करते प्रभू इशारे आओ मेरे लाड़ लो पुकारे बाहूं में मेरी आक समाओं मेरे जी जैसा स्वरूप थारों उनके ही संग में रूहानी रंग में रंग के चलेंगे लगी लगन मिलावतन का खुलानि मंत्रन चलो मनाने रभू मिलन मिलन की अनुहती एक पल की देती है क्रेती युगों युगों गी ये सुख का संसार ही अलग है परम पिता से परम सुखों की सभी शक्रियां अतिंद्रिय सुख मिले खजाने हमें सकन मिलावतन का खुलानि मंत्रन चलो मनाने रभू मिलन बनके फरिश्टे काते हसते हम तो चले हैं के मगन मिला वतन का खुलानि मंत्रन चलो मनाने रभू मिलन चलो मनाने रभू मिलन चलो मनाने रभू मिलन चलो मनाने रभू मिलन चलो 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 मिलन आप द्रिष्टी यूही देते रहवा आप द्रिष्टी यूही देते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं आप दिष्टी यूही देते रहो बाबा हो गए अपनी हाल ये नैना बाबा अपती रुहानी नजरों से पालिया है मुझे था जो पाबाबा ये आबाज निकले अंतर से आप शक्तियों ही भरते रहो बाबा इस देह की दुनिया से उड़ जाओं आप दिष्टी यूही देते रहो बाबा शुक्रिया आपका लाख बाबा आपने हमको दिल से अपना लिया प्यास जन्मों की अब बुझ गई है अपनी नजरों में हमको बसा जो लिया आप आके यूही मिलते रहो बाबा बनके जन्नत की खुश्बू बिखर जाओं आप दिष्टी यूही देते रहो बाबा हर कल्प यूही मिलते रहेंगे प्रीत की डोरे ऐसी है बांधी आपसे दूर ना रह सकेंगे आए माया की कितनी भी आंधी प्यार की वर्शा करते रहो बाबा मैं स्मीह के मूती से बर जाओं मैं स्मीह के मूती से भर जाओं आप दिष्टी यूही में ते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं सुख सागर में गहरे उतर जाओं हूँ पल के ना पल भर बंद मेरी हूँ पल के ना पल भर बंद मेरी इन लहरों को दामन में भर जाओं सुख सागर में गहरे उतर जाओं इन लहरों को दामन में भर जाओं कर्या वार में ख्यास ठेक्द चिर नाट युल जए रहरों को वहरे ओ। वहरों को दामन में भर जाओं रहों को दामन में गहरे उतर दामन को कर दो कर दो मन पंची तू उड़ जा वतन में रुत है ये प्रभू मिलने की मस्त पवन है मेह का चमन है मस्त पवन है मेह का चमन है बेला है मंगल मिलने की मन पंची तू उड़ जा वतन में रुत है ये प्रभू मिलने की मस्त पवन है बादल की छांसे तारों के गाउं से पार चला जा जग की हवाउं से छोड के पीछे नील गगन को ये खड़ी है प्रभू मिलने की मन पंची प्रभू मिलने की हज़ी खड़ी आड़ी। भूले किसारे जग का कर्शन तोड के छूठे देह का बंधन उड़ जा फ्रेम के पंख लगाकर दिल में लगन अब मिलने की मन पंख ली मन पंख लूठे सुख में आँ हम खो जाएं परम पिता से आनंद पाएं परम पिता से आनंद पाएं प्रभू मिलन के परम सुखों से कर्या खिलती है तन मन की मन पंखी तू उड़ जा वतन में रुत है ये तभू मिलने की मस्त पवन है मेह का चमन है बेला है मंगल मिलने की मन पंखी तू उड़ जा वतन में रुत है ये प्रभू मिलने की मन पंखी प्रभू मिलने करें रुत है करें रुत है रुत है करते हैं संगम युग के शिव से मिलन मनाने वर्दानों से भरकर जोली जन जन को लुटाने शिव से मिलन मनाने चले फरिष्टे संगम युग के शिव से मिलन मनाने वर्दानों से भरकर जोली जन जन को लुटाने शिव से मिलन मनाने चले फरिष्टे संगम युग के शिव से शिव से शिव से न जन को लुटे अधिकारी सजे गुणों से आज शिद के शक्ती के अधिकारी सजे गुणों से आज सुख मन साए हर प्राणी में देलों करकर ते राज सुख बर साए हर प्राणी में देलों करकर ते राज चले पहन के दिंब्या गहने हर बर को हर शाने वरदारों से भर कर शोले जन जन को लुटाने शिव से मिलन मनाने चले फरिष्टे संगन युग के हाह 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 आदे इंद्रिय सुख में जूमें हर दुख से हो तू अति इंद्रिय सुख में जुमें हर दुख से हो दूर चलते जाए वो मलज को गुणों से हो भरबूर चलते जाए वो मलज को गुणों से हो भरबूर कमल समार बने इस जग में शिव के वो परवाने गरदारों से घरकर छोली जरजन को लुटाने शिव से मिलन मनाने चले परिष्टे संगाम युग के कर दो भरबूर हुआ कर दो अगा हुआ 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 है हुआ है हुआ है कि अ अजय कर दो, प्रोग, अजय कर दो, यह वह जो भूद आ, आ बाखने बनके बाबा आपके हर कितने धनवान हुए बनके बाबा आपके हर कितने धनवान हुए दिल का नाता जुडा जब से हर गंसे अंजान हुए बनके बाबा आपके हम कितने धनवान हुए बेपनाता जुडा जब से हर गंसे अंजान हुए बनके बाबा आपके हम कितने धनवान हुए बनके बाबा आपके हम कितने धनवान हुए सुख मिला शती मिली मिली है राखों खुशिया सुख मिला शती मिली मिली है राखों खुशिया जैसे हो तागुलों से गुर्शन योही सजी हमारी दुनिया नजरों से तेरी नजर मिली तो हम कितने निहान हुए बनके बाबा आपके हम कितने धनवान हुए बनी हसी तकदीर हमारी आपके जो करीब आए बनी हसी तकदीर हमारी आपके जो करीब आए हाथों की बदली लकीरे आपसे हम मिलन मनाए तेरी रंग में रंग कर बाबा हम कितने महान हुए बनके बाबा आपके हम कितने धनवान हुए बनके बाबा आपके हम कितने धनवान हुए देता नाता जुड़ा जब से हरवां से अंजार हुए बनके बाबा आपके हम कितने धनवान हुए बनके बाबा आपके हम कितने धनवान हुए शे झाल बनके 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 टकुए प्लाइब बढ़ में प्लाइब झाल पर्म पिता शिव पर्म धाम से योग सिखानी आए है शिव योग सिखानी आए दे पावन और योगी पन्नेका शुबसंदे साला आए है शिव शुब संदे साल आये हैं पर्म किता शिव पर्म धाम से योग सिखाने आये हैं शिव योग सिखाने आये हैं देह नहीं हो बिन्दू सचेतन तुम अविनाशी आत्मा हो देह नहीं हो बिन्दू सचेतन तुम अविनाशी आत्मा हो पर्म सत गुरू पर्म पिता में जानो मुझ पर्मात्मा को राज योग से जनम जनम के पाप मिटाने आये हैं शिव पाप मिटाने आये हैं पर्म पिता शिव पर्म दाम से योग सिखाने आये हैं जीवन कमल समान बनाओ आत्मा हो की जोती जगाओ जीवन कमल समान बनाओ आत्मा हो की जोती जगाओ पर्म पिता से योग लगाओ मन वानी शुद करम बनाओ श्री लखनी श्री नारायन पद सुख करवर सा लाए हैं पर्म पिता शिव पर्म दाम से योग सिखाने आये हैं शिव योग सिखाने आये हैं करमों की तुम गति को जानों चौरासी के चक्र पहचानों करमों की तुम गति को जानों चौरासी के चक्र पहचानों हम सो सो हम राज को जानों हम सो सो हम राज को जानों तुम खुद देव के सच ये मानों शिव बनाते करम के प्रामन देव बनाने आये हैं शिव पर्म पिता शिव पर्म धाम से योग सिखाने आये हैं पावन और योगी बनने का शुबसंदे साल आये हैं शिव शुबसंदे साल आये हैं करम पिता शिव करम धाम से योग सिखाने आये हैं शिव योग सिखाने आये हैं एक ही अर्मान है जिन्दगी हो खुशनुमाद इस जगत के वास पे हम बने अब रहनुमाद हम बने अब रहनुमाद एक ही अर्मान है एक ही अर्मान है एक ही अर्मान है मन बनी मधुबन हमारा मेह के जग हे उपवन सारा कर दे पावन सबका जीवन जो बहे गंगा की धारा कर दे शीतल कपते उरको बन के चेतन चंद्रमान किस जगत के वास ते है हम बनी अब रहनुमाद हम बनी अब रहनुमाद प्यार भर करके है नैवे प्यास हर मन की बुझाए जोती जीवन की जगाकर जयान का दीपक जलाए जयान का दीपक जलाए जयान का दीपक जलाए देख करके कर्म अपने खुश हो प्रभु परमात्मा इस जगत के वास्ते हम बने अब रहे नुमा सासों के सरगं से गूजे गीत बस भगवान का घड़कनों से शाब्द मितले खुशियों के वरदान का मेक चिंतन से बजल दे ये जमी और आस्मा इस जगत के वास्ते हम बने अब रहे नुमा हम बने अब रहे नुमा एक ही अर्मान है जिंदगी हो खुश नुमा इस जगत के वास्ते हम बने अब रहे नुमा हम बने अब रहे नुमा हम बने अब रहे नुमा आपका प्यार बाबा बरसता रहे आपका प्यार बाबा बरसता रहे हम सितारे युही जगमगाते रहे सामने आप हो साथ में आप हो सामने आप हो साथ में आप हो आप से हम मिलन युँ मनाते रहे आपका प्यार बाबा बरसता रहे हुई खुशहाल है जिन्दगानी हो गए है सफल अपने हर पर स्नेह सागर में ऐसे समाएं मिट गई मन की है सारी हल चल यूही वरदानों का हाथ सिर पर रहे हम दुआओं से दामन सजाते रहे आपका प्यार बाबा बरसता रहे हम सितारे यूही जगमगाते रहे आपका प्यार बाबा बरसता रहे ग्यान की जोती जीवन में जागी खेल लगने लगा जग का प्यारा रचता प्यारा है रचना भी प्यारी बिश्व लगता है घर अपना सारा शक्तियों से युशिंगार करते रहो स्वर्ग धर्ती के आंगन बसाते रहे आपका प्यार बाबा बरसता रहे हम सितारे युही जगमगाते रहे आपका प्यार बाबा बरसता रहे ये संगम में आकर के मिलना अपने नयनों में हमको समाना अपनी नजरों से निहाल करना अपने जैसा ही हम को बनाना सिलसिला ये मिलन का युचलता रहे भाग के गीत हम गुन गुनाते रहे आपका प्यार बाबा बरसता रहे आपका प्यार बाबा बरसता रहे हम सितारे युही जगमगाते रहे सामने आप हो साथ में